Hello students, I am BL Chaudhary, team botany CLC Sikar. Welcome at digital interactive online platform of CLC Sikar, जहां CLC SIKAR आपको प्रोवाइड कर रहा है अपना एक यूनिक कॉन्सेप्ट Bio-Chem DTS, NEET के लिए ब्रह्मास्त्र। क्योंकि Bio-Chem डीटीएस के अंदर आपको टॉपिक वाइज एनसीईआरटी से 100 क्वेश्चन उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जहां एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन से क्वेश्चन फॉर्म कर रहे हैं। एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट, एनसीईआरटी जितने भी यूनिक कॉन्सेप्ट्स हैं, डायग्राम्स हैं, उनके थ्रू जितने भी क्वेश्चंस NEET में अप्रोच हो सकते हैं, जितने बन सकते हैं, उन सारे क्वेश्चंस को बनाने का एक तरीका या फिर सारे क्वेश्चंस को आपके सामने प्रोवाइड किया जा रहा है। तो मेरे प्यारे बच्चों, राजा बेटा, रानी बेटी, सारे प्यारे प्यारे बच्चे बिल्कुल खुश होंगे, अच्छे से एनसीईआरटी रीड कर रहे होंगे और एनसीईआरटी को अपन प्रिफर करके और NEET 2022 में एक टॉप रैंक आप हासिल करेंगे। बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ कहते हैं कि करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं क्योंकि आप CLC के साथ हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज Bio-Chem डीटीएस का 14 पेपर सॉल्यूशन है, जहां अपन रेस्पिरेशन इन हायर प्लांट, उच्च पादपों में श्वसन, growth and development in higher plant, उच्च पादपों में वृद्धि और विकास। आप समझ सकते हैं कि रेस्पिरेशन दिमाग में आते ही अपन देखते हैं कि life originated in water through chemical evolution, यानी जीवन की उत्पत्ति जल में हुई थी रासायनिक उद्विकास से, एटम, मॉलिक्यूल, मैक्रोमोलिक्यूल यानी बायोमोलिक्यूल, सब सेलुलर कंपोनेंट और ऐसे बिलियन ईयर्स के इवोल्यूशन के थ्रू जब एक कंप्लीट स्ट्रक्चर की सेल बनी थी, पूर्ण संरचना की सेल, उसके साथ ही जीवन का स्वतंत्र अस्तित्व है, यानी लाइफ का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस आया था। और जहां से लाइफ का इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है वहां से ऑन मेटाबॉलिज्म यानी रेस्पिरेशन है। और रेस्पिरेशन का मीन है कि ये चैप्टर जो आपको क्या बताएगा कि this chapter deal respiration within a cell, एक सेल के अंदर फूड मटेरियल का ब्रेकडाउन और फूड मटेरियल के ब्रेकडाउन के थ्रू जो एनर्जी लिबरेट होती है, जो एनर्जी यील्ड होती है, ट्रैपिंग इनटू एटीपी, और वो एटीपी के रूप में ट्रैप होती है, which is the currency of energy, जो कोशिका ऊर्जा मुद्रा है। और आप जानते हो कि सेल की वेरियस एक्टिविटीज के अंदर वो यूज होती है। तो इसके लिए आप समझ सकते हैं जैसे ही जीवन का स्वतंत्र अस्तित्व आया था, इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस आया था, तो हर लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो फर्स्ट लिविंग आया था उसको न्यूट्रिएंट 100% रिक्वायर्ड था। तो कैसे उसने न्यूट्रिएंट लिया, और फिर आप जानते हो जब उस न्यूट्रिएंट के ब्रेकडाउन के अंदर बहुत सारे ऑर्गेनिज्म को बाद में O2 की भी रिक्वायरमेंट हुई और O2 की प्रेजेंस भी, और उसके साथ ही गैसेस एक्सचेंज। तो आप भी समझ सकते हैं कि भी जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म थे या उसके बाद अपन आगे अकॉर्डिंग फाइव किंगडम जो क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं, तो एनिमेलिया के अंदर जो आपके स्पंज थे, फ्लैट वॉर्म्स यानी चपटे कर्मी थे, जनरली वो तो डिफ्यूजन के थ्रू अपने सेल्स में गैसेस एक्सचेंज कर रहे थे। उसके बाद जैसे जैसे हैबिटेट पे और कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्गेनिज्म पे ये अकॉर्डिंग एवोल्यूशन ये बढ़ता गया कि जो डिफरेंट डिफरेंट ब्रीथिंग के लिए भी जो ऑर्गन्स डेवलप हुए, क्लियर। और आप समझ सकते हैं कि बर्ड्स में जो भी रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स में इसके लिए कॉम्प्लेक्स रेस्पिरेटरी सिस्टम, लंग्स ये भी डेवलप आपके हुए। बाकी आप जोलॉजी के अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम और वहाँ गैसेस एक्सचेंज या ब्रीथिंग के लिए कई सारे ऑर्गन्स पढ़ते हैं। यहाँ प्लांट को अपन प्रीफर कर रहे हैं और प्लांट के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन तो डेवलप नहीं हुए, लेकिन कई सारी वहां पर स्पेशल स्पेसिफिक थिंग्स हैं जिसके कारण वो अपना गैसेस एक्सचेंज को प्रॉपर कर सकते हैं। तो देखिएगा कि आप समझ सकते हो कि ईच और every cell food material, complex food material का ब्रेकडाउन करती है और उससे जो एनर्जी यील्ड होती है उसको एटीपी में ट्रैप करती है और अपने एक्टिविटीज में यूज करती है। इससे रिलेटेड ये एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन से आपके क्वेश्चंस बनाए गए हैं। तो देखिए प्यारे बच्चों, आप बहुत अच्छे से एनसीईआरटी पढ़कर ये पेपर दिया, बहुत अच्छा किया होगा, फिर भी आप एक एक लाइन टू लाइन अपन कॉन्सेप्ट को सीखेंगे। तो अपन चलते हैं। हाँ तो देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो question number first, how plant can breathe without respiratory organ. पादप बिना श्वसन अंगों के कैसे श्वास लेते हैं? तो आप एनसीईआरटी रेस्पिरेशन प्लांट के अंदर पेज नंबर 227 टू 28 यानी 227 पेज नंबर पर आप देख सकते हैं। अच्छे स्टेटमेंट आपको लिख रखे हैं कि प्लांट्स के अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन नहीं है, यानी ब्रीथिंग के लिए ऑर्गन्स नहीं है, फिर भी वो अपने कैसे किस प्रकार उनकी ईच और एवरी सेल रेस्पायर कर पाती है, फूड मटेरियल का ऑक्सीडेशन करती है, उसमें जो गैसेस सेक्शंस है उसको संपन्न कर पाती है। क्लियर? तो उससे रिलेटेड आपको स्टेटमेंट दे रखे हैं। तो वहां पर आपको अच्छे से पता है कि स्टेटमेंट आपको दिया है कि each plant part take care of its own gaseous exchange. पादप का प्रत्येक भाग अपनी गैसीय आदान प्रदान की आवश्यकता का ध्यान रखता है। आपको पता है कि प्लांट के अंदर ब्रीथिंग के लिए लंग्स तो नहीं है, बट प्लांट के अंदर स्टोमेटा और लेंटिकल इसको संपन्न कराते हैं। और आप समझ सकते हैं कि जनरली हर पार्ट डायरेक्टली एनवायरनमेंट के कॉन्टेक्ट में रहता है, जैसे कि वुडी एक्सेस भी है तो लेंटिकल के थ्रू रहता है। और जनरली आप जानते हैं कि जो लीव्स है वहां तो ग्रेट गैसेस एक्सचेंज है, तो वो तो फोटोसिंथेसाइज करती है, तो फोटोसिंथेसिस जो O2 form होती है उसको रेस्पिरेशन में यूज कर लेती है। क्लियर? तो उससे रिलेटेड स्टेटमेंट है, तो आप समझ सकते हैं कि ये करेक्ट है। Plant do not represent great demand for gas exchange. पादपों में गैसों के आदान प्रदान की बहुत अधिक मांग नहीं होती है। आप जनरली वही मैंने जो भी स्टेटमेंट बोला कि जनरली लीफ है तो वो फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करेगी और उस O2 को उसमें यूज कर लेगी, बाकी थ्रू स्टोमेटा वो गैस एक्सचेंज कर लेंगे। क्लियर? Then आपका थर्ड स्टेटमेंट है बोथ फर्स्ट एंड सेकंड, तो ये भी करेक्ट है। फिर fourth statement, only during transpiration are large volume of gas exchanged. केवल वाष्पोत्सर्जन के दौरान गैसों का अत्यधिक आदान प्रदान होता है। तो ये स्टेटमेंट इससे रिलेट नहीं है, क्योंकि ट्रांसपिरेशन में तो लीफ के अंदर जो स्टोमेटा कैविटी होती है, रंध्री गुहा होती है, वहां पर वेपर प्रेशर वेपर कलेक्ट होती है तो vapour pressure, high vapour pressure होता है। और अगर एनवायरनमेंट में ड्राइनेस हो, शुष्क वातावरण हो, ड्राई एनवायरनमेंट हो और बाहर वेपर प्रेशर लो हो तो वीपीडी वेपर प्रेशर डिफेक्ट बन जाता है और डिफ्यूजन के थ्रू वेपर आप जानते हैं कि लॉस होता है, वाटर का वेपर फॉर्म में लॉस होता है ट्रांसपिरेशन के दौरान, तो वहां गैसियस एक्सचेंज की कोई बात ही नहीं होती है। तो ये स्टेटमेंट यहां से रिलेटेड नहीं है। According this question answer will be third, statement first and second. तो आप वहां एक एक लाइन एनसीईआरटी से क्लियर कीजिएगा। जो आपका टॉपिक है respiration higher plant, page number 227 है, और जूलॉजी का जो आप समझ सकते हैं कि जो रेस्पिरेटरी ऑर्गन या रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए है, तो वहां हर ऑर्गेनिज्म के लिए वहां बता रखा है कि अर्थ के ऊपर जो एनिमल्स हैं उनका हैबिटेट और उनका जो ऑर्गेनाइजेशन कि वो टिश्यू ऑर्गेनाइजेशन शो करते हैं, ऑर्गन करते हैं या ऑर्गन सिस्टम करते हैं, तो वहां सबका आपको रेस्पिरेटरी ऑर्गन बता रखा है कि जनरली जैसे स्पंज ये होते हैं तो वो थ्रू, अ, डिफ्यूजन ही, और कई स्किन के थ्रू करते हैं, कई नम त्वचा जो मॉइस्ट स्किन होती है, और एक्वेटिक जैसे गिल्स ये होते हैं। फिर आप समझ सकते हो कि बर्ड है, रेप्टाइल बर्ड और मैमल्स में लंग्स होते हैं, क्लियर। लेकिन प्लांट में ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन आपको दे रखा है। नेक्स्ट आप देखिएगा तो question number second, read the following statement, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। क्लियर बेटू? तो ये आप समझ सकते हो कि पेज नंबर 229, 229 पे एनसीईआरटी में डायरेक्ट ही लाइन है। स्टेटमेंट को अपन पढ़ते हैं। ATP utilised in three different step of glycolysis. Glycolysis के तीन भिन्न पदों में एटीपी का उपयोग होता है। ऐसा नहीं, ग्लाइकोलाइसिस एक फंडामेंटल रेस्पिरेशन है। ग्लाइकोलाइसिस ईच और एवरी लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है। आप समझ सकते हैं, चाहे एनारोबिक रेस्पिरेशन हो चाहे एरोबिक हो, ये कॉमन है। ना O2 लगती है ना CO2 release होती है। और आप समझ सकते हो कि glycolysis 10 enzymatic linear chain reactions है, 10 एंजाइमेटिक रेखीय जो रिएक्शंस की श्रृंखला है, तो उनके इनिशियल स्टेज में दो एटीपी यूटिलाइज होती है, इन्वेस्टमेंट फेज। तो एक तो ग्लूकोज का जब एक्टिवेशन होता है, ग्लूकोज हेक्सोकाइनेज की प्रेजेंस में जब एटीपी को यूज करता है तो glucose 6 phosphate, then isomerase fructose 6 phosphate, then ATP फिर यूटिलाइज होती है और फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेट। क्लियर? तो फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज जो रेट लिमिटिंग एंजाइम है, तो दो एटीपी वहां पर यूटिलाइज होती है, यहां पर आपको 3 दे दिया तो ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग हो गया। Clear? The ATP made during glycolysis generated by substrate level phosphorylation. Glycolysis के दौरान क्रियाधार फास्फोरिलीकरण द्वारा एटीपी बनती है। तो स्टूडेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि यदि ग्लाइकोलाइसिस के ड्यूरिंग डायरेक्ट एटीपी बन जाए, प्रत्यक्ष वहीं पे एटीपी बन जाए, तो आप समझ सकते हैं कि कोई भी सबस्ट्रेट क्रियाधारी अपना फॉस्फेट ग्रुप एडीपी को डायरेक्ट प्रोवाइड कर दे, तो इसे आप कहते हैं सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन। और विदाउट ईटीएस, ईटीएस के बिना अगर एटीपी बनती है, डायरेक्ट बनती है, उसको आप एसएलपी कहते हैं, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन। ये ग्लाइकोलाइसिस में दो जगह, तो रिएक्शन दो इंटू दो वहां मल्टीप्लाई भी चार एसएलपी होती है, और एक क्रेब्स साइकिल में एक सिंगल एसएलपी होती है, जो आगे जाकर आपको बताएंगे।
क्लियर। बाकी सारी ईटीएस के थ्रू ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन और क्लोरोप्लास्ट में फोटो फॉस्फोराइलेशन। क्लियर, तो स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। फिर glycolysis is common to both aerobic and anaerobic respiration. Glycolysis वायवीय और अवायवीय दोनों श्वसन के लिए समान, बिल्कुल करेक्ट है। क्लियर। फिर आपको कह रखा है कि glycolysis is involve only in complete oxidation of glucose, कि ग्लाइकोलाइसिस केवल ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण में सम्मिलित होता है, ऐसा नहीं है। इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन में और जनरली जहां फर्मेंटेशन होता है, एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है, वहां इनकम्प्लीट इनकम्प्लीट ऑक्सीडेशन ही होता है। क्लियर स्टूडेंट, तो बहुत कंसेप्ट वाइज आप जाएंगे तो ये स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, रॉन्ग। अब आपके यहाँ पर स्टेटमेंट फर्स्ट और स्टेटमेंट फोर रॉन्ग हो गए, सेकंड और थर्ड आपकी क्या हो गए राइट। बट आपसे पूछा है not correct, which of the above statement are not correct, सत्य नहीं है, तो आपके अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन हो गया फर्स्ट एंड फोर, तो आंसर will be four. Clear, तो आंसर आपका क्या हो गया बेटा इसका फोर हो गया। तो अब अपन नेक्स्ट देखते हैं question number third, number of oxygen molecule required in glycolysis when 10 glucose molecule are oxidized. Glycolysis में जब 10 ग्लूकोज ऑक्सीकृत होते हैं तो आवश्यक ऑक्सीजन अणुओं की संख्या। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने कहा था ना glycolysis is a common process, it is a fundamental respiration, और आप समझ सकते हैं कि it occur in all living organism of this earth. इस पृथ्वी के सभी सजीवों में जहां से एक सेल का या जीवन का स्वतंत्र अस्तित्व आया था वहां से ग्लाइकोलाइसिस था, और it free from use of O2 and release of CO2, ना यहाँ O2 लगती है ना CO2 release होती है, तो आपका जीरो, तो answer will be four. Clear. Next अपन लेते हैं और वो देखिएगा कि question number four, all the energy required for the life processes obtained by, जीवन गतिविधियों के लिए आवश्यक संपूर्ण ऊर्जा प्राप्त होती है। तो आप भी समझ सकते हो कि कोशिका का अस्तित्व आया था और जीवन गतिविधि के लिए जो भी आपकी एनर्जी यील्ड होती है through breakdown of food material, भोज्य पदार्थों के ऑक्सीकरण से या ब्रेकडाउन से, और उसको एटीपी के रूप में ट्रैप होता है, करेंसी ऑफ एनर्जी होती है। तो देखिएगा यहाँ रिडक्शन ऑफ फूड मटेरियल नहीं हो सकता, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड मटेरियल बिल्कुल करेक्ट है, और फिर आपका formation of large molecule from small molecule ऐसा नहीं है, एनर्जी कंज्यूमिंग रिएक्शन ऐसा भी नहीं है, तो आंसर will be second, जो आपका फोर क्वेश्चन है। और मैं आपको बताता हूं कि जो क्वेश्चन फोर है पेज नंबर 227, यानी एनसीईआरटी पेज नंबर 227। अब आप एनसीईआरटी के पेज पकड़ते जाएं बेटू, और इतने अच्छे स्टूडेंट्स आप, इतना अच्छा आपने सारा सिलेबस अकॉर्डिंग CLC पढ़ा है, और पहले भी हमारा जो भी NEET के लिए पिछले साल भी जब कोरोना के इस वैश्विक महामारी से बच्चे जूझ रहे थे तो हमने इसके लिए वहां पर गुरुनीति नाम का एक कॉन्सेप्ट लेकर आए थे, और अब Bio-Chem के थ्रू हम हमारे इंडिया के हर बच्चे का भला करने का उद्देश्य है और सब सारे बच्चे आप मेहनत करोगे तो आपका भला होगा। और आप लाइन टू लाइन एनसीईआरटी पढ़े, जब आपका सिलेबस और अभी कंप्लीट हो जाएगा, जब हमारा मैन डीटीएस कॉन्सेप्ट आएगा, तो मैन डीटीएस दौरान इन 100 क्वेश्चंस को लेकर आप अपने चैप्टर को लाइन टू लाइन रिवाइज करेंगे, तब देखना कितना निखार आएगा। इसलिए भी आप अभी अगर आपका सिलेबस चल रहा तो 1% भी आप निराश नहीं हो। जो भी नंबर आ रहे हैं आपको पेपर देना है, पेपर के 100 क्वेश्चन लेने हैं, फिर जब क्वेश्चन गलत हो जाए तो वीडियोस देखने और आपको लाइन टू लाइन एनसीईआरटी एक बार कवर करनी है। पेपर देने के बाद 30-40 मिनट आप एनसीईआरटी पे काम करें और अपने क्लासेस को पूरा प्रॉपरली ध्यान देते हुए जब सिलेबस हो जाएगा, फिर हमारा फिजिक्स इको होगा और फिर आपका जब मेन डीटीएस होगा तो आपको परफेक्टली हमारे साथ खेलना और आप NEET 2022 में आपकी पक्की जीत होगी, आपकी रैंक होगी, क्योंकि आपके संग है CLC, आपके संग है आपके अपने हम। यस, तो देखिए स्टूडेंट्स हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 5, in higher plants, उच्च पादपों में। तो प्लांट के लिए अपन ये क्वेश्चन पूछा है, देखिएगा, always all cells tissue organ perform photosynthesis, सभी कोशिकाएं उत्तक और अंग प्रकाशन संपन्न करते हैं, ऐसा नहीं है। प्रीवियस चैप्टर का जो आपने पेपर सॉल्यूशन भी देखा होगा या पर पढ़ा आपने, तो प्रकाश संश्लेषण फोटोसिंथेसिस, तो ध्यान दीजिएगा कि ओनली ग्रीन पार्ट, जैसे हायर प्लांट होते हैं तो जो लीफ होती है या फिर यंग स्टेम होता है, जो ग्रीन पार्ट जहां क्लोरोफिल होता है वहीं पे फोटोसिंथेसिस परफॉर्म होता है कि लाइट एनर्जी को ट्रैप कौन करता है, क्लोरोफिल या पिगमेंट ऑर्गेनाइजेशन। जैसे वही बैक्टीरिया फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर पाए जिनमें बैक्टीरियो क्लोरोफिल क्रोमेटोफोर है, फिर बीजीए साइनोबैक्टीरिया इसमें थाइलेकोइड है, या फिर यूनिसेलुलर एल्गी प्लांट जिनमें पिगमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, और यूकेट में क्लोरोप्लास्ट में पिगमेंट ऑर्गेनाइजेशन है। क्लियर? तो स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, wrong. Cells that have only chromoplast perform respiration, क्या ऐसा होता है कि जो कोशिकाएं वर्णी क्रोमोप्लास्ट रखी वो रेस्पिरेशन करती है? मैंने क्या कहा, इस अर्थ की ईच और every living cell perform respiration. Clear? तो आप समझ सकते हैं ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया। फिर both green and non green cell perform respiration, बिल्कुल करेक्ट है, चाहे प्लांट की ग्रीन सेल हो, चाहे नॉन ग्रीन सेल हो, चाहे रूट की सेल हो, लीफ की सेल हो, स्टेम की सेल हो, मैं कहता हूं कि अर्थ की कोई भी हो, चाहे सिंगल बैक्टीरियम सेल हो, अगर लिविंग सेल है तो वो रेस्पिरेशन परफॉर्म करेगी। क्लियर? और मैंने बार बार कह रहा हूं कि फूड मटेरियल के ब्रेकडाउन से जो एनर्जी यील्ड होगी उसको वो एटीपी में ट्रैप करेगी। क्लियर? तो आप समझ सकते हैं कि थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है। Only non green cell oxidize food material, केवल अहरित कोशिकाएं, तो ये भी रॉन्ग हो गया। According this question answer will be third. तो आप समझ सकते हैं थर्ड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, देखिए मेरे प्यारे बच्चों, तो question number 6, in Krebs cycle number of CO2, NADH2, FADH2 and ATP produce from one glucose molecule, कि क्रेब्स चक्र के दौरान एक ग्लूकोज अणु से आपसे पूछा है कितने CO2, NADH, FADH और एटीपी का निर्माण होगा। तो ध्यान दीजिएगा, यहां अगर एक सिंगल क्रेब की बात करता तब तो ग्लूकोज से पायरुविक, पायरुविक के दो मॉलिक्यूल, तो वन पायरुविक convert in acetyl coenzyme during link reaction, pyruvate decarboxylase, oxidative decarboxylation, then one acetyl coenzyme enter in Krebs cycle. तो एक एसिटाइल कोएंजाइम एक क्रेब्स साइकिल कंप्लीट करता है। तब तो आप समझ सकते हो कि 4 टाइम ऑक्सीडेशन, 3 NADH, 1 FADH और 1 डायरेक्ट एटीपी। बट यहाँ आपसे ग्लूकोज मॉलिक्यूल के रेफरेंस में, तो in reference of glucose link reaction turn 2 times and Krebs cycle turn 2 times in reference of glucose. तो 1 लिंक और 1 क्रेब, देन ग्लूकोज के रेफरेंस में 2 लिंक 2 क्रेब, तो 2 NADH और फिर आपका वहां 3 और 3 आप जानते हैं कि, अ, 6 आपका NADH आपका होता है और 2 डायरेक्ट एटीपी होता है। यहाँ देखिएगा, और आप समझ सकते हैं कि 2 एसिटाइल कोएंजाइम बने क्रेब के अंदर, तो 1 एसिटाइल कोएंजाइम से एक क्रेब साइकिल होगा, तो वहां पर 2 CO2 release होगी, क्योंकि लिंक ने आपसे क्रेब यहाँ पर स्ट्रिक्टली आपसे क्रेब पूछा है, तो क्रेब में एसिटाइल कोएंजाइम एंटर करेगा तो 2 CO2 और एक क्रेब के अंदर 3 NADH और 1 FADH। अब 2 टाइम चलेगा तो आप समझ सकते हैं कि 6 NADH, 2 FADH only in Krebs और 1 direct ATP in 1 Krebs, then 2 direct ATP in 2 Krebs. तो यहां आपका आंसर हो जाएगा, देखो 6 CO2 possible नहीं है, 6 CO2 possible नहीं है, 4 CO2, 6 NADH2, 2 FADH2 and 2 ATP। तो आंसर विल बी 4। यानी आपको ग्लूकोज के रेफरेंस में ओनली क्रेब क्रेब साइकिल के कैलकुलेशन आपको देखने हैं, एक एसिटाइल कोएंजाइम से एक बार का, फिर 2 एसिटाइल कोएंजाइम से 2 बार का कैलकुलेशन आपको लेना है। क्लियर? और आप समझ सकते हैं कि एक क्रेब के अंदर 12 एटीपी होता है ना, 3 NADH 3 into 3 9 और 1 FADH 2, तो 9 2 11 1 डायरेक्ट। तो यहां पर देखिएगा कि जैसे 2 टाइम में 4 CO2, क्योंकि एक लिंक में एक CO2, दो बार में 2 CO2, तो यहां पर एक क्रेब में 1 टाइम में 2 CO2, 2 टाइम में 4 CO2 और 6, तो 6 3 18 और 2 2 आप समझ सकते हैं कि 4 18 4 22 और 2 24, और अगर एक टर्न पूछता तो 12 है। यस, नेक्स्ट आप देखिए कि स्टूडेंट्स बहुत important question number 7, which one of the following statement is correct in reference of respiration? निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक श्वसन के संदर्भ में सत्य है? तो फिर आपका स्टेटमेंट आ गया। तो क्वेश्चन नंबर देखिए बेटा कि जो 7 है वो पेज नंबर वही 227 आपका जो रेस्पिरेशन की इनिशियल आपका टॉपिक है ग्लाइकोलाइसिस स्टार्ट है। तो देखिएगा कि it is single step process, गलत स्टेटमेंट हो जाएगा क्योंकि मल्टी स्टेप प्रोसेस है, फूड मटेरियल का मल्टी स्टेप में ब्रेकडाउन होता है और उस दौरान जब वो ऑक्सीडेशन जाते हैं तो एनएडी को हाइड्रोजन प्रोवाइड करते हैं और एनएडीएच फॉर्म होता है और CO2 भी रिलीज होती है। क्लियर? तो आप समझ सकते हैं कि ये आपका गलत स्टेटमेंट है। Simple molecule break to form complex, ये पॉसिबल नहीं हो सकता है क्योंकि वहां कॉम्प्लेक्स का ब्रेकडाउन सिंपल में होता है, जटिल सरल में बदलते हैं। फिर देखिएगा carbon carbon bond of complex compound are breakdown, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। और फिर it take place in both cytoplasm and mitochondria in all organism. हाँ, एनसीईआरटी ने वाक्य रखा है कि ओनली इन यूकैरियोट्स, साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर तो माइटोकॉन्ड्रिया है ही नहीं। तो ये स्टेटमेंट आपका ऑलवेज करेक्ट नहीं होगा। तो according this question answer will be third. अब देखिएगा अपन नेक्स्ट यहां पर देखते हैं, intermediate carbon compound form during respiration used, श्वसन के दौरान निर्मित मध्यवर्ती कार्बनिक यौगिक। तो जनरली आप देखते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस में ग्लूकोज पार्शियल ऑक्सीडेशन से कन्वर्ट इन पायरुविक एसिड, फिर पायरुविक एसिड का फैट डिपेंड ऑक्सीजन पे, अगर नहीं है तो लैक्टिक फर्मेंटेशन, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। अब अगर ऑक्सीजन है तो लिंक रिएक्शन या क्रेब्स साइकिल। तो क्रेब्स साइकिल में जब firstly pyruvic convert in acetyl coenzyme during link, then Krebs cycle में एसिटाइल कोएंजाइम एंटर करता है, तो जो इंटरमीडिएट्स बनते हैं क्रेब्स साइकिल के, तो क्रेब्स साइकिल में आप समझ सकते हैं कि जैसे, अ, फर्स्ट सिट्रिक एसिड है, आइसोसिट्रिक है, ऑक्सैलोसक्सिनिक है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक है, सक्सिनाइल कोएंजाइम है, सक्सिनिक है, मेलिक ओए आपके फॉर्म होते हैं। क्लियर? तो आप समझ सकते हैं कि उस दौरान जो एनएडीएच ये सब फॉर्म होते हैं होते हैं, लेकिन जो इंटरमीडिएट उसके जनरली रेस्पिरेशन ब्रेकडाउन है, कैटाबॉलिज्म है मेनली, बट आप जानते हो जो क्रेब्स साइकिल के इंटरमीडिएट हैं वो वेरियस कंपाउंड के सिंथेसिस में भी यूज होते हैं, तो इसलिए ओवरऑल अपन बोलते हैं एम्फीबोलिक, उभयधर्मी इसको अपन बोलते हैं, क्योंकि आप जानते हैं जैसे अल्फा कीटोग्लूटेरिक अमोनियम आयन से डायरेक्टली रिएक्ट करेगा और ग्लूटामिक फर्स्ट अमीनो एसिड जो आपका फॉर्म होता है रिडक्टिव एमिनेशन। इसी प्रकार succinyl coenzyme help in synthesis of chlorophyll A, जैसे succinyl coenzyme plus glycine, protochlorophyll जो लाइट और मैग्नीज का प्रेजेंस होता है, आयरन का होता है, तो क्लोरोफिल का संश्लेषण होता है, बिना लाइट के क्लोरोफिल का संश्लेषण पॉसिबल नहीं है, लेकिन उसका जो प्रिकर्सर है, आधारी पदार्थ है, पूर्ववर्ती पदार्थ है, वो है ग्लाइसिन और सक्सिनाइल कोएंजाइम। तो आप समझ सकते हैं कि यहां देखिएगा कि as precursor for biosynthesis of other molecule, दूसरे अणुओं के जैव संश्लेषण के लिए पूर्वगामी के रूप में हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। फिर आप कहते हैं कि as enzyme by the cell, नहीं हो सकता कोशिका द्वारा एंजाइम के रूप में, एंजाइम थोड़ी है वो, वो तो आप जानते हैं कि मेटाबोलाइट्स और वो तो फूड मटेरियल है। यस, फिर है as pigment to trap, pigment की बात ही नहीं कर सकते, पिगमेंट अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होते हैं। तो सिंथेसाइज ओनली प्रोटीन, केवल प्रोटीन के संश्लेषण में, भाई प्रोटीन ही कैसे, कई सारे अमीनो एसिड के अलावा कैरोटेनॉइड्स हैं, फाइटोक्रोम है, साइटोक्रोम है, या स्पेशली क्लोरोफिल है। तो यहाँ देखिएगा कि क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट होगा। और जो आपका एट क्वेश्चन है वो आप समझ सकते हो कि एनसीईआरटी के अंदर जो दो सौ बत्तीस पेज नंबर, यानी जहां आपको एम्फीबोलिक चार्ट बता रखा है लास्ट के अंदर आरक्यू के बाद में आप समझ सकते हैं, तो उसको बहुत अच्छे से रीड करेंगे तो स्टेटमेंट वहां पर दे रखे हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question number, question number nine, in EMP pathway glucose undergoes, EMP पथ में ग्लूकोज का होता है, तो बार बार मैं आपसे कह रहा हूं कि जैसे नाइन क्वेश्चन भी जो है वो पेज नंबर 228, एनसीईआरटी का 228 पेज नंबर, और आप लाइनों को बहुत कंसेप्ट वाइज पढ़ेंगे, कंसंट्रेट होकर पढ़ेंगे बेटा, और आप एनलार्ज टॉपिक्स को कनेक्ट करते जाएं। लास्ट में हम कहते हैं कि मेन डिटेल्स में आपके इतने साथ रहेंगे कि आप जब अपना पूरा कोर्स करके रिवाइज करेंगे एनसीईआरटी लाइन टू लाइन, तो वहां आप इन 100 क्वेश्चन को सोल्व करते हुए अगर आप रिवाइज कर गए और फिर आप टीचर से रोजाना मिलते रहे तो आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, चाहे आपके मार्क्स 450, 500 कुछ भी हो। मेरे स्टूडेंट्स आपको यही संदेश है, हर क्लास में कैसे बच्चे अक्सर हमसे बहुत सारे पूछने आते हैं कि लास्ट टाइम में कॉन्फिडेंस के लिए क्या करें, मार्क्स और कंपैरिजन में कम। हमने देखा है कि साढ़े चार सौ, पांच सौ नंबर वाला एक अच्छी रैंक के साथ सेलेक्ट हो जाता है और लास्ट में कॉन्फिडेंस रहेगा तो हायर मार्क्स वाला भी रह जाता है भाई। इसलिए आप लास्ट में मिलते रहिए, आप CLC के साथ रहिए, इको फिजिक्स के अंदर, सारे चीजों के अंदर, और दम लगा दीजिए अपना, क्योंकि आप हमारे प्यारे बच्चे हैं। मैं कहता हूं कि हमारी दुआएं और आपके पेरेंट्स की विशेष दुआएं, साधारण पेरेंट्स के सपने पूरे करने के लिए मेरे सीएलसीएंस, मेरे प्यारे बच्चों, राजा बेटा रानी बेटी, आप कुछ भी कर सकते हैं। यस, तो देखिएगा कि इस क्वेश्चन ईएमपी पाथवे ग्लूकोज अंडरगो, बार बार बता रहे हैं कि पार्शियली ऑक्सीडेशन होता है ग्लूकोज का, टू पायरुविक एसिड आपके फॉर्म होते हैं कि O2 वहां लगती नहीं, CO2 release नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन में आपको इजी वे के अंदर, लेकिन फिर भी मैं सारा करता हूं, ये आंसर होगा, कंप्लीट हो नहीं सकता। फिर आप देखते हैं incomplete oxidation finally form two carbon containing three molecule, नहीं नहीं, थ्री कार्बन कंटेनिंग टू आपके मॉलिक्यूल बनते हैं पायरुविक एसिड के। तो ये आप समझ सकते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि वहां तीन कार्बन के दो अणु बनते हैं, दो कार्बन के तीन नहीं बनते हैं। कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऐसा कुछ है ही नहीं क्योंकि यहाँ कंप्लीट दे दिया ऑक्सीडेशन, पार्शियली होता है। तो आप समझ सकते हैं कि आंसर क्या होगा, सेकंड। नेक्स्ट आप देखिएगा question number ten, glycolysis occur in, glycolysis होता है तो आप भी अच्छे से जानते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस तो ईच और एवरी लिविंग सेल का करेक्टर है, बैक्टीरिया से लेकर आप जानते हो लास्ट एनिमल यानी मैमल्स तक, और ह्यूमन जो सबसे कॉम्प्लेक्स है, तो अपने भी ईच और लिविंग सेल है तो ग्लाइकोलाइसिस है, क्लियर। और वो साइटोप्लाज्म है क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर तो माइटोकॉन्ड्रिया ये कुछ मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनिज्म है ही नहीं। यस, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर साइटोप्लाज्म, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया बैक्टीरिया में नहीं होता, इनका तो अपन मीन ही नहीं कह सकते हैं। तो आंसर आपका ये हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 11, plant do not have specialised organ for gaseous exchange. फिर वही क्वेश्चन आ गया जो 227 पेज नंबर पर आपको मैंने शुरू में समझाया, वही कंसेप्ट, उसके जो कुछ पॉइंट्स रह गए इसलिए पूरा क्लियर होगा कि gaseous exchange occur through stomata and lenticle whose opening and closing regulate by specialised cell in plant. Gaseous आदान प्रदान रंध्र और वातरंध्र द्वारा जिनका खुलना बंद होना पादपों में विशिष्ट कोशिकाओं से नियंत्रित होता है। ये स्टेटमेंट इसलिए गलत हो गया कि स्टोमेटा की रेगुलेटिंग होती है गार्ड सेल की, ओपनिंग क्लोजिंग की। गार्ड सेल टर्जिड होती है, स्टोमेटा ओपन, फ्लैसिड होती है, स्टोमेटा क्लोज। बट आप जानते हैं कि लेंटिकल ऑलवेज ओपन होते हैं, वातरंध्र हमेशा खुले रहते हैं भाई, वहां कोई रेगुलेटिंग नहीं होती है। और तभी तो आप जानते हैं कि वो जो फेलोजन होता है वहां से लिविंग सेल से लेंटिकल आपके बनते हैं, लेंस सेल, तो इंटीरियर तक आपकी गैस का वहां आ, मतलब संबंध रहता है, क्योंकि डेड टिश्यू के अकॉर्डिंग वहां एक अच्छी लाइन दे रखी है। फिर आप देखिए in plant root stem and leaves respire very high rate, तो रॉन्ग हो गया ना कि स्लो रेट, पादपों में धीमी गति होती है, श्वसन धीमा होता है, उपापचय धीमा होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन आपको दिया है। Loose packaging of parenchyma cell provide interconnected network of air space, मृदुतकीय कोशिकाओं का ढीले रूप में व्यवस्थित होना, अंतर संबंधित वायु कोशिकाओं का जाल उपलब्ध करता है। हाँ बेटा, प्लांट में क्या होता है, ऐसे कॉर्टिकल सेल, कॉर्टेक्स सेल होता है, कॉर्टिकल होता है, जैसे मीजोफिल होता है, तो वहां स्पेस होते हैं ताकि इजी वे में गैसेस एक्सचेंज हो सके। तो ये आपका करेक्ट है। तो आप यहाँ समझ सकते हैं कि जो क्वेश्चन आपका 11 है और 11 क्वेश्चन का जो आपका आंसर है वो 4 होगा। कि यहां पर देखिए ए और डी राइट है, तो आप समझ सकते हैं कि भाई A plant do not have specialised organ for gas exchange, बिल्कुल करेक्ट है स्टेटमेंट, ठीक है, और डी आपका करेक्ट है, बट आप समझ सकते हो कि बी और सी आपका क्या है, रॉन्ग। तो according this question answer will be 4। Yes मेरे राजा बेटा, तो मस्त मजे से आप कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आप देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर 12 है और आप समझ सकते हैं कि क्वेश्चन जो डायग्रामेटिक है एनसीईआरटी पेज नंबर 242, 242 पे जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आपका टॉपिक है। तो देखिएगा यहाँ क्वेश्चन कि recognise the figure and find out the correct option, नीचे दे गए चित्र को पहचानिए और सही विकल्प को चुनिए। तो देखिए जनरली जो प्लांट में ग्रोथ होती है तो प्लांट में मेरिस्टेम आने के बाद तो अर्थमेटिक ग्रोथ होती है। अर्थमेटिक ग्रोथ में क्या होता है अंगणितीय वृद्धि में, कि जब एक मेरिस्टेमेटिक सेल है, ये मेरिस्टेमेटिक सेल है और ये डिवाइड होती है तो टू डॉटर सेल फॉर्म होती है। अगर दोनों में से एक विभाजनशील रहे, डिवाइडेबल रहे, आगे निरंतर विभाजनशील रहे, कंटिन्यूस डिवाइडिंग रहे, और एक आपका इलोंगेशन होकर उसके प्रोटोप्लाज्म में स्ट्रक्चरल फंक्शनल चेंजेस के द्वारा बाद में उसमें डिफरेंशिएशन होकर वो मैच्योर, परिपक्व और परमानेंट स्थायी हो जाए। यस, तो आप समझ सकते हैं कि इस प्रकार यहां देखिएगा कि ये परमानेंट होगी, ये मेरिस्टेमेटिक है। अब फिर मेरिस्टेमेटिक से फिर टू डॉटर सेल बनेगी, उनमें से एक ही डिवाइडेबल रहेगी, डिवाइडिंग रहेगी, बाकी परमानेंट हो जाएंगी। तो जो सेल्स है वो कांस्टेंट रेट से 1 2 3 4 5 ऐसे फॉर्म होगी। क्लियर। और जियोमेट्रिक जो ग्रोथ होता है वो आप समझ सकते हैं कि मेरिस्टेमेटिक से टू डॉटर बने तो दोनों ही आगे डिवाइडेबल रहे, दोनों डिवाइडेबल रहे, फिर आप जानते हैं 2 है, 4 है, फिर 8 है, ऐसे आपकी सेल्स फॉर्म हो। पर जनरली आप जानते हो एनिमल्स में तो जियोमेट्रिक ही होती है और प्लांट में मेरिस्टेमेटिक आने के बाद तो अर्थमेटिक होती है। इनिशियली जब जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है तो जाइगोट से जब बेसल सेल, आधारिक उसका एपिकल सेल, उसके बाद आप जानते हैं कि वन सेल से two cell, four cell, eight cell, sixteen cell, thirty two cell तक जब एंजियोस्पर्म में डाइकोट में जब आप एम्ब्रियो फॉर्म करते हैं तो जियोमेट्रिक, लेकिन जैसे ही वहां पर सेल्स का ग्रुप ऑर्गेनाइज होकर मेरिस्टेमेटिक बनता है तो मेरिस्टेमेटिक आते ही मेरिस्टेमेटिक के साथ ही फिर मेरिस्टेमेटिक भी रहेगा और परमानेंट भी डिफरेंशिएशन से स्टोरेज के लिए, तो वहां पर पैटर्न अर्थमेटिक स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर? तो देखिएगा कि ये पैटर्न आपको अर्थमेटिक का शो कर रखा है, वहां डायग्राम में लिख रखा है, और ये पैटर्न आपको जियोमेट्रिक, क्योंकि यहाँ सारी सेल डिवाइडेबल है, यस। और फिर इनिशियली ये आपका पैटर्न है, ये जियोमेट्रिक का है और ये अर्थमेटिक का है। तो यहां देखिएगा कि जो ए है और डी है ये तो अर्थमेटिक है, और जो बी है और सी है वो जियोमेट्रिक है। अब यहां देखो ए सी अर्थमेटिक ये गलत हो जाएगा, ए सी जियोमेट्रिक ये भी गलत हो जाएगा, तो फिर ए डी, ए डी आपका अर्थमेटिक और बी और सी, बी और सी आपका क्या जियोमेट्रिक। तो according this question answer will be four. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन, अपन आगे बढ़ते हैं। तो question number thirteen, invertase enzyme convert sucrose into, invertase enzyme sucrose को करता है। तो आप जानते हैं कि जो क्वेश्चन है आपका है पेज नंबर 228 से 29, जो रेस्पिरेशन टॉपिक के इनिशियल ग्लाइकोलाइसिस में, और आप समझ सकते हैं कि इन्वर्टेज एंजाइम क्या करता है कि जनरली प्लांट के अंदर सुक्रोज होता है, तो सुक्रोज फर्स्टली कन्वर्ट होता है ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज में by the help of invertase. अच्छी लाइन आपको वहां पर एनसीईआरटी ने दे रखी है। तो आप समझ सकते हैं कि भी two molecule of fructose, three molecule of glucose, नहीं two molecule of six carbon compound, छह छह कार्बन के दो कंपाउंड में, क्योंकि सुक्रोज डाइसेकेराइड होता है तो फिर ग्लूकोज फ्रक्टोज, तो ये आपका आंसर परफेक्ट हो जाएगा। बाकी ग्लूकोज एंड लैक्टोज तो पॉसिबल नहीं है लैक्टोज, और वो भी ईएमपी पद में प्रत्यक्ष रूप से कभी प्रवेश नहीं करते हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पर आप आंसर क्या हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 देखिएगा, the conversion of by PGA to three phosphoglyceric acid is. तो आप जानते हो कि एनसीईआरटी के अंदर जो 14 आपका क्वेश्चन है, पेज नंबर 228, 228 29, और वहां परफेक्ट लाइन लिख रखी है कि ग्लाइकोलाइसिस के स्टेप्स में फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेट एल्डोलेस से पीजीएल फॉस्फोग्लिसराइड और डाईहाइड्रोक्सीएसीटोन फॉस्फेट डीएचएपी, वो दो मॉलिक्यूल मान लो पीजीएल की, फिर पीजीएल सिक्स स्टेप में ऑक्सीडेशन होता है और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट वो गेन करता है, तो आप समझते हो वन थ्री बाई पीजी, आप समझ सकते हो कि वन थ्री बाई फॉस्फोग्लिसरेट होता आपका। और फिर जब आपका स्टेप होता है सेवन, तो वहां पर जब one three by PG three PG में कन्वर्ट होता है तो फॉस्फेट क्रियाधारी जो सबस्ट्रेट ऑफ फॉस्फेट एडीपी को डायरेक्ट प्रोवाइड करता है एसएलपी, सबस्ट्रेट लेवल फॉस्फोराइलेशन, तो वहां एनर्जी यील्ड है डायरेक्ट, यस, तो सीधा आपकी एनसीईआरटी की लाइन है। तो एनर्जी कंज्यूमिंग प्रोसेस नहीं है, एनर्जी यील्डिंग प्रोसेस, ऊर्जा उत्पादन करने वाला प्रक्रम हंड्रेड परसेंट। और फिर आपका रिडक्शन प्रोसेस नहीं होगा, एंडोथर्मिक प्रोसेस नहीं होगा, आंसर will be second. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 15, redox equivalent are removed in the form of two hydrogen atom form and transfer to molecule. तो उसी पेज नंबर पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जानते हो 228 पे एनसीईआरटी के अंदर, और ये भी स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ये सिक्स स्टेप की बात कर रहा हूं, जब पीजीएल फोस्फोग्लिसरल्डिहाइड जो आपका है वो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट लेकर आपका कन्वर्ट हो रहा है वन थ्री बाई पीजीए के अंदर, तो वहां टू हाइड्रोजन रिमूव होते हैं एक स्टेप के अंदर। ग्लूकोज के रेफरेंस में दो बार चलेगी तो फिर टू और टू फोर, क्योंकि एक एनएडी पिक करता है टू हाइड्रोजन को तो एनएडीएच, तो वहां एक बार में एक एनएडीएच तो दो बार में दो एनएडीएच वहां पर फॉर्म होते हैं, और वो ऑक्सीडेशन स्टेप है। तो आप जानते हैं कि रेस्पेक्टिवली ये क्या है, बाई बाई पीजीएन एनएडी नहीं, बाई पीजीएन एनएडीएच, पीजीएन एनएडीएच नहीं है, पीजीएल और एनएडी प्लस, क्योंकि पीजीएल हाइड्रोजन डोनर है, दाता है, एक बार के लिए एनएडी ले लेगा, फिर ये एनएडीएच फॉर्म हो जाएगा, फिर जाकर आप जानते हैं ईटीएस में तो ऑक्सीकृत हो जाएगा, फर्मेंटेशन होगा, तो अल्कोहलिक में ये एस्टल्डिहाइड को प्रोवाइड करता है C H three C H O के लिए, ये डोनर है और यहाँ एनएडी का रिडक्शन होगा। तो अकॉर्डिंग दिस क्वेश्चन आंसर आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 16, which one is not a metabolic fate of pyruvic acid, कौन सा एक पायरुविक अम्ल का उपापचयी पथ नहीं है। स्टूडेंट्स वहां कहा गया कि ग्लाइकोलाइसिस में जब ग्लूकोज का पार्शियल ऑक्सीडेशन होता है, आंशिक ऑक्सीकरण होता है, तो टू मॉलिक्यूल थ्री कार्बन के थ्री पायरुविक एसिड, आप जब टू मॉलिक्यूल पायरुविक एसिड तीन कार्बन के दो पायरुविक एसिड बनते हैं। अब पायरुविक एसिड का एक आप जानते हैं कि एक महत्वपूर्ण केंद्रीय रसायन है, इंपॉर्टेंट सेंट्रल मॉलिक्यूल है, क्योंकि अब आगे डिफाइन होगा कि इसका फैट क्या होगा। अगर ऑक्सीजन अवेलेबल है तो एरोबिक कंप्लीटली CO2 H2 में, और आप जानते हो लिंक और क्रैब होता है। फिर अगर मान लो ऑक्सीजन अवेलेबल नहीं है तो या तो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन या लैक्टिक फर्मेंटेशन। क्लियर। तो यहाँ देखिए it may convert into lactic acid, correct है। It may completely oxidise into CO2 H2, भैया तो लैक्टिक अम्ल में या फिर CO2 H2 में पूर्ण ऑक्सीकृत हो जाए, ये भी करेक्ट है। फिर it may incomplete oxidise by fermentation which occur only in prokaryotes, ये किण्वन के द्वारा अपूर्ण ऑक्सीकृत होता है जो केवल प्रोकैरियोट में होता है, ऐसा तो नहीं है भाई जो प्रोकैरियोट में ही हो, क्योंकि यीस्ट जो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन करता है, यीस्ट यूनिसेलुलर यूकैरियोट है, फंजाई है, और अपनी मसल सेल में जब ऑक्सीजन इनसफिशिएंट हो जाती है, ऑक्सीजन वहां अवेलेबल नहीं रहती है, तो आप देखते हैं कि लैक्टिक फर्मेंटेशन होता है, तो ये आपका नहीं है। और इट में form ethanolic by alcoholic fermentation में इथेनॉल कह सकते हैं सीधा, तो ये अल्कोहलिक किण्वन इथेनॉल बना सकता है, ये भी करेक्ट है आपका। तो फर्स्ट सेकंड और आप समझ सकते हैं कि भाई फोर है लेकिन थर्ड नहीं है, कौन सा विकल्प भविष्य नहीं है, तो आप जानते हैं कि यहां पर आपका होगा थर्ड आंसर। क्लियर। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिएगा question number 17, enzyme which not participate in fermentation, कौन सा एंजाइम फर्मेंटेशन भाग नहीं लेता है। तो देखिएगा ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपके एनसीईआरटी जो पेज नंबर है 17 आपका आप समझे 230 पेज पे है, जहां फर्मेंटेशन आपको समझा रखा और सीधी वहां पर लाइनें दे रखी है कि भाई पायरुविक एसिड अगर ऑटो अवेलेबल नहीं हो, ऑक्सीजन उपलब्ध नहीं हो, तो लैक्टिक फर्मेंटेशन में तो लैक्टिक डिहाइड्रोजनेज एक स्टेप ही होगी, 10 ग्लाइकोलाइसिस और एक स्टेप ही होगी। और अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में पायरुविक एसिड फर्स्टली आप जानते हैं कि एसिटल्डिहाइड में, फिर आपका एथेनॉल के अंदर। तो वहां पर आप जानते हैं कि देखिएगा पायरुविक एसिड डिकार्बोक्सिलेज और अल्कोहलिक डिहाइड्रोजनेज, ये दो एंजाइम तो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन के, lactic acid dehydrogenase lactic fermentation के, बट एनएडीएच डिहाइड्रोजनेज से वहां कोई मीन नहीं है। तो यहाँ आंसर क्या हो गया, सेकंड। भाई सेकंड का कोई मीन नहीं तो आंसर क्या हो गया आपका, सेकंड। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18, इन फर्मेंटेशन। तो ये भी आप समझ सकते हैं कि जहां फर्मेंटेशन आपको टॉपिक दे रखा है और 230 पेज पे एनसीईआरटी के अंदर, और वहां आप देखिए कि जो फर्मेंटेशन टॉपिक है वहां पर सीधा आपको क्वेश्चन दे रखा है 230 पे, और एनसीईआरटी ने सीधा स्टेटमेंट लिखा है कि less than 7% energy of glucose released, all of it trapped as high energy bond. तो 7% है लेकिन दोनों ही फर्मेंटेशन में मैक्सिमम 7% वहां efficiency, but complete high energy bond ATP में वहां कंज्यूम नहीं होती है क्योंकि एनएडीएच भी था ना। आप समझ सकते हैं कि more than 35% energy glucose possible नहीं है, less than 7% of energy glucose release but not all of its trapped high energy. Glucose से 7% से कम ऊर्जा मुक्त होती है लेकिन ये संपूर्ण उच्च ऊर्जा एटीपी में आपकी ट्रैप नहीं होती है। तो ये आपका बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। तो answer will be third. Clear है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 19, pyruvate which is formed by the glycolytic catabolism of carbohydrate in the cytosol. कि पायरुवेट जो कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोलाइसिस के थ्रू फॉर्म होता है पार्शियल ऑक्सीडेशन से, बार बार कह रहे हैं enter into mitochondria matrix undergo oxidative decarboxylation by pyruvate dehydrogenase. हाँ, जो पीडीसी कॉम्प्लेक्स एंजाइम है, सेवरल वहां कई सारे कोएंजाइम कोफैक्टर वहां पर यूज होते हैं, तो पायरुवेट डिहाइड्रोजन कॉम्प्लेक्स, तो माइटोकॉन्ड्रिया के अधात्री में जब वो जाता है तो पायरुवेट कन्वर्ट होता है एसिटाइल कोएंजाइम में लिंक रिएक्शन में, तो पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स एंजाइम आपका वहां पर यूज होता है। स्टेटमेंट करेक्ट है। Enter into mitochondrial matrix where oxidatively phosphorylated phosphorylase enzyme, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं, फॉस्फोराइलेज एंजाइम वहां होता ही नहीं। आप जानते हो कि इस transport to from mitochondria into cytoplasm वापस थोड़ी आएगा, ये भी रॉन्ग हो गया। Convert into acetyl coenzyme in mitochondria, ये सही है, पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज कॉम्प्लेक्स द्वारा केवल एक सह एंजाइम, लेकिन आप जानते हो convert into acetyl coenzyme in mitochondrial matrix by pyruvate dehydrogenase complex, यहां तक कि करेक्ट है, करेक्ट है, बट एनसीईआरटी में वहां अच्छे से दे रखा है कि यहां देखो use only single coenzyme, single नहीं सेवरल, अनेक, सेवरल वहां दे रखे हैं, अनेक दे रखे हैं, तो यहां पर ये जो सिंगल दे दिया ना, इसलिए आप समझ सकते हो कि आपका क्या हो गया, गलत हो गया। और ये जो आपका 19 क्वेश्चन है ये भी आप जानते हो पेज नंबर 231, 230 31 पेज नंबर जो आपका है एनसीईआरटी का, वहां पर आपको क्लियर कट लाइन दे रखी है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 20, Which one of the following statement incorrect in reference of TCA cycle? TCA चक्र के संदर्भ में निम्न से कौन सा एक असत्य कथन आपसे इनकरेक्ट पूछा है। तो first step is a condensation reaction which is catalysed by citrate synthase. प्रथम पद जो संघनन अभिक्रिया साइट्रेट सिंथेज से उत्प्रेरित होती है, जानते हो जब एसिटाइल कोएंजाइम और OA, चार कार्बन का OA और एसिटाइल कोएंजाइम सिक्स कार्बन का सिट्रिक एसिड बनता है, साइट्रेट सिंथेज। क्लियर, जहां पर आप देखते हैं कि कोएंजाइम रिलीज और H2 add होता है। यस, तो ये बहुत अच्छी स्टेप क्लियर कट आपके एनसीईआरटी है। और after isomerization citrate into isocitrate two successive step of decarboxylation occur, कि फिर साइट्रेट आइसोसाइट्रेट में समाविकरण हो जाता है। तो एनसीईआरटी लिख रखा है कि फिर ऑक्जेलोसक्सिनिक का फिर CO2 release होता है, फिर आगे अल्फा कीटो के बाद फिर CO2 release होता है। हाँ, वहां पर ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन जब कंप्लीट अपन क्रेब पढ़ेंगे, सारी स्टेप्स अपन देखेंगे अच्छे से, तो ऑक्सीडेटिव डिकार्बोक्सिलेशन एक ही जगह होता है जब अल्फा कीटोग्लूटेरिक सक्सिनल कोएंजाइम होता है, लेकिन CO2 दो स्टेप में रिलीज होती और एक पहले आपका ऑक्जेलोसक्सिनिक से वहां बनता भी आपका NADH बन जाता है, लेकिन फिर भी आपकी लाइन एनसीईआरटी 100% ये करेक्ट है। क्लियर। और substrate level phosphorylation occur at only single step, केवल एक पद में क्रियाधार फास्फोरिलीकरण, हाँ एक क्रेब में एक एस्टल कोएंजाइम जब एंटर करता है तो एक ही जगह आपकी जीटीपी जहां आपकी एसएलपी होती है, जब सक्सिनल कोएंजाइम सक्सिनिक में कन्वर्ट होता है, यस, तो सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज, यस, तो ये आपका 100% करेक्ट है, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और आप जानते हैं कि जो 20 क्वेश्चन है वो आप समझ सकते हो कि एनसीईआरटी का जो बहुत इंपॉर्टेंट पेज है 230, 231 वहां पर दे रखा है। और there are three step in the cycle where NADH oxidize, चक्र में केवल तीन पद है जहां एनएडीएच ऑक्सी, अब कई बच्चे यहां भ्रमित हो जाएंगे, एनएडीएच वहां ऑक्सीकृत नहीं होता है, वहां पर जो फूड मटेरियल है, जो क्रियाधार है, सबस्ट्रेट है, उसका ऑक्सीडेशन होता है और एनएडी पिक करता है हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन को लेता है, तो रिडक्शन होता है वहां पे, और एनएडीएच फॉर्म होते हैं वहां पर, एनएडीएच एफएडीएच, यस। जबकि यहां पर दे रखा है कि ऑक्सीकृत, वो तो ईटीएस की बात हो गई, ऑक्सीडाइज, तो ये स्टेप आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो जो आपका 20 क्वेश्चन है उसका आंसर आप समझ सकते हैं कि 4 आपका हो गया। क्लियर, तो आंसर will be 4। Clear है। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 21, which one of the statement correct with the enzyme of Krebs cycle. तो यही का क्वेश्चन है, वही जो आपका पेज है, यस 232, क्लियर, 232 के ऊपर। तो देखिएगा बेटा यहां पर आपको दे रखा है कि all are the found in cytoplasm, सभी एंजाइम कोशिका द्रव्य में होते हैं, ऐसा नहीं है। Clear, all found in mitochondrial matrix, गलत हो गया। ऑलमोस्ट हो सकते हैं, ज्यादातर माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में होते हैं, लेकिन सारे एंजाइम मैट्रिक्स में नहीं होते हैं। और फिर आपको दे रखा है कि all are found in mitochondrial matrix except one, एक को छोड़कर सारे मैट्रिक्स में होते हैं, तो वो होता है सक्सिनेट डिहाइड्रोजनेज। तो सक्सिनेट डिहाइड्रोजन एंजाइम को छोड़कर सारे जो एंजाइम होते हैं क्रेब्स साइकिल से रिलेटेड वो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में होते हैं। तो अकॉर्डिंग this question answer आपका थर्ड सही है 100%। और all are found inner membrane, possibly आपका नहीं है, यस। तो 21 क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है।
देखिए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत अच्छे क्वेश्चन आप इजी वे में कर लेंगे, यहाँ से कंसेप्ट सीखेंगे, लाइन टू लाइन आप एनसीईआरटी, और फिर आप जब मैन, मैं तो कहता हूँ कि जब आप फाइनल टच, जब आपका जुलाई में एग्जाम होगा उससे पहले मई लास्ट और जून के दौरान आप जब रिवीजन करेंगे तो आपको ये बहुत सहायक होंगे। क्वेश्चन के साथ आप थ्योरी पढ़ेंगे, कॉन्फिडेंट रहें, मस्त रहें, खुश रहें, फ्रूट्स और मिनरल्स के लिए अच्छी चीजें खाते रहें। खुश रहना आपका बहुत जरूरी है हमारे लिए और आपके पेरेंट्स के सपनों को पूरा करने के लिए। और आपको नींद या उदासी कैसे आ सकती है यार, आपके पेरेंट्स के सपने आपके साथ बैठे रहते हैं हर समय, उनके एक्सेप्ट, आपके एक्सपेक्टेशन उनके आपके साथ में है, क्योंकि आप समझते हैं आप जब खाना खा रहे हैं तभी वो सोचते रहते हैं कि मेरा बेटा कैसा खाना हो खा रहा होगा, यहाँ मेरे घर जैसी व्यवस्था नहीं मिल रही होगी, मेरा बेटा डॉक्टर बहुत जल्दी बन जाएगा। तो प्यारे बच्चों, आपकी भी ड्यूटी बन जाती है एक अच्छा करने की। नेक्स्ट आप देखिएगा, जो अपन देखते हैं कि जो question number 22, how many CO2 molecule are produced if one molecule of palmitic acid is completely oxidized through the respiration। यदि पाल्मिटिक अम्ल का एक अणु श्वसन के द्वारा पूर्ण ऑक्सीकृत होता है तो CO2 कितने अणु उत्पन्न करेगा? तो यहाँ बच्चे कुछ कंफ्यूज हो गए होंगे कि कुछ के दिमाग में आ रहा होगा 102 CO2, नहीं, वो ट्राई पाल्मिटिन होता है जब कार्बन संख्या इक्यावन होती है। अरे भाई ग्लूकोज एंटर करता है, सिक्स कार्बन होते हैं, सिक्स CO2, जितने कार्बन होते हैं CO2। तो ट्राई पाल्मिटिन में इक्यावन कार्बन होते हैं, लेकिन वहां दो, दो मॉलिक्यूल ले लेते हैं तो आपके 102 हो जाते हैं, 102 हो जाते हैं। बट आप समझ सकते हो कि पाल्मिटिक जो होता है वहां पर आपके 16 कार्बन है, तो और ये आपके बायोमोलिक्यूल में फॉर्मूला दे रखा है सी एस थ्री, वैसे ही 15 carbon C S three, C S two, और ये आपका होता है 14, और एक ग्रुप होता है सी डब्ल्यू एच। यस, तो अब यह सीधा बायोमोलिक्यूल के अंदर आपका जो इस क्वेश्चन का आपको दे रखा है, और मैं आपको बता दूं 145 पेज नंबर जो एनसीईआरटी का बायोमोलिक्यूल है वहां पर इसका वो भी देख सकते हो, और एनसीईआरटी ने मेंशन कर रखा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर फर्स्ट होगा। यस बेटू, इतना ध्यान रखें, चाहे कोई कार्बोहाइड्रेट हो, चाहे आप जानते हो फैट में फैटी एसिड हो, क्लियर, लेकिन आप जानते हो कि आ, मैं सीधी बात करता हूं कि CO2 जितना कार्बन उतनी CO2, 6 carbon 6 CO2, clear, 16 carbon 16 CO2। Next आप देखिएगा question number 23, respiratory quotient RQ of arachidonic acid में भी एरेक्नोइड अम्ल, ये आपको आंसर मेंशन करेगा जो भी फैट होती है 0.7 आपका आरक्यू वहां पर आता है, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 24, the number of ATP molecule synthesize in oxidative phosphorylation depend on, ऑक्सीकारी फॉस्फोराइलीकरण में संश्लेषित एटीपी अणु की संख्या निर्भर करती है। यानी आप जानते हैं कि ईटीएस के अंदर जो NADHO3 ATP form करता है, FADH2 ATP करता है, तो ये किस पे डिपेंड करती है? आपको सीधा आंसर लिख रखा है साइज ऑफ प्रोटॉन डोनर नहीं, nature of electron donor, electron दाता की प्रकृति, क्योंकि NADH FADH का ऑक्सीडेशन तो ही तो इलेक्ट्रॉन, और जब इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे कैरियर्स में तो प्रोटॉन ग्रेडियंट बनेगी, उसके बाद एटीपी आपकी फॉर्म करती है। बट एनएडीएच थ्री कॉम्प्लेक्स से पास होगा तो three ATP, FADH two ATP. Yes, तो यहाँ आंसर आपका क्या हो जाएगा सेकंड, जो सीधा एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और 24 जो आपका 233 पेज नंबर एनसीईआरटी 233 पे सीधा स्टेटमेंट आपको लिख रखा है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 25, select odd one for ETS. ETS के लिए विषम को चयन कीजिए। Role of oxygen is limited to the terminal step, oxygen की भूमिका अंतिम चरण में सीमित होती है, क्लियर है। और oxygen is not a final electron acceptor, ये बात गलत, क्योंकि बेटा देखो ईटीएस के अंदर साइटोक्रोम ए थ्री से इलेक्ट्रॉन भी ऑक्सीजन पे, फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर भी ऑक्सीजन है, फिर इलेक्ट्रॉन लेते तो हाइड्रोजन प्रोटॉन ग्रेडियंट जब भंजन होगा एटीपी फॉर्मेशन और एटीपीएस से, तो हाइड्रोजन भी वहां से अटैच होगा और एच टू फॉर्म होगा, तो टर्मिनल ऑक्सीडेशन, तो दोनों ही आपकी करेक्ट बात है, लेकिन यहाँ देखा ऑक्सीजन is not, तो आप समझ सकते हैं जो 25 क्वेश्चन आपका है वहां सेकंड आंसर आपका हो जाएगा कि आपसे पूछा ओड, यहाँ अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही होता है फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, साइटोक्रोम ए थ्री से इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पे जाता है और बाहर से मॉलिक्यूल आ रहा है तो वो इंटर मोलिकुलर प्रोसेस भी है, तभी तो कहते हैं कि यहाँ पर अंतिम इलेक्ट्रॉन ग्राही या फाइनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ऑक्सीजन है, तो एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है, प्रबल इलेक्ट्रॉन ग्राही है, एक्सेप्टर है, तो ये डाउन हिल प्रोसेस है, रेस्पिरेशन डाउन हिल है, इसको स्टार्ट करने के लिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। 24 आवर आप समझ सकते हैं कि ईच और एवरी लिविंग सेल में, चाहे वो ग्रीन हो, नॉन ग्रीन हो, अंडरग्राउंड हो, कुछ भी अगर लिविंग सेल है, बैक्टीरियल सेल हो, ईस्ट हो, यूनिसेलुलर एल्गी हो, मल्टी सेलुलर हो, प्लांट हो, एनिमल हो, सब में आपकी परफॉर्म होती है। Clear. Presence of oxygen is vital, correct है। Present in inner mitochondrial membrane, ETS आपकी वहीं पे होती है। अच्छा क्वेश्चन है और आप समझ सकते हैं कि वहां आपको ईटीएस में 233 पेज पे आपको दे रखा है। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 26, apical dominance mean, शिखाग्र प्रधानता अर्थ क्या है, यहाँ थोड़ा अच्छे से आपको सीखना है कि जो एपिकल डोमिनेंस वाला क्वेश्चन है 248 पेज नंबर ग्रोथ फिजियोलॉजी के अंदर एनसीईआरटी 248, तो वहां स्टेटमेंट को ध्यान से सुनना भाई। Stimulation of growth of axillary bud inhibit of apical bud, भाई ऐसा थोड़े होता है कि एक्सिलरी एपिकल को इनहिबिट करे, गलत हो जाएगा। फिर दे रखा stimulation of growth of apical bud by the inhibit of axillary bud, कि ककस्थ कलिका के संदमन द्वारा शीर्षस्थ की वृद्धि, ऐसा नहीं होता है कि पहले एक्सिलरी का इनहिबिशन होगा फिर वो होगी। भाई एपिकल के अंदर तो ऑलरेडी जो एपिकल मेरिस्टेम होता है वहां ऑक्सिन होता है और वो क्या करता है कि एपिकल की ग्रोथ अपना प्रमोट है तो उसकी बहुत ज्यादा प्रमोटिंग से उसकी इनहिबिट होती है। तो आपका स्टेटमेंट क्लियर कर दे रखा है आंसर ने कि the growing apical bud, growing apical bud है तो वहां ऑक्सिन है कि भाई जो वृद्धिकारी करती हुई शीर्षस्थ कलिका है तो वहां क्या है ऑक्सिन, और आप समझ सकते हैं कि वो क्या करती है inhibit the growth of lateral और एक्सिलरी बड, जो पार्श्व कलिकाओं की या फिर जो कक्षस्थ कलिका होती है एक्सिलरी होती है उसको इनहिबिट करती है, तो एपिकल की प्रेजेंस में उसकी इनहिबिट होती है और एपिकल ग्रो करती रहती है, तो ये आपका एपिकल डोमिनेंस है। आंसर will be 4।
क्लियर। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, अपन बात करते हैं question number 27, during formation of tracheary element through the differentiation which are not occur. आपको बहुत अच्छी बात सिखाता हूं कि विभेदन के द्वारा वाहिकीय तत्व, जनरली अपन विभेदन ले ले, डिफरेंशिएशन क्या होता है, मेरिस्टेमेटिक सेल पहले इलोंगेशन होता है, स्ट्रक्चरल फंक्शनल चेंजेस होते हैं, तो उसकी सेल वॉल की स्ट्रक्चर और प्रोटोप्लाज्म जीवद्रव्य, कोशिका भित्ति की संरचना और जीवद्रव्य दोनों में ही स्ट्रक्चरल और प्रोटोप्लाज्म दोनों में चेंजेस होते हैं, स्पेशलाइजेशन होते हैं, loss of division gain of function होता है। बट आप जानते हो कि ट्रैकरी एलिमेंट बने तो ट्रैकेड जो वेसल होती हैं वो लिग्निफाइड होती हैं, तो लिग्निफाइड है तो वहां सीधा एनसीईआरटी के अंदर जो आपका क्वेश्चन 27 है वो आप समझ सकते हो कि एनसीईआरटी पेज नंबर 245 पे, और ये आपको बहुत अच्छे से पढ़ाते भी हैं और वहां दे रखा है कि cells would losses their protoplasm. हाँ, इतनी हाईली स्पेशलाइज हो जाती है वाहिकी तत्व जब ट्रैकरी एलिमेंट बनते हैं तो वो अपने प्रोटोप्लाज्म लॉस्ट कर देती है। They also develop a very strong elastic pectocellology, ये गलत हो जाएगा क्योंकि जनरली डिफरेंसेस में पेक्टोसेलोजिक पेरेन्काइमा में सिंपल जो परमानेंट सेल होती है, बट आप जानते हो कि वहां तो कॉम्प्लेक्स की बात है, तो they also develop a very strong elastic lignocellulosic, तो ये करेक्ट है, तो आंसर 4 हो जाएगा, फर्स्ट एंड 3, कि कोशिकाएं सुदृढ़ तन्यता लिग्नोसेलोजिक द्वितीय कोशिका भित्ति विकसित करती है। बेटा एनसीईआरटी पेज पर वहां देखें, मस्त रहें, कूल रहें। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 28, क्लियर। अपन देखो 27, पहले, हाँ सॉरी 27, 28, क्लियर, क्योंकि अपन 27 कर चुके हैं, 28 अपन करते हैं। तो देखिएगा plant growth is unique because पादवृद्धि अद्वितीय है, यूनिक है, क्योंकि आप जानते हो कि जो पेरेनियल प्लांट होते हैं, बहुवर्षीय होते हैं, उनमें थ्रू आउट लाइफ, जीवन भर मेरिस्टेमेटिक रीजन पे लोकलाइज्ड और अनलिमिटेड, इनडेटर्मिनेट, इनडेफिनेट, अनिश्चित, अनिर्धारित वृद्धि आपकी होती है। तो देखो कि it occur only a tip part, plant retain the capacity for unlimited growth throughout the life, correct है। Limited growth occur limited time period in plant, it occur just before when plant flower first time, नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो आप समझ सकते हैं कि यहां आपका जो 28 क्वेश्चन है, तो 28 क्वेश्चन में आपका आंसर क्या होगा, सेकंड, सेकंड आंसर आपका सबसे परफेक्ट होगा कि वो यूनिक क्यों है, क्योंकि अनिश्चित और अनिर्धारी है, क्लियर, यस, और ओपन प्रोसेस है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 29, the growth of the leaf is measure in term of volume, पत्ती की वृद्धि आयतन के रूप में, गलत बात होगी। डोर्सी वेंट्रल लीफ जो पृष्ठाधारी डाइकोट लीफ होती है वहां सरफेस एरिया ही काउंट करते हैं, तो ये गलत बात होगी। फिर आप देखिएगा कि सेल्स इन ए वाटरमेलन में increase in size only up to 50,000 time, नहीं नहीं भाई तीन पांच, तीन पॉइंट पांच लाख गुना तक हो सकती है। यस, वहां देख रहे तरबूज की कोशिश इतने तक हो सकती है, अपने ओनली लगा दिया, नहीं ये भी गलत है। लेकिन देखो the growth of the pollen tube measure length, हाँ पराग नलिका की तो लंबाई में वृद्धि तो होती है, लेंथ में ही तो करेक्ट है भाई।
और a single maize root apical meristem give rise more than 17,500, 17,500 कोशिका देता है, ये भी करेक्ट है। And increase in surface area denote the growth in dorsiventral leaf, ये भी करेक्ट है, है ना। तो ए डी ई करेक्ट है, और आप जानते हो कि बी सी आपको ए डी ई करेक्ट है, है ना। तो अपन सीधी सी बात कहते हैं कि जब ए डी ई करेक्ट है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिएगा ए, तो रॉन्ग है ना, सॉरी ए बी रॉन्ग है, ए रॉन्ग है ना, सी डी ई राइट है, सॉरी सी डी ई क्या है, राइट है। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number thirty, arithmetic growth include all aspect, किसके अतिरिक्त सभी अंगणितीय वृद्धि में होते हैं। मैंने आपसे कहा था कि अंगणितीय वृद्धि क्या होती है बेटा, कि जब एक मेरिस्टेमेटिक सेल डिवाइड होती है तो टू डॉटर सेल बनती है, तो दोनों डिवाइडिंग रहती है, ऐसा नहीं है, एक सिंगल ही डिवाइडिंग रहती है और एक आपकी क्या हो जाती है, परमानेंट हो जाती है। तो कांस्टेंट रेट से वन टू थ्री फोर, तो देखिएगा कांस्टेंट ग्रोथ रेट करेक्ट है, it found in root and shoot tip meristematic में होता है। Express L T equals to L zero plus R T, तो initial growth L zero, then constant rate से ये, तो इसके लिए आपका समीकरण होगा एल टी बराबर L zero plus R T. It characterize graph is sigmoid, इसका लाक्षणिक ग्राफ सिग्मोइड, ये गलत हो जाएगा, फोर आपका गलत हो जाएगा। क्लियर? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, फोर ही हो जाएगा। और देखिएगा कि जो थर्टी क्वेश्चन आपका है बेटा, और थर्टी क्वेश्चन जो पेज नंबर टू फोर्टी थ्री यानी एनसीईआरटी के अंदर दो सौ तैंतालीस पेज नंबर पे परफेक्ट दे रखा है भाई। क्लियर है? तो आप मस्त रहिए, बहुत ध्यान दीजिए, बहुत अच्छे से आपको पेपर दे रहे हैं और पूरे हंड्रेड क्वेश्चन है भाई, कहीं कोई एरर मानवीय भले ही रह जाए, बाकी हमारी तरफ से गारंटीड है कि एररलेस, किसी भी रूप में एरर नहीं है। क्लियर? नेक्स्ट देखिएगा question number thirty one, auxin was isolated by F W Went from. F W Went के द्वारा ऑक्सिन को पृथक किया गया। तो आपको बता कि एनसीईआरटी ने जो पेज नंबर आपका ये है टू फोर्टी सेवन, वहां पर सीधा आपको स्टेटमेंट दे रखा लास्ट लाइन में एनसीईआरटी के अंदर कि जो ऑट सीडलिंग है, F W Went isolated auxin from oat seedling, यानी जो जई का नवोद्भिद वहां प्रांकुर चोल से एफ डब्ल्यू वेंट ने उसको विलगित किया था। तो यहां पर देखिएगा कि tips of coleoptile of oat seedling, तो मेरे हिसाब से थर्टी वन जो क्वेश्चन है उसका आंसर सेकंड है। यस, नेक्स्ट अपन देखते हैं बेटा thirty two, please select odd one in reference of role of auxin. Auxin की भूमिका तो उसी पेज पे आपका आ जाएगा। यस, और आप कहते हैं कि भी auxin control xylem differentiation correct है, ऑक्सिन इंड्यूस पार्थेनोकार्पिक की बाहर से एप्लीकेशन यूजेज है, टोमेटो में, टमाटर में पार्थेनोकार्पिक को इंड्यूस करता है। Auxin is frequently used to kill both mature monocot and dicot, ये गलत हो गया।
अरे भाई ऑक्सिन को विड फ्री लॉन बनाने में, जानते हो ना, विड फ्री यानी खरपतवार से फ्री लॉन, जो दूब घास का साइनाडोन डेक्लिडोन दूब घास का जो लॉन लगाया जाता है तो मोनोकोट है। अब आप जानते हो कि डाइकोट ब्रॉड लीफ पे अटैक करता है, तो टू फोर डी का अपन स्प्रे करते हैं, तो टू फोर डी क्या करता है, डाइकोट ब्रॉड लीफ को किल करता है और मोनोकोट पे कोई इफेक्ट नहीं डालता। क्लियर? तो ये आपका देखो ये रॉन्ग हो गया। और auxin help initiate rooting stem cutting, जो कर्तन होते हैं तो रूट इनिशिएट करने में यूज होता है ऑक्सिन। क्लियर? आंसर आपका थर्ड हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 33, the meristematic cells are not characterised by, विभज्योतक कोशिकाएं किसके द्वारा लाक्षणिक नहीं होती है? बाय डेंस प्रोटोप्लाज्म होता है, thin wall, centric conspicuous large nuclei होता है। क्लियर? और आप समझ सकते हैं कि प्रचुर प्लाज्मोडेस्मेटा, एबिडेंट प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन होते हैं, और अच्छे से आप जानते हो कि सेंट्रिक न्यूक्लियस है, ईआरजीबी लेस डेवलप होती है, स्टोरेज होता नहीं है, आप जानते हो प्लास्टिड, प्रोप्लास्टिड पॉसिबल प्लास्टिड नहीं है, वैक्यूलेशन नहीं है, है ना, क्योंकि उनका कोई फंक्शन नहीं है। आप समझ सकते हैं ये रिच प्रोटोप्लाज्म जीवद्रव्य से भरपूर है, प्राइमरी वाल, पेक्टोसेलोजिक और एबुडेंट प्लाज्मोडेस्मा ये हो गया, लेकिन पोसेस स्मॉल इनकॉन्स्पिशियस न्यूक्लियस, छोटे स्पष्ट हो ही नहीं सकते, सेंट्रिक है, लार्ज है, सहत है, कॉन्स्पिक्सनेस है, यस। तो आपका ये नोट आपसे पूछा तो थर्ड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 34, select incorrect matching, असत्य मिलान को आप चुनिएगा। तो देखिएगा कि cytokinin, adventitious shoot formation correct है। और बेटा ये तो आप जो हार्मोन आपको दे रखे हैं, और हार्मोन के जो क्वेश्चंस मैं आपको बता दूं तो जनरली आपको पता है कि पेज नंबर 250, 249 है ना, तो 250, 249 जो आपका पेज है एनसीईआरटी का, तो ये करेक्ट है। जिब्रेलिन थिनिंग ऑफ कॉटन ये गलत हो गया, क्योंकि आपको अच्छे से दे रखा है एनसीईआरटी ने कि इथाइलिन, इथाइलिन वाले में देखना, इथाइलिन है ना वो करता है थिनिंग ऑफ कॉटन, जो कॉटन में कुछ फ्लावर को कम कर देगा, थिनिंग कर देगा ताकि प्रोडक्शन अच्छा हो, तो ये इथाइलिन करता है। और ABA inhibit of plant metabolism, inhibit करता ही है। इथाइलिन एपिकल हुक फॉर्मेशन, अभी आगे मैं आपको ट्रिपल रेस्पॉन्स या थ्री डी ग्रोथ बताऊंगा डाइकोट सीडलिंग के अंदर, तो वहां समझा दूंगा। तो ये सारी बात सही है, बट आपका आंसर यहाँ पर सेकंड हो जाएगा 34 का। क्लियर। फिर आप देखिएगा क्वेश्चन 35, बोल्टिंग is, bolting है, सीधा एनसीईआरटी की लाइन है वही जो आपकी जिब्रेलिन हार्मोन पड़ेगा 249 पर इन पे। तो increase the number of node just prior flowering, पुष्पन से पहले पर्वसंधि की संख्या वृद्धि नहीं है। Elongation in apical apple fruit ऐसा भी नहीं है। Internode elongation just prior to flowering, सीधी बात है पुष्पन से पहले पर्व का दीर्घीकरण, यानी जनरली स्टेम इलोंगेशन में और इंटरनोड इलोंगेशन ताकि फिर फ्लावरिंग हो सके, जो बाइनियल प्लांट होते हैं वहां पर आपका ऐसा करता है। बोल्टिंग जो रोजेटी, रोजेटी स्वभाव करते हैं ना, पत्ता गोभी में रोजेटी स्वभाव होता है, तो रोजेटी को खोल के फिर इंटरनोडल इलोंगेशन आपका करता है। तो ये सीधा एनसीईआरटी लाइन है 35 क्वेश्चन। और मैं आपको बता दूं कि 35 टू 49 पेज पे एनसीईआरटी के अंदर सीधा आपको दे रखा है। फिर देखो कि स्वेलिंग ऑफ प्लांट एक्सिस ऐसा भी नहीं है।
बोल्टिंग इफेक्ट को जो प्रमोट करते हैं, रोजेटी स्वभाव को घटाकर बोल्टिंग को प्रेरित करता है जिब्रेलिन। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 36, abscisic acid ABA. तो एबीए क्या करता है अभी? एबीए आप जानते हो प्लांट स्ट्रेस हार्मोन है, सीड फॉर्मेशन में डोरमेंसी को और इनको एब्सिसन उनको प्रेरित करता है। प्रमोट सीड जर्मिनेशन नहीं, बीज अंकुरण को प्रेरित नहीं करेगा। Does not stimulate closure of stomata, रंध्र के बंद होने को प्रेरित करेगा, डज नॉट गलत दे दिए यहाँ पर, वो तो स्टोमेटा क्लोजर को तो करता है ना जब वाटर स्ट्रेस हो जाता है, जल तनाव हो जाता है। फिर देखा is generally a plant growth inducer, ये भी ऐसा भी नहीं, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। Increase the tolerance of plant to various kind of stresses, विभिन्न प्रकार के तनाव के प्रति पौधे को सहनशीलता, जैसे कि वाटर स्ट्रेस होता है तो स्टोमेटा क्लोज कर देता है, या फिर बहुत ज्यादा अनफेवरेबल हो तो प्लांट स्ट्रेस हार्मोन है, अनफेवरेबल से प्रोटेक्ट करता है एबीए हार्मोन। क्लियर। और वैसे भी आप जानते हो कि ग्रोथ इनहिबिटर है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा बेटे question number 37, which one is not a seed factor that controlled seed dormancy. निम्न में से कौन सा एक बीज प्रसुप्ति को नियंत्रित करने वाला बीजीय कारक नहीं, यानी सीड से रिलेटेड पूछा है। आप जानते हो जब सीड डोरमेंसी आती है तो इमेच्योर उसमें एम्ब्रियो होता है और हार्ड सीड कोट हो जाते हैं, वाटर कंटेंट कम होता जाता है तो इनएक्टिव में चला जाता है वो, आप जानते हैं सस्पेंड कंडीशन है। तो देखिएगा कि प्रेजेंस ऑफ केमिकल इनहिबिटर्स, हाँ रासायनिक संदमक होते हैं सीड में। टेम्परेचर वो सीड फैक्टर नहीं है, एनवायरमेंटल हो गया। बाकी impermeable and hard seed coat, अपारगम्य और दृढ़ बीजावरण और इमेच्योर एम्ब्रियो, बाकी के सारे है ना वो सीड के ही कैरेक्टर है, बीज लाइन वो एनवायरमेंटल है टेम्परेचर, इसलिए आपका सेकंड नहीं होगा। क्लियर। 37 आपका क्वेश्चन हो गया। अब आप देखिएगा नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 38। क्लियर। तो बहुत अच्छे से बेटा आप कंसेप्ट वाइज अपने पर जाएं, देखिएगा कि जो क्वेश्चन नंबर 38 है 242 पेज पर ग्रोथ फिजियोलॉजी से है। देखिएगा arithmetic growth is differ from geometric. भाई मैं आपको कहता हूं कि अर्थमेटिक में क्या था, जब एक मेरिस्टेमेटिक डिवाइड होती है तो दो डॉटर सेल फॉर्म होती है, दोनों में से डिवाइडिंग विभाजनशील एक ही रहती है, एक आपका एलोंगेशन परमानेंट हो जाती है। और जियोमेट्रिक में क्या होता है, जियोमेट्रिक में आप जानते हो दोनों ही डिवाइडेबल रहती है। तो आपको बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को करना है और आप समझ सकते हैं कि जो थर्ड आंसर यहाँ पर है कि ज्यामितीय वृद्धि में दोनों पुत्री कोशिका लगातार विभाजित होती है और लेकिन अंकगणितीय में केवल एक। वो देखा ना, जियोमेट्रिक में both daughter cell continue dividing but in arithmetic growth only one daughter cell continue divide. पहले आपको मैं समझा चुका हूं। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 39 और 39 देखिएगा, select true statement for the photoperiodism, दीप्तिकालिकता के लिए सही कथन का चयन कीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्लियर। और आप समझ सकते हैं कि ये जो क्वेश्चन आपका है 39, आप समझ सकते हैं कि पेज नंबर 252 जो एनसीईआरटी ग्रोथ में फोटोपीरियडिज्म है, दो सौ बावन पेज नंबर है। देखिएगा कि वहां क्या होता है फोटोपीरियडिज्म कि flowering in certain plant depend not only on a combination of light and dark exposure but also their relative duration. भाई आप जानते हो कि कोई लाइट डार्क का कॉम्बिनेशन नहीं चाहिए होता है, बट उनकी रिलेटिव अमाउंट्स।
कि एक रिलेटिव अमाउंट चाहिए होती है और दोनों इंपॉर्टेंट होते हैं, बोथ आर इंपॉर्टेंट, ये वहां लिख रखा है। लेकिन रिलेटिव अमाउंट और एक क्रिटिकल पीरियड होता है, उससे अगर ज्यादा पर फ्लावरिंग इनिशिएट होता है तो एलडीपी और कम पे होता है तो एसडीपी, और जो न्यूट्रल रेस्पॉन्स नहीं करते वो आपका डीएनपी होते हैं। अब आप ध्यान देना बेटा कि first of all photo period जो इंडक्शन है उसको प्रिसीव्ड करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है। एक मिनिमम वेजिटेटिव ग्रोथ, एक न्यूनतम कायिक वृद्धि, जैसे मस्टर्ड में सरसों में फ्लावरिंग होगी तो एक दो महीने की इनिशियल वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाएगी, फिर फिर आता है ना फ्लावरिंग, फिर मैच्योर लीफ बन जाती है। तो आप जानते हो जो लाइट और डार्क के जो रिलेटिव ड्यूरेशंस है, आपेक्षिक अवधि वहां सापेक्ष, वो अच्छे से ध्यान रखना होगा। रिलेटिव ड्यूरेशंस एनसीईआरटी ने क्लियर कट लिख रखा है। तो जैसे ही रिलेटिव ड्यूरेशंस होती है तो उस स्टिमुलाई को प्रिसीव करता है मैच्योर लीफ, उसमें ऑप्टिमम लेवल आ जाता है फाइटोक्रोम रेड फार रेड, और फिर आपका जीन एक्टिवेशन होता है एमआरएनए, और फ्लोरिजन एक काल्पनिक हार्मोन बनता है हाइपोथेटिकल, तो मैच्योर लीफ में फॉर्म होता है। फिर फ्लोएम लोडिंग होती है, फिर वो ट्रांसफॉर्म होता है सूट टिप पर, और वहां वेजिटेटिव सूट कायिक प्रवाह को, वेजिटेटिव सूट को कन्वर्ट होता है रिप्रोडक्टिव सूट में। अब जैसे वेजिटेटिव सूट लीफ को बियर करता है, वैसे reproductive shoot grow peduncle, but उतना ग्रो नहीं कर पाएगा जितना वेजिटेटिव करता है, बट पेडंकल कंडेंस्ड होगा, और वो आप जानते हैं उस पर floral primordia and then grow floral bud, anthesis होगा तो फ्लावर आपके आते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ये स्टेटमेंट करेक्ट है। If shoot apices modify themselves flowering apices prior to flowering, सही है, but shoot apices of plant perceive photoperiod, लेकिन ये गलत दे दिया कि भाई वहां स्वयं ही जो शूट अपेक्स होता है प्रोसेस कभी नहीं करता है, वो वर्नलाइजेशन में लो टेम्परेचर कर सकता है वैसे प्लांट में, बट इन प्लांट में जहां फोटो पीरियड की रिक्वायरमेंट होती है फ्लावरिंग के लिए, वहां कभी भी नहीं करता, मैच्योर लीफ करती है। तो अच्छा लिख रखा आपको, ये रॉन्ग हो गया इसलिए। A hypothetical hormone substance synthesize in shoot apices, वहां सिंथेसाइज होता है नहीं, मैच्योर लीफ में होता है, इंड्यूस फ्लावरिंग, ये भी गलत हो गया। Photo period not required by any plant, किसी भी पादप को पुष्पन के लिए प्रकाश काल की आवश्यकता, ये गलत हो गया। बहुत सर्टेन प्लांट है जिनको रिलेटिव अमाउंट की आपको जरूरत होती है। तो देखिएगा कि जो क्वेश्चन आपका है थर्टी नाइन, तो वहां आपका आंसर क्या हो गया, फर्स्ट। क्लियर है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इससे आपको समझने में एलडीपी, एसडीपी, उनके जो क्रिटिकल पीरियड्स होते हैं और आप जानते हैं सारे टॉपिक्स आपके। नेक्स्ट आप देखिएगा और मस्त रहिए, कोई टॉपिक नहीं होगा तो लास्ट में आप आ जाइएगा, फोटोपीरियडिज्म, वर्नलाइजेशन सब समझाएंगे आपको मजे से। Question number forty, which of the following phyto hormone help in delay of leaf senescence, कौन से पादप हार्मोन पत्तियों की जरावस्था को विलंब करते हैं? आप जानते हो जनरली ये काम साइटोकाइनिन का होता है, क्योंकि साइटोकाइनिन न्यूट्रिएंट मोबिलाइजेशन, गतिशीलता खनिजों को बढ़ा देता है, क्लोरोफिल रिटेनेशन, क्लोरोफिल का नाश नहीं होने देता, और जो भी लीफ है उनके सेनेशन से सबसे इंपॉर्टेंट साइटोकाइनिन। उसके बाद में आपका सेकंड जिब्रेलिन के लिए ऑल्सो आपको लिख रखा है कि हालांकि वो इमेच्योर फ्रूट या उनके लिए भी आपका होता है। तो यहाँ देखिएगा कि इथाइलिन ए बी तो हो ही नहीं सकता ना, साइटोकाइनिन के साथ जिब्रेलिन ज्यादा अच्छा है, या ऑक्सीजन कभी कभी रेयर केस में हो सकता है, बट इथाइलिन आपका साथ में आ गया है और एबी ऑक्सिन में सबसे अच्छा आंसर आपका क्या हो गया, सेकंड आपका हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 41, और 41 क्वेश्चन है the ability of plant to follow different pathway and produce different structure in response to environment और फेजेस लाइफ is termed as, कि पौधे की विभिन्न पथों के अनुसरण की क्षमता, पर्यावरण के प्रभाव और जीवन के विभिन्न चरणों, यानी जुएलाइन यानी जीनोटाइप, या तो इंट्रासेलुलर या इंटरसेलुलर से हार्मोन और एनवायरमेंटल फैक्टर। तो जानते हो कि इंट्रासेलुलर जो जीनी स्ट्रक्चर से आप जानते हैं कि, अम, धनिया है, गाजर है, है ना, लार्क्स पर है, उनमें होती है, और एनवायरमेंटल हेट्रोफिली आप बटरकप में होती है, ये सारा आप जानते हो प्लास्टिसिटी हेट्रोफिली का एग्जांपल। तो ये बहुत अच्छा आपको एनसीईआरटी के अंदर देगा 41 क्वेश्चन। और 41 क्वेश्चन में आपको अच्छे से बताऊं मेरे बेटा कि 246 पेज नंबर जो एनसीईआरटी का है, और सेकंड आपका आंसर है 246 पेज नंबर एनसीईआरटी का, बहुत अच्छी लाइन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 42, which of the following statement is not correct, निम्न कथनों में से कौन सा सत्य नहीं है। तो अब तो ABA play important role seed development, maturation, dormancy, बहुत अच्छा है। एबीए तो सीड के डेवलपमेंट में, मैच्योर करने में, फिर डोरमेंसी लाने में, क्योंकि वो तो आप जानते हो वैसे ही इनहिबिटर हार्मोन है, करेक्ट है, क्लियर। फिर C two H four break seed and bud dormancy, बिल्कुल सही है, बहुत सारे बीजों में से मूंगफली में और जो बहुत सारे ट्यूबर होते हैं, पोटैटो ट्यूबर, वहां पर प्रसुप्ति को तोड़ता है, करेक्ट है। सीधा NCERT. ABA synergistic to GA, ये गलत है। एबीए और जीए एक दूसरे के एंटागोनिस्ट है, विपरीत है, एंटी जिब्रेलिक है एबीए, यस, इसलिए आप जानते हो कि वहां योग वाई या सिनर्जिस्टिक वो होते हैं जो सेम टाइम पे सेम फंक्शन करे। आगे एक क्वेश्चन भी आएगा आपके, ठीक है ना, तो आप समझ सकते हैं। और cytokinin primarily concern cell division, ये करेक्ट है, लेकिन आपका आंसर थर्ड क्या हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट देखिएगा, ये सारे क्वेश्चन 249 250 पेज एनसीईआरटी के जो है बहुत मस्त तरीके लाइनें लिख रखी है, आप पढ़िएगा। Question 43, plant hormone related with climatic respiration, पादप हार्मोन क्लाइमेटिक श्वसन से, तो जानते हो इथाइलिन जब स्प्रे करते हैं, इथाइलिन जनरली जब राइपनिंग ऑफ फ्रूट होता है, बहुत तीव्र रूप से फ्रूट की राइपनिंग के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, तो उस दौरान रेस्पिरेशन की रेट बढ़ जाती है, एनसीईआरटी ने लिख रखा है, तो उसको रेस्पिरेटरी क्लाइमेटिक्स कहते हैं। तो इथाइलिन यहाँ पर आपका आंसर होगा। 43 जो आपका क्वेश्चन है, पेज नंबर 250 पे आपको डायरेक्ट लाइन वहां पर दे रखी है, क्लियर। नेक्स्ट अपन करते हैं question number 44, select correct option which contain only synthetic auxin, संश्लेषित ऑक्सिन युक्त सही विकल्प कौन सा है। यहाँ देखिएगा I A indole three acetic acid तो हंड्रेड परसेंट नेचुरल, आई बी वैसे मोस्टली नेचुरल लेकिन उसमें भी यूज कर सकते हैं। एन ए ए ये सिंथेटिक है बट ये नेचुरल है, ये और ये यहाँ पर देखिएगा ये सिंथेटिक है प्योरली बट ये भी हल्का, लेकिन यहाँ हंड्रेड परसेंट देखो बोथ are synthetic, N A A और टू फोर डी, तो आंसर will be 4, clear. आप नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 45, और 45 पे कि plant growth is controlled by, पादप वृद्धि किस किस से, देखो डेवलपमेंट को प्रभावित करने वाले कारक, फैक्टर अफेक्टिंग डेवलपमेंट। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दो होते हैं, इंट्रिंसिक, एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक आपके होते हैं प्लांट फैक्टर और एक्सट्रिंसिक आपके होते हैं एनवायरमेंटल फैक्टर, वातावरणीय कारक होते हैं, बाह्य कारक। यहां आपके इंटर प्लांट फैक्टर में देखो वहां अच्छी सी लाइन है, एक तो इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर यानी जो जीन, जीन या क्रोमोसोम यानी डीएनए इंट्रासेलुलर। जानते हो जो हेट्रोफिली भी है प्लास्टिसिटी की ड्यूरिंग, यानी, अ, जो लार्क्स पर है, धनिया है, उसके अंदर आपका इंट्रासेलुलर जीन से। और एक आपका होता है इंटरसेलुलर, तो सेल्स के इंटरेक्शन से, तो सेल्स के इंटरेक्शन से इंटरसेल से आप पीजीआर प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जो ग्रोथ और डेवलपमेंट पे कंट्रोल करते हैं। और एक्सट्रिंसिक टेम्परेचर है, लाइट है, वाटर है, वो तो आपका एक्सट्रिंसिक एनवायरमेंटल करता ही करता है। तो यहाँ देखिएगा कि ओनली दे दिया, बाकी सही लेकिन ओनली दे दिया, ओनली दे दिया, इंट्रासेलुलर भी आ गया, इंटरसेलुलर भी आ गया, तो ये तो दोनों क्या हो गए, इंट्रिंसिक हो गए, और फैक्टर एक्सट्रिंसिक भी आ गया, तो करेक्ट आंसर आपका क्या हो गया, थर्ड। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 46, vernalisation refer specially to the promotion of flowering by period of वसंतीकरण। आप जानते हो कि क्या करेगा, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 46, 252 पेज नंबर एनसीईआरटी का सीधा दे रखा है। लो टेम्परेचर ट्रीटमेंट होता है, सूट एपिसिस उसको प्रिसीव करता है, सीधा आपका आंसर है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 47, winter variety of wheat planted. तो आप जानते हैं कि वर्नलाइजेशन के अंदर ये किस पे लागू होती है, एक तो विंटर वैरायटी जो होती है और एक बाइनियल प्लांट। तो विंटर वैरायटी जो टेम्परेट एरिया में होती है, शीतोष्ण क्षेत्रों में होती है, वीट की है, राई की है, तो वहां क्या होता है कि विंटर वीट होता है, तो विंटर वीट को ऑटम में सीड सोइंग, then आप जानते हो कि वहां पर फिर विंटर आती है, उसमें वो लो टेम्परेचर को प्रिसीव करता है, फिर आपका स्प्रिंग आता है, फिर समर, तो मिड समर में उसको हार्वेस्ट करते हैं। क्लियर? तो आप जानते हैं कि यहाँ पर ऑटम और मिड समर आपका थर्ड आंसर है, सीधा एनसीईआरटी है। लेकिन अगर उसका मैं पूरा आपको बताऊं कि नॉर्मल क्रॉप साइकिल, उसको ऑटम में सीड सोइंग कराएंगे, बुआई करेंगे, फिर आप जानते हो विंटर का प्रिस्यूड आएगा, फिर यानी जो ऑटम का विंटर है उसके पश्चात आप जानते हैं कि स्प्रिंग, फिर मिड समर। लेकिन अगर आप उनको सीड को पहले से वर्नलाइज कर दें तो आप सीधा स्प्रिंग में सीड सोइंग करा के और उसके समर में हार्वेस्ट कर सकते हो, जैसे स्प्रिंग वैरायटी होती है। लेकिन अगर आप मान लो बिना वर्नलाइजेशन कराओगे सीधा, आप जानते हैं कि स्प्रिंग में तो डिले हो जाएगा, रिप्रोडक्टिव डिले हो जाएगा, उस डिले को दूर करने के लिए अपन वर्नलाइज करते हैं। तो ये आपका आंसर यहाँ पर थर्ड हो गया, अच्छा क्वेश्चन है। और आप जानते हैं कि जो 47 क्वेश्चन है वो पेज नंबर 252 पे ही आपका है, क्लियर। और 251 पे आपका आपका अगला क्वेश्चन है, तो देखिएगा कि question 48, some plant required exposure to light a period exceeding a well defined critical duration, कि जो लाइट डार्क की रिलेटिव ड्यूरेशन की रिक्वायर्ड होती है, अगर क्रिटिकल से ज्यादा पर फ्लावरिंग इनिशिएट होती है तो आपके होते हैं लॉन्ग डे प्लांट। थर्ड आपका आंसर है 48 का, समझ रहे हो ना। और 48 भी आपका सीधा जो 250 पेज आपका है, 251 पे आपको दे रखा है। क्लियर। अब आप देखिएगा कि next question 49, ethylene increase yield in cucumber. Ethylene खीरे में क्या करता है भाई? फीमेल फ्लोर फीमेलनेस को इंक्रीज कर देता है, सीधी बात है। फीमेल फ्लोर को सीधा एनसीईआरटी की लाइन आपकी है, बाकी ऑप्शन हो ही नहीं सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा कि जो क्वेश्चन आपका 50 है, effect of ethylene on deep water rice plant, गहरे पानी के धान के पौधों पर इथाइलिन का प्रभाव। क्लियर। तो देखिए बेटा कि जो 49 क्वेश्चन है वो भी 250 पेज पर है। तो आप अच्छे से जानते हैं कि भाई 50 क्वेश्चन अच्छा है, it promote internode और पेटियोल एलोंगेशन, भाई पर्णवृंत और पर्व की लंबाई को बढ़ाकर जल्दी से आउट आ जाए, पानी से बाहर प्रकाश संश्लेषण कर सके चावल के अंदर, ठीक है ना। तो ये करता है। बाकी हाईली रिड्यूस सरफेस एरिया को थोड़ा रिड्यूस करता है, टैप रूट नहीं, एडवांटेज की बात होती है, बाकी आपका नहीं होगा। क्लियर। तो नेक्स्ट अपन देखते हैं, तो अपना 50% पार्ट कवर हुआ बहुत अच्छे से। अब आगे के क्वेश्चन में तो पीछे आपको कंसेप्ट बता दिए गए हैं, तो पेज नंबर आप अच्छे से डिफाइन कर लेंगे और मैं फटाफट देखो आपको क्वेश्चन बताता हूं। तो अब देखिएगा क्वेश्चन 51, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन जो 51 है अच्छा क्वेश्चन है, एक दिमाग से बनाया गया है कि which of the following enzyme is not operational in rhizobium during free living condition, कि निम्न में से कौन सा एंजाइम राइजोबियम में स्वतंत्र जीव अवस्था में क्रियाशील नहीं होता है। भाई राइजोबियम एरोबिक बैक्टीरिया और सोइल में जब फ्री लिविंग होता है, रोड सब ग्राम नेगेटिव है, छड़ाकार ग्राम नेगेटिव, मृदा में मुक्त जीव रूप में एरोबिक है। और जैसे आप जानते हो कि वहां लेग्यूम प्लांट होगा और वो मैच्योर की होगा, नाइट्रोजन की कमी करेगा तो ये इंटरेक्ट होगा, और जब वो कीमोटेक्टिक एजेंट रिलीज करेगा तो फिर वहां रूट हेयर कर्लिंग होगी, राइजोबिया मल्टीप्लाई होगा, इन्फेक्शन थ्रेड बनेगा, और जब नोड्यूल बन जाएगी उसके अंदर लेग हीमोग्लोबिन वहां से ऑक्सीजन को रिमूव कर देगा, तो ड्यूरिंग एंटो फिक्सेशन, जब वो एंटो फिक्सेशन करता है तब नाइट्रोजनेज ऑक्सीजन के प्रति सेंसिटिव होता है, तो वहां एनारोबिक और लेग हीमोग्लोबिन वहां ऑक्सीजन को रिमूव कर देता है, स्प्लिट कर देता है। क्लियर। लेकिन वो कह रहा है कि जब वो फ्री लिविंग है तो कौन सा ऑपरेशन नहीं है, जब फ्री लिविंग है तो एरोबिक है और एरोबिक रेस्पिरेशन कर रहा है तो आप जानते हैं कि ग्लाइकोलाइसिस के एंजाइम है हेक्सोकाइनेज फर्स्ट स्टेप का, पायरुवेट काइनेज, फोस्फोफ्रक्टोकाइनेज, ये तीनों ही, ये फर्स्ट स्टेप का, ये थर्ड का है और ये लास्ट स्टेप का आपका है। तो ये सारे रेस्पिरेशन वाले एंजाइम तो ऑपरेशनल होंगे, लेकिन नाइट्रोजनेज, क्योंकि नाइट्रोजनेज तो फ्री लिविंग में जब वो एरोबिक होगा उस समय वो फंक्शनल होगा ही नहीं। क्लियर। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आंसर आपका क्या हो जाएगा थर्ड। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 52, oxidative phosphorylation take place in, कि ऑक्सीकारी फास्फोरिलीकरण कहां पाया जाता है। आपको अच्छे से बता दिया कि भाई ड्यूरिंग रेस्पिरेशन ग्लाइकोलाइसिस में डायरेक्ट एसएलपी बन जाती है तो अलग है, बाकी एनएडीएच बनते हैं दो, अगर पायरुविक एरोबिक में जाए तो फिर आप जानते हो कि यूकेट में तो माइटोकॉन्ड्रिया में और बाकी प्रोकेट में साइटोप्लाज्मिक लिंक और क्रेब्स साइकिल होगा, वहां बहुत सारे एनएडी एफएडीएच आपके फॉर्म होंगे। वो ईटीएस में जाकर इनर मेम्ब्रेन पे जो कॉम्प्लेक्स है वहां ऑक्सीडाइज होंगे, इलेक्ट्रॉन आपका जानते हो कैरियर से मूव करेगा, अंतिम इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को फाइनली हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करेगा, final hydrogen acceptor, terminal oxidation, proton gradient हो जाएगी एटीपीएज, फिर प्रोटॉन ग्रेडियंट को केमियोस्मोटिक यानी वो भंजन करेगा तो एफ जीरो से टू प्रोटॉन वहां जाएंगे तो एटीपी प्रोडक्शन होगा। तो यहाँ देखिएगा कि वो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन क्या है, ईटीएस ही तो है, ATP formation in inner membrane of mitochondria. तो माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स पॉसिबल नहीं है, साइटोप्लाज्म नहीं है, inner membrane of mitochondria correct है, क्लियर। और हाँ, यहां पर अगर कुछ कहता कि भाई, क्योंकि सारा आपको माइटोकॉन्ड्रिया की बात कर ली, अगर प्रोकेट में मेसोसोम होता भाई, यस, तो आप समझ सकते हैं कि इनर मेम्ब्रेन ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया आपका आंसर हो जाएगा, जो 52 क्वेश्चन है, क्लियर। और आप जानते हैं 232 पेज नंबर पर आपका है। अब देखिएगा नेक्स्ट, वही देखिएगा कि 229 या 28 पे अपन आ जाते हैं glycolysis related. In glycolysis glucose form two molecule of pyruvic acid is called. तो जब वो <laughs> पार्शियल ऑक्सीडेशन है, आप सीधी सी बात जानते हैं भाई, कंप्लीट ऑक्सीडेशन है नहीं, टर्मिनल है नहीं और फोटो ऑक्सीडेशन है नहीं, तो पार्शियल ही है, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 54, which act as finally hydrogen acceptor in ETS. तो ईटीएस में मैंने कहा ना फाइनल इलेक्ट्रॉन भी ऑक्सीजन और बाद में प्रोटॉन को, तो फाइनल एच टू एक्सेप्टर आपका, तो ऑक्सीजन आपका आंसर होगा, क्योंकि ये साइटोक्रोम ए थ्री यहाँ तो इलेक्ट्रॉन कैरियर आपके हैं, यस। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 55, और यहाँ देखिएगा ग्लाइकोलाइसिस पर प्रेजेंट इन, मैंने कहा था इस अर्थ की सभी लिविंग सेल्स में, इवन प्रोकेट बैक्टीरिया से लेकर प्लांट एनिमल सभी लिविंग सेल्स में आपका होता है। तो यहाँ देखिएगा कि प्लांट ओनली वर्ड दे दिया, गलत हो गया, यहाँ ओनली दे दिया, ये भी गलत हो गया। ऑल लिविंग एक्सेप्ट बैक्टीरिया, नहीं भी बैक्टीरियल सेल भी, भी तो अपना स्वतंत्र अस्तित्व है ना, वो भी तो रेस्पायर करती है, ठीक है। तो ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म आंसर 4। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 56, ये अच्छा क्वेश्चन है। और 56 जो आपका क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी पेज नंबर 244, यानी आपको सीधा एक लीफ का दे रखा है। देखिएगा ग्रोथ रेट होती है वहां पर, एक होती है एब्सोल्यूट ग्रोथ रेट, निरपेक्ष वृद्धि दर, उसमें कभी कंपैरिजन नहीं होता है इनिशियल फाइनल से, प्रारंभिक और अंतिम से। आप समझ सकते हो कि absolute growth, growth per unit time, total growth per unit time, तो total growth per unit time आपकी होती है ना, वो आपकी होती है absolute growth rate, total growth per unit time. अब देखिएगा कि पर यूनिट टाइम यानी इकाई समय में जो टोटल ग्रोथ होती है, तो एक डे, एक दिन दे रखा है यहाँ पर। अब एक दिन में 5 सेंटीमीटर स्क्वायर से ये 10 सेंटीमीटर स्क्वायर और ये 50 से 55, तो दोनों में इक्वल हुई 5 5 की, तो ग्रोथ पर यूनिट टाइम तो 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो एजीआर एब्सोल्यूट ग्रोथ रेट दोनों की सेम है। अब यहाँ आप देखिएगा एजीआर 5 5, लेकिन आरजीआर क्या होता है, रिलेटिव ग्रोथ होती है। तो रिलेटिव ग्रोथ क्या होती है बेटा कि इनिशियल साइज क्या था और जो ग्रोथ है उसमें अपन इनिशियल साइज से कंपैरिजन करते हैं, तुलना करते हैं, तो देखिएगा कि ग्रोथ यहाँ पर 5 था, इनिशियल साइज भी क्या था 5 इंटू हंड्रेड, तो ये 100% हो गई क्योंकि जस्ट डबल हो गई ना। और यह इनिशियल आपका क्या था 5, सॉरी ग्रोथ कितना है 5 और इनिशियल कितना था 50, 50 से 55 हुआ ना, इंटू 100, तो आप जानते हैं कि 500 बाई 50, तो यहाँ 10% ही हुआ। तो यहाँ एजीआर तो दोनों में सेम है, लेकिन आरजीआर लीप ए के लिए 100% है, लीप बी के लिए केवल 10% है। रिलेटिव ग्रोथ रेट कि उसमें अपन देखते हैं कि ग्रोथ जो हुई बटा इनिशियल साइज, जो इनिशियल उसकी साइज थी इंटू 100 अपन करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपका है। और ये क्वेश्चन 244 पेज नंबर पर अच्छा आपको इसको दोनों को कंसिडर करना है। यस बेटा, आप समझ गए होंगे। Question 57, sucrose is converted into glucose and fructose. किसकी क्रियाशीलता है सुक्रोज, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में? तो आप समझते हो 229 पेज नंबर पे आपको दे रखा है अच्छे से, है ना, कि भाई इन्वर्टेज एंजाइम होता है प्लांट में, आप जानते हो कि वैसे ग्लूकोज नहीं होता, सुक्रोज फॉर्म में होता है, डाइसेकेराइड, क्लियर, क्योंकि ग्लूकोज केमिकली भी एक्टिव है और ऑस्मोटिक भी, फिर sucrose osmotic active but chemically inactive है, नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। और फिर आप जानते हो स्टार्च तो फाइनली केमिकली और ऑस्मोटिक दोनों इनएक्टिव है, स्टोरेज उसी फॉर्म में होता है, लेकिन वहां आपका सुक्रोज होगा, सीधा एनसीईआरटी का लाइन है, पहले बता चुका हूं। नेक्स्ट देखिएगा question number 58, the respiratory quotient of depend on, श्वसन गुणांक किस पर डिपेंड करता है भाई? क्या एटमॉस्फेयर में कितनी O2 available है, कितनी CO2, से कोई मतलब नहीं है। केमिकल नेचर या nature of respiratory substrate, respiratory substrate कैसा है, उसमें कार्बन के इक्वली ऑक्सीजन है, जैसे C six H twelve O six glucose, तो उसको एक्स्ट्रा ऑक्सीजन नहीं चाहिए, सिक्स ओ टू ही चाहिए, सिक्स सी ओ टू रिलीज होगी, सिक्स सी ओ टू बटा six O two one R Q होगा। बट आप जानते हो ऐसे सबस्ट्रेट जिनमें ऑक्सीजन कम है, जैसे फैटी एसिड में फॉर्मूले में ऑक्सीजन कम होगी, चाहे तुम पाल्मिटिक एसिड की बात करना, चाहे ट्राइपाल्मिटिन की बात करना, तो वहां एक्स्ट्रा ऑक्सीजन रिक्वायर्ड होगी और रिलीज CO2 कम होगी, तो आरक्यू आपका लेस देन 1 होगा और ऑर्गेनिक एसिड में ग्रेटर देन 1 होगा। सब कुछ डिपेंड किस पर करता है, टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट। यानी आपका जो 58 क्वेश्चन है एनसीईआरटी पेज नंबर 237, वहां पर आपको अच्छे से क्लियर कट रेस्पिरेशन में आरक्यू में आपको ये लाइन बता रखी है। नेक्स्ट देखिएगा question number 59, a plant hormone is responsible quickly ripening of fruit. एक पादप हार्मोन जो फल को तुरंत परिपक्वन करता है, इथाइलिन, यानी फ्रूट्स के मैच्योरेशन में, वो सॉरी फ्रूट की राइपनिंग में कौन हेल्प करता है, तो जैसे कच्चे वहां पर जो पके हुए संतरे के बाद कच्चे केले रख दिए गए थे, तो उन्होंने एक वोलेटाइल सबस्टांस रिलीज किया था, वाष्पशील पदार्थ, आप अच्छे से जानते हैं, इथाइलिन आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 60, the end product of oxidative phosphorylation.
ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन यानी ईटीएस, ईटीएस का एंड प्रोडक्ट क्या है, एटीपी और H2। भाई ऑक्सीजन फाइनली हाइड्रोजन एक्सेप्टर है, इलेक्ट्रॉन के बाद हाइड्रोजन को तो H2 तो फॉर्म होता ही होता है, और प्रोटॉन ग्रेडियंट से आपका क्या फॉर्म होता है, एटीपी। ये तो है ना बहुत इंपॉर्टेंट आपका है क्वेश्चन। बाकी तो ये एनएडीएच ये तो ऑक्सीडाइज होता है, ऑक्सीजन आप जानते हो कि यहाँ ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन में ऑक्सीजन बनेगी थोड़ी, ऑक्सीजन तो कंज्यूम होती है रेस्पिरेशन में। यस, तो आप जानते हैं कि आंसर आपका फोर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन कि in which of following process CO2 is not release. भाई CO2 किसमें रिलीज नहीं होती है? आप जानते हैं ग्लाइकोलाइसिस में ना तो O2 लगती है ना CO2। Glycolysis बाद जो पायरुवेट का फैट है उससे है, तो लैक्टिक फर्मेंटेशन में CO2 release नहीं होगी। बाकी आप समझ सकते हैं कि चाहे अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हो या फिर लिंक रिएक्शन, क्रेब्स साइकिल, उन सब में आप जानते हो। तो लिंक रिएक्शन में ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन प्रोसेस है, पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज, वहां तो ऑक्सीडेशन भी होगा, एनएडी से एनएडीएच भी, और आप जानते हैं कि CO2 भी रिलीज होगी। ड्यूरिंग अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होगा ही होगा, एरोबिक रेस्पिरेशन में होगा ही होगा, लैक्टिक फर्मेंटेशन नहीं होगा। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number sixty two, which of the following is form during photo respiration. कौन सा प्रकाश शोषण? भाई प्रकाश शोषण जनरली अपने रेस्पिरेशन की तरह नहीं है। प्रकाश शोषण तो आप जानते हो कि सी थ्री प्लांट में जब इंटेंसिटी ज्यादा हो जाती है और आरयूबीपी से ऑक्सीजन जुड़ जाती है, फास्फोग्लाइकोलेट, ये एक अच्छा आपका आया था, तो फॉस्फोग्लाइकोलेट ओनली वहां बनेगा, एटीपीएस टू नहीं बनेगा। निरर्थक प्रोसेस है ये, आपका फॉर्म ही नहीं होगा। सिट्रिक एसिड नहीं होगा क्योंकि ये तो क्रेब्स साइकिल की बात है, ये हो जाएगा, ये नहीं होंगे। फिर फॉस्फोग्लाइकोलेट यहाँ परफेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आप देखिएगा question sixty three, during one turn of Krebs cycle number of CO two molecule released. ये बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ थोड़ा कंफ्यूज मत हो जाना। एक तो आपको पूछेगा फॉर ग्लूकोज, ग्लूकोज के रेफरेंस में, तो ग्लूकोज के रेफरेंस में पीजीएल के बाद ही ग्लाइकोलाइसिस में सिक्स स्टेप होता है, पीजीएल के बाद आपको सारी प्रोसेस टू टाइम करनी है। जैसे पीजीएल से वन थ्री बाई पीजी, तो टू मॉलिक्यूल है ना पीजीएल के, डीएचएपी कन्वर्ट आ जाए, फिर वापस वन थ्री बाई पीजी, फिर थ्री पीजी, तो one three by PG three PG, एक एसएलपी, तो दो बार में दो एसएलपी, फिर आगे पैप से पायरुवेट बनता, फिर एसएलपी एक तो दो, तभी तो चार एसएलपी और दो एनएडीएच बनते हैं। फिर आप जानते हो कि पायरुवेट का फैट डिपेंड करता है ऑक्सीजन पे, आप लिंक हो तो एक पायरुवेट से एक एस्टल कोएंजाइम, एक लिंक लें ग्लूकोज में दो बार, फिर एक एस्टल कोएंजाइम से एक क्रेब्स साइकिल, एक एस्टल कोएंजाइम से one turn of Krebs cycle, two carbon है, अब दो कार्बन एस्टल कोएंजाइम है, क्रेब्स साइकिल में ऑक्सीडाइज होगा तो टू सीओ टू रिलीज होगी, जितने कार्बन उतनी सीओ टू रिलीज होती है, number of carbon equal to number of CO two. तो आपका आधारी पदार्थ क्या है, बेसिक सबस्ट्रेट है एस्टल कोएंजाइम एक क्रेब्स साइकिल में, तो थ्री एनएडीएच, एक एफएडीएच और वन डायरेक्ट एटीपी और टू सीओ टू। बट ग्लूकोज के रेफरेंस में आ जाए तो टू टर्न होंगे, तो six NADH, two FADH, two CO two और two CO two, four CO two और टू डायरेक्ट एटीपी, तभी तो आपका ट्वेंटी फोर आएगा, यहाँ ट्वेल्व एटीपी आएगा। तो देखिएगा यहाँ कितनी सीओ टू, तो आप ओनली टू सीओ टू, समझ रहे हो? एक में दो बार में कितनी, फोर सी ओ टू, और एक लिंक में एक सी ओ टू, तो दो बार में कितनी, दो सी ओ टू, ग्लाइकोलाइसिस फ्री है, तो टू और फोर कितने हो गए, सिक्स सी ओ टू तो रिलीज कर लेना आप। अगर आपको लिंक रिएक्शन का सिंगल पूछे तो वन सी ओ टू, ग्लूकोज रेफरेंस में दो सी ओ टू, क्रेब्स सिंगल पूछे दो सी ओ टू, ग्लूकोज के रेफरेंस में फोर सी ओ टू। यस भाई हंड्रेड परसेंट है कि नहीं है, इन चीजों पर आपको ध्यान देना है। और कैलकुलेशन फिजियोलॉजी में क्या होता है, क्या आया क्या फॉर्म हुआ, केमिकल कैलकुलेशन को बहुत इक्वली माइंड के अंदर कंसेप्ट के साथ आपको ध्यान रखना होता है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number sixty four, a connecting link between TC cycle and nitrogen metabolism. मैंने कहा था कि क्रेब्स साइकिल टीसी साइकिल के जो इंटरमीडिएट्स हैं, जैसे कि अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड है, आप समझ सकते हो कि सक्सिनाइल कोएंजाइम है, और भी पेपर्स में आपको बहुत अच्छे क्वेश्चन दूंगा कि जैसे सक्सिनाइल कोएंजाइम क्लोरोफिल के सिंथेसिस में, अल्फा कीटोग्लूटेरिक जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण आपका ऑर्गेनिक एसिड यानी अल्फा कीटोग्लूटेरिक फाइव कार्बन जो एमिनो एसिड सिंथेसिस में यूज होगा, क्योंकि अमोनियम आयन से डायरेक्टली लिंक करता है, टीसी साइकिल से जाता है अल्फा कीटोग्लूटेरिक और रिडक्टिव एमिनेशन, अपचयित एमिनीकरण, तो amino acid glutamic first amino acid आपका फॉर्म हुआ था। यस, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहां पर आप देखिएगा कि अल्फा कीटोग्लूटेरिक आ जाएगा। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा question number sixty five, coconut water contain, तो नारियल पानी है, मक्का के स्टी है, जिएटिन है, तो ये सब आपका क्या है, साइटोकाइनिन, सीधा आपको वहां पर लाइन दे रखी है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number sixty six, pyruvic acid the key product of glycolysis have many metabolic fat under aerobic condition finally form. Pyruvic अम्ल ग्लाइकोलाइसिस का मुख्य उत्पाद है जिसके बहुत से उपापचयी परिणाम है, वायु परिस्थितियों में क्या बनाएगा भाई। देखो मैंने कहा था ना पायरुविक एक महत्वपूर्ण केंद्रीय रसायन है, उसका फैट डिपेंड करता है सेलुलर नीड, कोशिका की आवश्यकता पर। एनसीईआरटी लिख रखा है दो सौ उनतीस तीस पेज पे, और आप समझ सकते हैं कि if O two available then link और क्रेब, तो finally C O two S two हो जाएगा और ईटीएस होकर आपका एटीपी प्रोडक्शन हो जाता है ना, S two final ATP S two. और आप समझ सकते हैं कि अगर अल्कोहलिक फर्मेंटेशन हुआ और आपका क्या भी लैक्टिक, लेकिन यहां पर आपको दिया है कि, अ, वायवीय परिस्थिति अगर O2 available है तो लिंक और क्रेब, तो फाइनली आप जानते हैं कि सी ओ टू और एस टू। बाकी ये तो लैक्टिक फर्मेंटेशन में ये पॉसिबल ही नहीं है, एथेनॉल आपका अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में। यस, अब आप नेक्स्ट देखिएगा कि भाई question number sixty seven, the total gain of ATP in glycolysis. कि देखिए बेटा कि ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है, सिक्स स्टेप जो पीजीएल वाली है वहां पर एक एनएडीएच, तो दो बार में दो एनएडीएच, तो दो एनएडीएच से टू इंटू थ्री यानी सिक्स एटीपी हो गया आपका, और टू इंटू टू यानी फोर एसएलपी। भाई एक तो सेवन स्टेप में जब one three by PG three PGA में, और फिर पैप पायरुवेट में होता है, बट टू टाइम रिएक्शन चलती है तो two into ten four S L P, तो टोटल कितना हो गया सिक्स, इनिशियल टू कंज्यूम हो गया, यूटिलाइजेशन हो गया इन्वेस्टमेंट फेज में, तो total gain, total production ten but total gain eight, क्योंकि टू इनिशियली आपका कंज्यूम हो गया, और डायरेक्ट गेन आपका होता है फोर एसएलपी के थ्रू वहीं पे मिल जाए डायरेक्ट गेन, प्रत्यक्ष लाभ, तो डायरेक्ट नेट गेन कितना होगा, प्रत्यक्ष शुद्ध लाभ दो एटीपी का। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताते रहते हैं और आप समझ सकते हैं कि ये सारी बात होगी। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 68, glycolysis is, glycolysis क्या है? ग्लाइकोलाइसिस आप जानते हो ग्लूकोज का पार्शियल ऑक्सीडेशन है, टेन एंजाइमेटिक रिएक्शन होती है, O2 use ही नहीं होती, CO2 release भी नहीं होती है, और पायरुविक एसिड आपका फॉर्म होता है। तो पायरुवेट में partial oxidation of glucose in pyruvate, correct है, ये सारे बता चुका हूं मैं आपको। Question number 69, in which one of the following process CO2 not release, कौन सी प्रक्रिया जिसमें CO2 मुक्त नहीं होती है? भाई एक तो ग्लाइकोलाइसिस में ना O2 लगती है ना CO2 निकलती है। उसके बाद जब पायरुवेट बन जाता है तो पायरुवेट बनने के बाद अगर अल्कोहलिक फर्मेंटेशन तो भी CO2 release होगी, और अगर एरोबिक है तो, तो होगी होगी बट लैक्टिक में नहीं होगी। तो यहाँ देखिएगा कि एरोबिक रेस्पिरेशन इन प्लांट होगी, एरोबिक रेस्पिरेशन इन एनिमल जंतुओं में वायु श्वसन होगी, एनारोबिक रेस्पिरेशन ईस्ट, ईस्ट में तो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन होता है ना, अल्कोहलिक किण्वन होता है, तो आप जानते हैं कि होगी। एनारोबिक रेस्पिरेशन एनिमल, हाँ एनिमल में अपनी बॉडी के अंदर अगर सफिशिएंट ऑक्सीजन नहीं रहे तो फिर अपनी muscle cells lactic fermentation, lactic acid form कर देती है ना, क्रैम्प आने लग जाते हैं, तो मांसपेशी में जकड़न होती है, तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा फोर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number seventy, the cofactor required for the activity of pyruvate dehydrogenase, निम्न में से कौन सा पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज सक्रियण के लिए सहकारक है? सेवरल कोफैक्टर होते हैं, लेकिन मैग्नीशियम वहां पर बहुत इंपॉर्टेंट है, टीपीपी, थियामिन पायरोफॉस्फेट, और भी अपन जो अपन पढ़ते हैं ना पायरुवेट डिहाइड्रोजन कॉम्प्लेक्स के जो कोफैक्टर कोएंजाइम या जो भी आपके हैं, तो वहां एनसीईआरटी ने सीधा आपको दे रखा है, आंसर आपका ही हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 71, in relation to one glucose molecule in Krebs cycle what NADH and FADH ratio become produced. तो तो चाहे आपका दो टर्न पूछे एक टर्न पूछे, भाई एक टर्न में तो एसिटाइल कोएंजाइम जब आपका ऑक्सीडाइज होगा तो आप जानते हैं कि थ्री एनएडीएच, तो थ्री एनएडीएच टू और वन एफएडीएच टू, लेकिन आपने ग्लूकोज के रेफरेंस में टू टाइम चलेगा तो भी सिक्स एनएडीएच टू बनेगा, सिक्स एनएडीएच टू, कि वन टर्न में थ्री एनएडीएच और one FADH, four time oxidation होता है, टू टर्न में सिक्स एनएडीएच टू एफएडीएच, तो भी रेशियो तो आपका क्या आना है थ्री रेशियो वन। क्लियर है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा बेटा question number 72, match the following and choose the correct option from this given below. निम्नलिखित का मिलान कीजिए, विकल्पों का आपको सही चुनाव करना बेटा, बहुत अच्छे से ध्यान देना है। मोलिकुलर ऑक्सीजन हाइड्रोजन एक्सेप्टर है ही, अंतिम हाइड्रोजन एक्सेप्टर ही है। Electron acceptor cytochrome C, पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज, तो आप जानते हो pyruvate dehydrogenase link reaction acetyl coenzyme करता ही है, और डी सॉरी पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज, और उसके बाद में आपका दे रखा है डीकार्बोक्सिलेशन, डीकार्बोक्सिलीकरण, ठीक है। हाँ, तो आप जानते हो कि अल्फा कीटोग्लूटेरिक बनता तो भी आपका डीकार्बोक्सिलेशन होता है। तो जो आपका क्वेश्चन है 72, उसमें आप देखिएगा बेटा कि आंसर आपका होगा फर्स्ट, यानी यहां पर देखिएगा ए सेकंड, बी थर्ड कर दिया, सी फोर, सी को यहां पर जनरली फोर से, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज एसिटाइल कोएंजाइम ही बनता है, तो यहां पर आपका आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 73, the oxidative decarboxylation of pyruvate occur in, pyruvate का ऑक्सीकारी विकार्बोक्सिलीकरण, भाई या तो क्रैब में एक जगह होता है, या फिर आप जानते हो कि लिंक रिएक्शन होती है ना, तो लिंक रिएक्शन में पायरुवेट जाता है तो pyruvate convert acetyl coenzyme 3 carbon 2 carbon में 1 CO2 और 1 NADH और ग्लूकोज के रेफरेंस में दो बार, तो वो होता कहाँ है, चाहे वो क्रैब हो चाहे लिंक हो, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स, जो 73 आपका क्वेश्चन है, क्लियर। फिर आप देखिएगा 74 क्वेश्चन, तो 74 क्वेश्चन की बात करूं मैं तो in Krebs cycle GTP is formed by, Krebs चक्र में जीटीपी का निर्माण, भाई एक क्रेब्स साइकिल में हम बार बार बता रहे हैं कि एक एसिटाइल कोएंजाइम से 3 NADH 1 FADH और 1 डायरेक्ट एटीपी जीटीपी, जो आपका सक्सिनल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड, तो वहां पर फ्यूमेरिक आपको बनता है, वहां पर आप जानते हैं कि डायरेक्ट एटीपी फॉर्म हो रही है, तो वो है एसएलपी, सबस्ट्रेट लेवल फास्फोरिलेशन, यानी direct ATP mean substrate ही फॉस्फेट ग्रुप एडीपी को प्रोवाइड कर दे, तो एसएलपी मैंने आपको बताया था। बाकी ऑक्सीडेटिव तो ईटीएस के दौरान होती है, नॉन साइक्लिक या साइक्लिक या फोटोसिंथेसिस में जब आप सोलर रेडिएशन ट्रैप होकर फिर आपका जो प्रोटॉन ग्रेडियंट फॉर्म होता है उससे आपकी होती है, तो आपका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 75, aerobic respiration is, वायवीय श्वसन क्या है, ये अपने आप में बहुत यूनिक क्वेश्चन है। देखिएगा generally aerobic respiration, respiration respiration एक डाउन हिल प्रोसेस है, क्योंकि रेस्पिरेशन के अंदर जो ऑक्सीजन इंक्लूड होता है, सम्मिलित होता है, वो एक प्रबल इलेक्ट्रॉन ग्राही है, एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है। तो आप समझ सकते हैं कि अंतिम ऑक्सीजन, अंतिम इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन पर फिर फाइनल हाइड्रोजन एक्सेप्टर होती है, टर्मिनल ऑक्सीडेशन। और आप ध्यान दीजिएगा इसमें कि यहाँ भोज्य पदार्थ का ऑक्सीकरण हो रहा है, तो जो भी रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट है, श्वसनी क्रियाधार, उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। पहले पार्शियल ऑक्सीडेशन से ग्लूकोज पायरुविक में, फिर पायरुविक का वन मॉलिक्यूलर एसिटाइल कोएंजाइम, फिर कंप्लीट आपका सी ओ टू एच टू में, तो वहां बाहर से अदर केमिकल देखना ऑक्सीजन इंक्लूड हो रहा है। जबकि एनारोबिक में आप जानते हैं कि अगर कोई भी सबस्ट्रेट का ऑक्सीडेशन होगा तो एनएडी को हाइड्रोजन देगा, जैसे कि पीजीएल, तो एनएडीएच फॉर्म होता है। तो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में पीजीएल डोनर है, एनएडी ने एक बार इश्यू कर लिया, फिर एनएडीएच वापस किसको दे देगा, C H three C H O acetaldehyde को, ताकि उससे एथेनॉल बने। तो वहां पर उसी का सबस्ट्रेट वापस गेन कर लेता है, क्लियर, वहीं का कोई ना कोई क्रियाधार वापस गेन कर लेता है। लेकिन एरोबिक में बाहर से केमिकल आ रहा है ऑक्सीजन, तो इंटरमोलिकुलर प्रोसेस होगी, इंटरमोलिकुलर प्रोसेस। जबकि जो एनारोबिक है वो आपको इंट्रामोलिकुलर हो गया, जैसे कि फर्मेंटेशन के अंदर वहीं के कोई ना कोई सबस्ट्रेट या क्रियाधार वापस उसको गेन कर लेते हैं। जैसे अल्कोहलिक फर्मेंटेशन में अभी आगे क्वेश्चन आएगा कि हाइड्रोजन डोनर पीजीएल होता है सिक्स स्टेप में, वहां एक बार के लिए एनएडी ले लेता है, एनएडीएच, लेकिन एनएडी तो वापस ऑक्सीडाइज हो जाता है ना, तो फाइनली लेने वाला कौन होता है, फाइनली एक्सेप्टर आपका C H three C H O acetaldehyde होता है। यस, तो आप समझ सकते हैं कि भाई ये आपका एक इंटरमोलिकुलर प्रोसेस है, सेकंड आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा कि question 76, during cellular breakdown of one molecule glucose how many NADH are produced in mitochondria. एक अणु ग्लूकोज के विखंडन के दौरान माइटोकॉन्ड्रिया में कितने एनएडीएच? ये अच्छा क्वेश्चन भाई, अब ये आपको लिंक कर दिया, एक ग्लूकोज और वो भी माइटोकॉन्ड्रिया में दे दिया। तो देखो ग्लूकोज का पार्शियल ऑक्सीडेशन ग्लाइकोलाइसिस, तो ग्लाइकोलाइसिस तो आपका साइटोप्लाज्म में हुआ, और glycolysis free from use of O2 and release of CO2, और ग्लाइकोलाइसिस पार्शियल ऑक्सीडेशन, ठीक है। बट सिक्स स्टेप में पीजीएल, पीजीएल से जब वन थ्री बाई पीजीए फॉर्म हुआ, आप जानते हैं bi phosphoglyceric acid PGA form हुआ, तो यहाँ एनएडी से एनएडीएच यानी पार्शियल ऑक्सीडेशन हुआ सिक्स में, तो टू टाइम चला तो टू एनएडीएच। बाकी जैसे ही ये pyruvic acid, pyruvic acid enter करता है माइटोकॉन्ड्रिया में, तो लिंक रिएक्शन में थ्री कार्बन का एक मॉलिक्यूल है पायरुविक एसिड, क्लियर। फिर आप जानते हो कि टू कार्बन का एक मॉलिक्यूल जो एसिटाइल कोएंजाइम में चेंज होता है, तो यहां पर CO2 भी रिलीज होती है और ऑक्सीडेशन भी होता है, एनएडी से एनएडीएच बनता है पायरुवेट डिहाइड्रोजनेज, बट ग्लूकोज के रेफरेंस में दो बार, तो लिंक रिएक्शन में आपके टू एनएडीएच हो गए। अब यहाँ ग्लूकोज लिंक रिएक्शन भी होगी, फिर आपका क्रेब्स साइकिल भी, फिर एसिटाइल कोएंजाइम से क्रेब्स साइकिल चला, तो फोर टाइम ऑक्सीडेशन, थ्री एनएडीएच और एक एफएडीएच। लेकिन आपने कहा था ना एक एसिटाइल कोएंजाइम थ्री एनएडीएच एक एफएडीएच, अगर ग्लूकोज के रेफरेंस में two time Krebs turn two time, तो three three six NADH two FADH। अब ग्लूकोज के रेफरेंस में क्रेब क्रेब में सिक्स एनएडीएच बन गए और एक लिंक में एक और टू टाइम रन करेगी तो टू, तो सिक्स और टू कितने हो गए एट। अब यहाँ कई बार अपन क्या कर देंगे सिक्स आंसर गलत हो जाएगा, क्योंकि आपसे ग्लूकोज का रेफरेंस दिया और माइटोकॉन्ड्रिया में ग्लूकोज को रेफरेंस देके दिया है, तो लिंक और क्रेब की कंप्लीट रिएक्शन आपको दे रखी है ना, जैसे पायरुविक प्लस फोर एनएडी और फिर वन एफएडी, फिर आपको बना रखा फोर एनएडीएच, तो फिर उसके रेफरेंस में वो दो बार चलेगी तो एट एनएडीएच टू एफएडीएच हो जाएंगे, क्योंकि टोटल रेस्पिरेशन में टेन एनएडीएच बनते हैं, तो टेन एनएडीएच टू बनते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि टू एनएडीएच ग्लाइकोलाइसिस, बाकी आपके एट आपके वन लिंक में वन, टू टाइम टर्न करेगी टू एनएडीएच और वन क्रेब में थ्री, टू टाइम टर्न करेगा सिक्स, तो सिक्स टू एट और टू टेन, टेन थ्री 30 ATP, 2 FADH, 1 Krebs में 1, 2 में 2, तो 2 इंटू 2 4, 30, 30 और 4, 34 ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन के through. Then 6 direct, 4 in glycolysis और 1 क्रेब में 1 डायरेक्ट एसएलपी, तो 2 एसएलपी, तो 6 एसएलपी, तो 34 और 6 40 माइनस 2 38। यस, और शटल सिस्टम होता आ जाइए बेटा, बहुत इंटरेस्टिंग आपको समझाएंगे मजे से। आप समझ रहे हैं कि आपका क्वेश्चन यहाँ का आंसर थर्ड हो जाएगा यहाँ पर 8, क्योंकि यहाँ लिंक और क्रेब को इंक्लूड करते हुए आपको क्वेश्चन पूछा, अच्छा क्वेश्चन है। और देखिएगा कि question number 77, the individual amino acid enter the respiratory pathway, एकल एमिनो अम्ल श्वसन में किस पाथवे से करेगा? तो जो आपका क्वेश्चन 77 है, ये एनसीईआरटी के अंदर जो आपका एम्फीबोलिक पद दे रखा है, सीधा आंसर लिख रखा है एज पायरुवेट और एसिटाइल कोएंजाइम, या तो या some stage within Krebs cycle, या तो क्रेब्स साइकिल किसी ना किसी स्टेज में, जैसे अल्फा कीटोग्लूटेरिक या जो भी है, some stage within Krebs cycle answer सही है। एज पायरुवेट और एसिटाइल कोएंजाइम ये भी करेक्ट है, बट पीजीएल से नहीं कर सकता, तो बोथ फर्स्ट एंड सेकंड आपका आंसर हो जाएगा। 77 के अंदर आपका आंसर 4 हो जाएगा, क्लियर। और आप देख सकते हैं कि 78 नेक्स्ट अपन देखते हैं, तो 78 question, in the mitochondrial electron transport system the term complex fifth refer. Mitochondrial electron स्थानांतरण के दौरान कॉम्प्लेक्स फिफ्थ किसके लिए उपयोग होता है? बीसी वन कॉम्प्लेक्स, भाई ये तो आपका कॉम्प्लेक्स थर्ड है, कॉम्प्लेक्स 4 साइटोक्रोम जो ऑक्सीडेज ए वन ए थ्री और आपका है। बट आपको जानते हो कि, अ, कॉम्प्लेक्स फिफ्थ आपका एटीपीएच, एटीपी एफ जीरो एफ वन, तो आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 79, FADH oxidise by, तो आप जानते हो एफएडीएच तो कॉम्प्लेक्स सेकंड पे आपको ईटीएस में बता रखा है, सीधी बात है, क्लियर। फिर आप देखिएगा कि question, uh, 80, how many proton responsible to develop proton gradient for synthesis of 1 ATP molecule. भाई कितने प्रोटॉन की रिक्वायरमेंट होती? भाई आप जानते हैं कि 2 प्रोटॉन, आंसर सीधा कंसेप्ट देगा 2 प्रोटॉन एफ जीरो एफ वन से proton channel F zero facilitate करेगा, तो एफ वन पे जब चार्ज हाई टू लो जा रहा था एनर्जी, और वो आप जानते हैं कि कॉन्फ़िगरेशन एफ वन का कॉन्फ़िगरेशन चेंज करते हैं ADP plus IP, then ATP formation आपका होगा, तो वहां आपको सीधा रखा है 2 हाइड्रोजन आयन, क्लियर। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन 81 कि रेस्पिरेटरी क्यूटॉन डिफाइंड एज, श्वसनी गुणांक क्या होता है अभी कि रेस्पिरेशन में जो रिलीज CO2 है, अमाउंट ऑफ इवोल्ड CO2 बटा कंज्यूम O2, कि उपभोगित O2 को तो नीचे लेना आपको, जितनी आपकी रिलीज CO2 है बटा उपभोगित O2, तो आपका आरक्यू कितना होता है, जैसे कि ग्लूकोज के अंदर 6 CO2 बटा 6 O2 तो एक आ जाएगा, बाकी अगर कंपेरेटिवली CO2 कम और O2 ज्यादा हो जाएगा तो लेस देन 1 या फिर ग्रेटर देन 1। तो आप देखते हैं कि यहाँ पर सीधा वॉल्यूम ऑफ CO2 evolved और वॉल्यूम ऑफ O2 consumed, बाकी आपका पॉसिबल नहीं है। सीधा वहां पर आपको आंसर दे रखा है question 82, the rate of growth in highest in, भाई जो फेजेस दे रखे होते हैं सिग्मोइड ग्रोथ कर्व होता है ज्योमेट्रिक में सिग्मोइड, तो उसमें लैग लॉग, तो जो एक्सपोनेंशियल होता है लॉग होता है, तो लॉग में मैक्सिमम आपकी ग्रोथ होती है, सीधी सी बात है।
पॉजिटिव एक्सेलरेशन, धनात्मक त्वरण होता है। क्लियर। आप देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन 83 क्या है कि भी which of the following is gaseous hormone. सबसे सिंपल कि वोलेटाइल हार्मोन, वाष्पशील गैसेस एक ही हार्मोन है, इथाइलिन। यस, तो आप समझ सकते हैं कि इथाइलिन आपका हार्मोन है। तो देखिए मेरे प्यारे बच्चों, मस्त मजा आपको आ रहा है, आप कंसेप्ट को सीख रहे हैं और आप कंटिन्यू रहिए। हमारा जो सेट बी पेपर वो भी बहुत Best पेपर है, सेट बी का भी, वो भी आप सोल्व कर सकते हैं और भी आपको यूनिक कंसेप्ट उपलब्ध करवा देंगे। मैं कहता हूं कि बहुत तरीके से आप एनसीईआरटी को रीड करते जाएं और आप समझते जाएं तो कुछ भी, और कोई भी समस्या हो तो मेरे जो मोबाइल नंबर है nine four six one three five seven nine four six, आप कुछ भी पूछ सकते हैं और कोई टॉपिक समझ सकते हैं। अब आपकी हेल्प के लिए, आपके पेरेंट्स के सपनों को पूरा करने के लिए और आप खुद की एक मंजिल पे पहुंचेंगे, हमारा थोड़ा सा सहयोग हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। आप देखिएगा कि गैसियस हार्मोन आपका इथाइलिन आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question 84, an intermediate of Krebs cycle which responsible synthesis of chlorophyll and phytochrome. तो मैंने आपको बता दिया कि क्रेब्स साइकिल में कई सारे इंटरमीडिएट होते हैं अल्फा कीटोग्लूटेरिक एमिनो एसिड के लिए, ऐसे आपका होता है एसिटाइल कोएंजाइम जिब्रेलिन फ्लेवोनोइड्स के लिए। आप समझ सकते हो कि सक्सिनाइल कोएंजाइम है तो ग्लाइसिन, या जैसे अपन कहें कि सक्सिनाइल कोएंजाइम ए और प्लस ग्लाइसिन, तो आपका बनता है प्रोटोक्लोरोफिल। ये आधे क्लोरोफिल, अभी तक क्लोरोफिल नहीं बना है। फिर आप जानते हो कि लाइट की प्रेजेंस रहती है, लाइट है, आयरन है, मैग्नीज है, तब आपका क्लोरोफिल का सिंथेसिस होता है। तो क्लोरोफिल के सिंथेसिस में लाइट भी इसेंशियल है, लाइट अगर इनसफिशिएंट होती है इटियोलेशन पांडुरिता हो जाती है। और आप समझ सकते हैं कि सक्सिनाइल कोएंजाइम है वहां पर हेल्प करता है, सीधी बात है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 85, which is the site for precipitation of light and dark relative duration. कौन सा पादप भाग प्रकाश अंधकार काल की आपेक्षिक अवधि का स्थल है, ग्राह्य स्थल है। तो आपका जो लीव्स होती है ना, मैच्योर लीफ, मैंने आपको बता दिया शुरू में कि मैच्योर लीफ जब न्यूनतम कायिक वृद्धि एक मतलब मिनिमम रिक्वायर्ड वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाती है, mature leaf phytochrome red far red का optimum level, sunlight perceived then florigen, फिर आपका शूट टिप पर हो जाता है। तो आप समझ सकते हैं आंसर हो चुका है। नेक्स्ट आप देखिएगा question 86, which of the following is used to speed up the malting process. सीधा आपको दे रखा है कि माल्टिंग के लिए जी ए थ्री सीड जर्मिनेशन में भी, और आप जानते हो जैसे बार्ले होता है, जो होता है मेज का एंडोस्पर्म होता है, तो वहां जी ए थ्री जो डाइजेस्टिव एंजाइम या कुछ अल्फा एमाइलेज एक्टिविटी को इंक्रीज कर देता है, और अल्फा एमाइलेज एक्टिविटी जो जो, जो का भ्रूणपोष होता है बार्ले सीड में, उनके लिए आपकी होता है नहीं, तो माल्टिंग प्रोसेस को जो बियरी इंडस्ट्री होती है, वाइन इंडस्ट्री होती है, तो वहां पर कौन करता है, जी ए थ्री। सीधा एनसीईआरटी के अंदर आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा 87, the hormone antagonist to AB.
एबीए के विपरीत आपका जिब्रेलिन है या जिब्रेलिन का आपका विपरीत कौन है? एबी एंटी जिब्रेलिक। यस, तो ये आपका हो गया क्लियर। तो जीए के लिए आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा कि question number 88, which of the following hormone is a stress hormone, plant stress hormone कौन सा इनमें से? तो यहाँ प्लांट स्ट्रेस हार्मोन है एबीए। तो ABA is the plant stress hormone, क्योंकि एबीए जितने भी तनावपूर्ण परिस्थितियां होती है, जैसे जल तनाव आ जाए, वाटर स्ट्रेस आ जाए, तो स्टोमेटा के क्लोज के लिए, क्योंकि लेविट की परिकल्पना, लेविट की जो हाइपोथेसिस है ना, पोटेशियम आयन का अंदर और हाइड्रोजन आयन बाहर, स्टोमेटा की ओपनिंग में हेल्प करता है। बाकी स्टोमेटा क्लोज में एबीए थ्योरी सर्वमान्य है, मोस्ट एक्सेप्टेड है। यस, और एबी आप जानते हो और भी अनफेवरेबल कंडीशन में प्रोटेक्ट करता है, तो एबी यहाँ पर आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 89, match the column first with column second, select the correct. सही मिलान को आपको चयन करना है, है कि नहीं है? तो देखिएगा कि जो 89 क्वेश्चन है आपको यहाँ पर सही विकल्प को ढूंढना है। तो इजी वे में है कि भाई indole acetic acid, indole compound है, indole 3 acetic acid, kinetin, adenine purine है, एबीए कैरोटेनॉइड का डेरिवेटिव है, जिब्रेलिन टर्पिन्स है, टर्पिन का व्युत्पन्न है जो प्रीकर्सर है। तो यहाँ सारे अपने आप में मैच हैं। ये केमिकल नेचर आप देख सकते हो, जो हार्मोन के लिए वहां पर केमिकल नेचर एनसीईआरटी ने दे रखी है। यस, और मैं आपको अच्छे से बता दूं कि जो क्वेश्चन 89 है वो पीजीआर जहां आपको स्टार्ट कर रखे वहां पर दे रखा है। तो इसमें सीधा देखो ए फर्स्ट बी सी तीसरा पहला ऑप्शन ही आपका डायरेक्ट आपका मैच खा रहा है, है ना। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और अब देखिएगा कि next question, in alcoholic fermentation hydrogen donor acceptor respectively. तो देखो कि ग्लाइकोलाइसिस से 10 एंजाइमेटिक से पायरुविक एसिड बन जाता है। इसका फैट फ्यूचर डिपेंड करता है सेलुलर नीड, कोशिका की आवश्यकता, कितनी एनर्जी और O2 की अवेलेबिलिटी यानी ऑक्सीजन की उपलब्धता। अगर ऑक्सीजन अवेलेबल है तो एरोबिक, वरना नहीं है तो लैक्टिक या अल्कोहलिक। अगर अल्कोहलिक है तो दो रिएक्शन आगे होगी, पहले पायरुविक एसिड एस्टिल्डिहाइड में कन्वर्ट होगा, पायरुवेट डिकार्बोक्सिलेज, तो वहां CO2 release होगी एस्टिल्डिहाइड। तो आप जानते हैं कि इस दौरान जो ग्लाइकोलाइसिस के अंदर NADH3 बने तो वो फिर NADH आपका कंज्यूम हो जाता है। सिक्स स्टेप में जो बना वो कंज्यूम हो जाता है। तो वहां देखिएगा कि सिक्स स्टेप में फाइनली हाइड्रोजन डोनर कौन है, PGL, इसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो यहाँ NAD से NADH बन जाता है, वहां पर NADH plus H2, H plus NADH2 बन जाता है। फिर देखिएगा कि ये, ये वहां यूज हो रहा है और वापस NAD में कन्वर्ट हो रहा है, तो एस्टिल्डिहाइड लेकर एथेनॉल में कन्वर्ट हो रहा है, एस्टिल्डिहाइड लेकर किसमें, एथेनॉल में। तो यहाँ PGL तो डोनर हो जाता है और CH3CHO क्या हो जाता है, ग्राही हो जाता है। अपन क्या NAD को सोच लेते हैं भाई, अरे भाई जैसे मैंने आपको हंड्रेड रुपीज दिए, मैंने कहा उस गरीब आदमी को दे के आ जाना, तो फाइनल डोनर तो मैं होना, लेने वाला गरीब, आपको तो मैंने दिए, आपको खुद ही तो आपको मैंने दिए, एक बार के लिए आपका रिडक्शन हो गया, फिर आप उसको वापस दे दोगे आपका ऑक्सीडेशन हो जाएगा, आपका जैसे थे वैसे हो गया आप तो, लेकिन मैं देने वाला हूँ फाइनल, मेरा सौ रुपया कम हो गए, और लेने वाला जिसको फाइनल दिए अपन ने। तो आप समझ सकते हो कि ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है और यहाँ पर आपको क्वेश्चन को अच्छे से समझना है और तभी तो आपको एल्कोहलिक और लैक्टिक फर्मेंटेशन डायग्राम दे रखा है और कुछ पेपर्स में आपको मैं और भी क्वेश्चन उपलब्ध कराऊंगा। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा 91, सेलेक्ट करेक्टली मैच्ड, सही मिलान को आपको चुनना है बेटा। तो देखिएगा कि सही मिलान आप समझ सकते हैं कि ऑक्सिन एफ डब्ल्यू एन सही है, जिब्रेलिन को कुरोसावा ने जापानी साइंटिस्ट ने खोजा, काइनेटिन मिलर ने, इथाइलिन कॉसिन, ये भी वैसे के वैसे ही सही है, सारे के सारे ऑप्शन सही मिलान आपके। और ये आपके जो फाउंडर डिस्कवरी वहां पर आपको दे रखा है 92 देखिएगा, spraying sugar cane crop with gibberellin increase length of stem. आप जानते हो इंटरनोडल एलोंगेशन को बढ़ाता है जिब्रेलिन, तो गन्ने के अंदर तो और कुछ चाहिए नहीं, इंटरनोडल एलोंगेशन, इंटरनोड अगर बढ़ गई तो शुगर का कंटेंट बढ़ जाएगा, तो वहां सीधा आपको आंसर दे रखा है 20 टन पर एकड़ उत्पादन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सीधा क्वेश्चन है भाई। नेक्स्ट आप देखिएगा 93, apical dominance caused by the production of, ये अच्छा क्वेश्चन भाई, जो एपिकल डोमिनेंस होती है तो growth of apical bud, growth हो रही है और उसकी बहुत अच्छी ग्रोथ होने से इनिबिट होती है लेटरल, तो वहां ऑक्सिन ही तो होता है, ये सब कुछ कौन कराता है, ऑक्सिन। तो जिब्रेलिन लेटरल बड नहीं, साइटोकाइनिन स्टेम टिप नहीं, auxin in the stem tip, क्योंकि एपिकल डोमिनेंस को प्रमोट कौन करता है, ऑक्सिन करता है। ये एनसीईआरटी की परफेक्ट लाइन है, 93 जो आपका क्वेश्चन है और 248 पेज नंबर पे आपका है। ये बहुत ही अच्छा यूनिक क्वेश्चन है जिसमें आपका सारा क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 94, what is the wrong about decapitation. Decapitation जो आप जानते हो ऊपर उठा दोगे आप शीर्ष को, तो रिमूवल शूट टिप करेक्ट है, हेल्पफुल फॉर लेटरल ग्रोथ ये भी करेक्ट है, वाइडली अप्लाइड टी प्लांटेशन में जो हेज फॉर्मेशन होता है, बढ़िया दे दिया कि नॉट यूजफुल, ये तो होगा, तो ये आपके लिए गलत हो गया। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 95। तो देखिए स्टूडेंट्स अपन लास्ट पेज में आ चुके हैं। तो which PGR is helpful for controlling xylem differentiation. Xylem differentiation में ऑक्सीजन की हेल्प होती है भाई, सीधा आपको पहले बता चुके हैं। नेक्स्ट आप देखिएगा question 96, select wrong statement about gibberellin. Gibberellin के बारे में गलत कथन को आपको छांटना है। सभी जिब्रेलिन यानी ऑल जीआर एसिडिक, हाँ सारे एसिडिक होते हैं, G A one, G A two, G A three, hundred तक जो या तो फंजाई या जो भी आपका है। प्रमोट बोल्टिंग, बोल्टिंग करते हैं कैबेज के अंदर, रोजेटी को खत्म करके इंटरनोडल एलोंगेशन, पहले आ गया question. They also delay senescence, है ना, सेनेशन को डिले करते ही हैं। It delay seed formation, seed formation को डिले थोड़ी ही करेंगी। तो आप समझ सकते हैं कि जो 95 आपका क्वेश्चन है, 96 आपका क्वेश्चन है, तो आंसर आप समझ सकते हैं कि उसका 4 हो गया। यस, तो देखिएगा 4 आंसर आपका यहाँ पर हो गया, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा Question 97, natural cytokinin synthesize. देखो सबसे ज्यादा रैपिड सेल डिवीजन जहां होते हैं तिरुकोशिका विभाजन यानी रैम पे सबसे ज्यादा, बट आप जानते हो रैम के साथ साथ अगर शूट बड और यंग फ्रूट हो, सीधा आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है जो 97 क्वेश्चन है, 249 पेज नंबर पे सीधा एनसीईआरटी के अंदर आपको पूरा दे रखा है और आंसर, अ, थर्ड आपका हो जाएगा। यस, नेक्स्ट आप देखिएगा question 98, which of the following hormone have triple response. हाँ तो ये क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा समझाना था ट्रिपल रेस्पॉन्स का। और देखिए स्टूडेंट को जल्दबाजी में कोई, अ, ऐसे गलती हो गई तो आप खुद देख लेना, बाकी गलती हो नहीं सकती। ट्रिपल रेस्पॉन्स क्या होता है, देखिएगा इथाइलिन होता है ना, इथाइलिन वो क्या करता है कि डाइकोट सीडलिंग में, डाइकोट नवोद्भिद, जब हम डाइकोट सीड को सोइंग कराते हैं तो थोड़ा सा प्लांट फॉर्म होता है, यानी प्लूम्यूल इनिशियल शूट करता है, रूट करता है, तो सीडलिंग होता है ना। तो पहले आपकी, अ, डाइकोट सीडलिंग में हॉरिजॉन्टल ग्रोथ होती है, हॉरिजॉन्टल, फिर स्लोवन एक्सिस, फिर इसका अक्स मैन एक्सिस जो फूलता है, और आगे जाकर एपिकल हुक दे रखा है वहां पर, एपिकल हुक। तो ये देखा गया कि हॉरिजॉन्टल हो गई, हॉरिजॉन्टल ग्रोथ भी हो गई है ना। फिर आपको दे रखा है कि ये मैन एक्सिस जो इरेक्ट है, ये एक्सिस आपका सोलन यानी फूल भी गया, ठीक है, और ये एपिकल हुक, एपिकल हुक इसको कहते हैं थ्री डी ग्रोथ या triple response in dicot seedling जो आपको दे रखा है। और ये बहुत अच्छे लेवल पे आपको क्वेश्चन बने दिए हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आप देखिएगा 99, the term synergistic action of hormone refers to, हार्मोनों की योगवाही क्रिया शब्द किसके लिए है? ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन है, बहुत अच्छे लेवल का क्वेश्चन है। एक तो होता है एंटागोनिस्ट, कि जैसे एबीए कुछ ऐसे फंक्शन करता है जो जिब्रेलिन के विपरीत है, एंटी जिब्रेलिक है, वो तो होता है एंटागोनिस्ट। और यहाँ पर आपका है, अ, मैं कहता हूँ कि सिनर्जिस्टिक, सिनर्जिस्टिक प्रक्रम क्या होता है कि जब कोई दो हार्मोन एक समय पर at a time same function करें तो उनका सिनर्जिस्टिक आपका प्रोसेस होता है। अब यहां देखिएगा कि when two hormone act together but bring opposite effect, ये गलत हो जाएगा। When two hormone act together and contribute the same function, जब दो हार्मोन एक साथ कार्य करते हैं, दोनों एक ही कार्य करते हैं, सीधा आपका एनसीईआरटी का, ए, स्टेटमेंट है। और मैं कहता हूं कि जो आपका 99 क्वेश्चन है, 250, 251 पर आपका क्वेश्चन है, और आप जानते हैं कि when one hormone affect more than one function, ऐसा नहीं होगा, दो हार्मोन का होना चाहिए। When many hormone, man, when many hormone bring about any one function, जब अनेक हार्मोन मिलकर एक कार्य, इससे कोई मतलब ही नहीं है, बात समझे। तो आपका होता है कि भी when two hormone act together contribute to the same function, तो सीधा आपका आंसर यहाँ पर सेकंड है। और देखिएगा कि जो 100 क्वेश्चन है, मैं आपको बताता हूं, लास्ट क्वेश्चन पे आ गए मेरे प्यारे बच्चों।
और मजे से एक एक कंसेप्ट को क्लियर करते हुए, फिर भी कोई क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा डाउट लगे तो आपको मस्त रहना है, मस्त तरीके से ये सॉल्यूशन देखना है। मेरे number nine four six one three five seven nine four six पे फिर पूछ लेना है। लास्ट टाइम से हमसे कनेक्ट रहना है। और मेरे प्यारे बच्चों, इस Bio-Chem को केवल आपको एक टेस्ट पेपर देना है, बाकी अपने सिलेबस को अच्छे से करना है, सारी क्लासेस लेनी है। और फिर जब गैप दिया जाएगा, फिर फिजिक्स को पढ़ना होगा, CLC यूनिक कॉन्सेप्ट, फिर तब भी सारे सब्जेक्ट पढ़ने हैं। और फिर जब लास्ट में आपका मेन डीटीएस होगा तो आपके टॉपिक्स एक एक आएंगे, उस दौरान हंड्रेड क्वेश्चंस को रख के आपको थ्योरी पढ़ के आनी है। बायोलॉजी के अंदर कीन ऑब्जर्व होकर एनसीईआरटी की थ्योरी को ध्यान से पढ़ोगे, लॉजिकली पढ़ोगे, एक एक कंसेप्ट करते हुए एक दूसरे को कनेक्ट करोगे टॉपिक को, तो आप पूरे में से पूरे क्वेश्चन कर पाओगे। और बायोलॉजी में आप पूरे करोगे तो रैंक आपकी आएगी। तो हम आपके साथ हैं, CLC आपके साथ है। और आप देखिएगा हंड्रेड क्वेश्चन क्या कहता है, मैच the following, निम्नलिखित को मिलान कीजिए। आई ए इंडोल एसिटिक एसिड, तो इंडोल एसिटिक एसिड ऑक्सीन है जो विड फ्री लॉन, क्योंकि आप जानते हो डाइकोट विड्स को खत्म करता है, मोनोकोट को नहीं, तो विड फ्री लॉन जो धूप घास आपको बनाते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपको दे रखा है। एबीए स्टोमेटल क्लोजर है, इथाइलिन राइपनिंग ऑफ फ्रूट है, जिब्रेलिन बोल्टिंग है, साइटोकाइनिन हेरिंग स्पर्म डीएनए से जो काइनेटिन आपको मिला था। यस, तो आपका इससे फर्स्ट मैचिंग होती है, आप समझ सकते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो ये सॉल्यूशन देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और अच्छे से देखो, आपको बहुत अच्छा एनसीईआरटी बेस लगा तो बहुत अच्छी बात है। जो यहाँ के बच्चे हम दो सेक्शन में पेपर करवाते हैं तो हमारा बी का बहुत अच्छा पेपर वो भी देख सकते हैं। जो CLC ने बाकी को भी हम और क्वेश्चन उपलब्ध करा देंगे। और ऑल ओवर इंडिया के सारे बच्चों को मैं कॉन्फिडेंस देता हूं कि आप CLC के साथ जुड़िए, हम आपको एक बहुत Best मैटर और बहुत Best प्लेटफॉर्म आपको देंगे। और आप समझ सकते हैं कि लास्ट में आपके साथ बहुत हेल्प करेंगे, और वो भी एक मानवीय सेवा, क्योंकि कोरोना, जो कोरोना आपको बहुत परेशान कर चुका है और गार्जियंस को और स्टूडेंट्स को, आप जानते हो कि कोरोना की इस वैश्विक महामारी ने, जो कोविड की ये वैश्विक महामारी थी, उसने बहुत परेशान किया अपन को, बहुत अपन को डिले किया है, बीच बीच में अपन को डिस्टर्ब किया है। तो उसमें अपन कैसे अपने चैप्टर वाइज अपने एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कैसे हम अपने टारगेट को अचीव कर सकते हैं, कैसे पेरेंट्स के सपनों को साकार कर सकते हैं। तो CLC के साथ हो जाइए और अंतिम सपनों के अंतिम उड़ान लीजिएगा और अपने फाइनल टच कीजिएगा।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम पी ब्लॉक सेकंड वाले पार्ट की बात करते हैं, जिसमें हमारे पास से फैमिली जो है, पहले वाले में तो हमारे पास आगे थी बोरोन और कार्बन, अब नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और हेलोजन और नोबल गैस फैमिली, यानी ग्रुप हमारे पास 15, 16 और 17 और 18। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा पी ब्लॉक सेकंड में <clears throat> यहाँ पर इन साइक्लो Metaphosphoric acid molecule, how many single PO and double bond are present? देखिए साइक्लोट्राइमेटाफॉस्फोरिक एसिड जो होता है ना बच्चों, देखिए phosphoric acid H three P O four होता है। अब इसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल आप निकाल दीजिए तो बचेगा बच्चों एच पी ओ थ्री। ये है मेटाफॉस्फोरिक एसिड। तो ये जो है मेटाफॉस्फोरिक एसिड जो है एग्जिस्ट होता है ट्राइमर के फॉर्म में, यहाँ तीन आ जाते हैं मॉलिक्यूल। तो इसका जो स्ट्रक्चर बनाते हैं अपन इस तरह से पी ओ फिर पी, अब देखिए बच्चों double bond O H, double bond O H, O H, इस तरह से ये स्ट्रक्चर होता है इसका। अब देखो इसमें तीन आ गए एच पी ओ थ्री, जैसे एक मॉलिक्यूल ये होता है आपका एच पी ओ थ्री, दूसरा मॉलिक्यूल ये आ गया एच पी ओ थ्री, ऐसे तीन मॉलिक्यूल आते हैं। ऐसे तीन का मिलके साइक्लिक ट्राइमर बन जाएगा। अब आपको डबल बॉन्ड काउंट करने तो साफ दिख रहे हैं तीन डबल बॉन्ड हो गए। तो देखिए यहाँ पर तीन का ऑप्शन एक ही आ रहा है, तो ये आपका कैंसिल हो गया, ये आपका कैंसिल हो गया। अब पहले और तीसरे में से अपने को बारह एकल बंद बोल रहा है, नौ एकल बंद, लेकिन ये पीओ बॉन्ड बोल रहा है, तो पीओ बॉन्ड बच्चों हम काउंट कर लेंगे। जैसे पीओ बॉन्ड यहाँ आपके पास पीओ बॉन्ड आ गया, एक हो गया ये, ये दूसरा पीओ बॉन्ड हो गया, फिर हमारे पास तीसरा पीओ बॉन्ड ये वाला ले सकते हैं हम, फिर ये चौथा पीओ बॉन्ड आ गया, फिर ये पांचवा हो गया, ये छठा हो गया आपका, ये सातवां हो गया, ये आठवां हो गया और ये नौवां हो गया। ठीक है, नौ एकल बंद हो गए और तीन डबल बॉन्ड हो गए बच्चों। तो हमारा first answer is correct. Next question लेते हैं हम। Which of following element can be involved in P pi D pi bonding? P pi D pi bond मतलब जैसे डी ऑर्बिटल वैकेंट होना चाहिए, तो फोर्स देखो कार्बन नाइट्रोजन बोरोन के पास तो डी नहीं होता। अब जो बॉन्ड कहीं ऑक्सीजन के साथ बनाए चाहे नाइट्रोजन के साथ, जैसे ऑक्साइडों में मल्टीपल बॉन्ड बनते हैं आपके पास, ठीक है, लेकिन ये जो है फॉस्फोरस में ही पॉसिबल बच्चों। इन तीनों के अंदर बोरोन का नाइट्रोजन और बोरोन, हम ये कहते हैं कि सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट होते हैं, सेकंड पीरियड एलिमेंट, इनमें डी ऑर्बिटल क्या होता है, एब्सेंस होता है, absence of D orbital, D orbital होता ही नहीं बच्चों इनमें, ये ध्यान रखना है। तो आंसर हमारा चला गया थर्ड। हेलो बच्चों, <clears throat> क्वेश्चन नंबर थर्ड, Which of the following pair species are the isoelectronic as well the isostructural? देखिए आइसोस्ट्रक्चरल का मतलब आपके पास सेम हाइब्रिडाइजेशन, सेम हाइब्रिडाइजेशन, और आइसोइलेक्ट्रॉनिक मतलब number of electron same, number of electrons are same. तो ये दोनों आप चेक कर लीजिए। देखिए फर्स्ट में आपका हाइब्रिडाइजेशन हो गया कार्बन के 6 और 2 में, तो ये ऐड कर देंगे अपन। <clears throat> वैलेंस इलेक्ट्रॉन देख लेंगे 4 और 2, तो ये हो जाएगा sp2 hybridisation. और नाइट्रेट में वही 5 प्लस 1 6, और ये हो गया sp2 hybridisation. तो दोनों का हाइब्रिडाइजेशन सेम हो गया, आइसोस्ट्रक्चरल हो गए। और इलेक्ट्रॉन भी चेक कर लेंगे, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे आपके पास, कार्बन में काउंट कर लेंगे 6 और ऑक्सीजन में एट, एट इंटू थ्री, तो ये हो गए आपके 24 और 6, तो ये 32 इलेक्ट्रॉन, इसमें भी 32 है, तो दोनों में 32 इलेक्ट्रॉन है। और फोर्थ ऑप्शन जो है बच्चों, इसमें भी हाइब्रिडाइजेशन देखोगे sp3 hybridisation आ रहा है क्लोरीन, और ये भी दोनों देखिए आइसो इलेक्ट्रॉनिक्स है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों में इनमें क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। तो आंसर जो है हमारा फर्स्ट एंड फोर्थ दोनों ही आंसर जाएंगे इसमें, first and fourth are correct. Which of following acids form, uh, three series of salts? कौन से अम्ल लवणों की तीन श्रेणियां बनाते हैं जिसकी बेसिसिटी कितनी आएगी? थ्री सीरीज का मतलब है बेसिसिटी एसिड की बेसिसिटी ऑफ एसिड बच्चों कितनी बनेगी? 3। तो फर्स्ट H3PO2 आ रहा है, इसकी बेसिसिटी अपन देखेंगे तो कितनी हो जाएगी? 1 हो जाएगी, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर बनाएंगे अपन इस तरह का स्ट्रक्चर दिखेगा अपने को। यहाँ हाइड्रोजन जो आपका ऑक्सीजन से अटैच है वही बेसिसिटी में इन्वॉल्व होगा H3PO2 में। इसके बाद H3BO3 की बेसिसिटी ये भी 1 हो जाएगी इसकी, H3PO4 की इसकी 3 हो गई, H3PO3 की बच्चों इसकी कितनी हो जाएगी आपके पास 2 हो जाएगी। देखो इसमें ऑक्सीजन से याद करो 2 की 1 आएगी, 3 की 2 आएगी। H3PO3 का जो स्ट्रक्चर आएगा आपका ये आ जाएगा बच्चों, 3 ऑक्सीजन, तो यहाँ पर 2 बेसिसिटी में आपके हाइड्रोजन ये इन्वॉल्व होंगे, इसमें ये आएगा। तो आंसर हमारा हो गया third. Strong reducing behaviour of H3PO2 due to, अभी मैंने थोड़ी देर पहले स्ट्रक्चर ही बताई थी आपको, H3PO H three P O two, ये आपका है हाइपोफॉस्फोरस एसिड, हाइपोफॉस्फोरस एसिड है, तो इसका मैं आपके आज पास आ जाएंगे presence of pH bond, pH bond के कारण ही रिड्यूसिंग कैरेक्टर शो करता है, ये जो पीएच बॉन्ड आ रहे हैं इसमें। तो थर्ड आंसर इसका देखो, लो ऑक्सीडेशन स्टेट नहीं, presence of two OH bond नहीं, हाई इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी नहीं, तो हमारे पास थर्ड आंसर is correct है। On heating lead nitrate form the oxide of nitrogen and lead the oxide formed are. Lead nitrate बच्चों PbNO3 होता है। लेड नाइट्रेट आपका पी ब्लॉक का है, पी ब्लॉक डी ब्लॉक वाले कोवलेंट नेचर के होते हैं और कोवलेंट वालों को अपन हीट करते हैं तो लेड ऑक्साइड देगा और यहाँ पर नाइट्रोजन का डाइऑक्साइड यानी ब्राउन गैस दे देगा ये। तो ये आपका सेकंड आंसर is correct. देखिए इसमें NO दे दिया, ये नहीं आ रहा है, इसमें आपके पास NO आ गया और यहाँ PbO2 भी आ गया, फिर यहाँ N2 आ गया, तो हमारे पास आंसर सेकंड is correct. जो कोवलेंट नेचर के हैं ये कोवलेंट नाइट्रेट है। कोवलेंट नाइट्रेट जो है पी ब्लॉक डी ब्लॉक वाले जो है वो हीटिंग इफेक्ट्स पर क्या शो करते हैं, NO2 gas देते हैं, वो थर्मल डिकम्पोजिशन शो करते हैं। Which following element does not show allotropy? कौन सा एलिमेंट अपरूपता नहीं दर्शाता है? तो देखिए नाइट्रोजन जो है वो अपरूपता नहीं दिखाता है, बाकी बिस्मिथ, एंटीमनी और आर्सेनिक दिखाते हैं सारे, तो नाइट्रोजन को छोड़ के सभी अपरूपता नहीं दिखाते हैं। Eight number question, maximum covalency of nitrogen is. Maximum covalency मतलब है कितने ये बॉन्ड बना सकता है मैक्सिमम, तो मैक्सिमम बॉन्ड कितने बना सकता है नाइट्रोजन? चार बना सकता है बच्चों। देखो सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट होते हैं ना, सेकंड पीरियड एलिमेंट, उनकी मैक्सिमम कोवलेंसी कितनी हो सकती है? चार हो सकती है, चार से ज्यादा नहीं होगी। चार बॉन्ड बनाएगा मतलब वैलेंस सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, आठ से ज्यादा नहीं होंगे, क्योंकि इनके पास डी ऑर्बिटल नहीं होते हैं, इसलिए मैक्सिमम कोवलेंसी चार ही आएगी नाइट्रोजन की। जैसे आपके पास अमोनियम बनता है ऐसे, Covalency equal to number of covalent और कोऑर्डिनेट बॉन्ड, इन दोनों के बराबर कर लेंगे अपन।
A brown ring is formed in the ring of four nitrate ion is due to the formation of. देखिए बच्चों नाइट्रेट आयन का टेस्ट होता है, तो नाइट्रेट आयन क्या करता है, जो फेरस आयन होता है उसको ऑक्सीडाइज कर देता है, ऑक्सीडाइज करके और ये कन्वर्ट कर लेता है एनओ में और फेरिक आयन में। ठीक है भाई, ये इसको ऑक्सीडाइज कर देता है और फिर ये जो Fe जो होता है वो वाटर के अंदर इस तरह से ये NO से रिएक्शन कर लेता है, रिएक्शन करके बना लेता है Fe H two O five N O और ये है प्लस टू। इसको बोलते हैं ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स। ये है brown ring complex F E H two five N O plus first. ठीक है, और इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट जो Fe का आएगा वो प्लस वन आता है इसमें, क्योंकि NO का अपन यहाँ पर इसमें मानते प्लस वन, पॉजिटिव लिगेंड मानते, कैटायनिक लिगेंड, इसको बोलते हैं brown ring complex. Which of following is not tetrahedral shape? Tetrahedral का मतलब है बच्चों sp3 hybridization, देख लीजिए आप sp3 hybridization. तो देखिए अमोनियम में sp3 है, इसमें, इसमें भी सिलिका का sp3 हो गया, इधर सल्फेट का sp3 हो गया बच्चों। हाइब्रिडाइजेशन निकालना अपने आता है, जैसे वैलेंस सेल में कितने हैं छः, और आयन आपके पास दो जुड़ गए, छः प्लस दो, दो का डिवाइड कर देंगे, स्टेरिक रूल से स्टेरिक संख्या निकाल लेंगे, चार आएगी आपके पास। यहाँ sp3d hybridisation हो गया, sp3d, और इसका जो शेप आता है बच्चों सीसा शेप आता है। कैसा आता है? सीसा शेप, सीसा शेप होता है। यानी आपके पास ये सल्फर और यहाँ पर आपके पास ये फ्लोरीन आ जाएगा, इधर फ्लोरीन आ जाएगा, फिर इधर आपका फ्लोरीन आ गया, और ये आपके पास यहाँ होता है लोन पेयर, के शेप या सीसा शेप बोलते हैं इसको। तो third answer is correct. Which of following are peroxo acid of sulphur? Sulphur के कौन से परऑक्सो एसिड है? परऑक्सो एसिड का मतलब परऑक्साइड लिंकेज। तो बच्चों देखो H two S O five जो होता है परऑक्सो मोनोडाइसल्फ्यू मोनोसल्फ्यूरिक एसिड होता है। तो इसका जो स्ट्रक्चर बनाते हैं अपन, ये परऑक्साइड लिंकेज होता है इसमें, ये परऑक्साइड बॉन्ड हो गया इसमें। और H two S two eight में भी होता है परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड, ये परऑक्सो मोनोसल्फ्यूरिक एसिड है, ये परऑक्सो डाइसल्फ्यूरिक एसिड होता है। तो इसमें भी आपके पास ये परऑक्साइड लिंकेज आ गया बच्चों, तो ये फर्स्ट आंसर आ जाएगा। बाकी में अपन चेक करेंगे, इसमें ओलियम आ गया, ये इसमें एस ओ एस लिंकेज आएगा, परऑक्साइड लिंकेज नहीं आएगा। ओलियम का स्ट्रक्चर अपन बनाएं तो ऐसे बन सकता है, इसमें ओ ले लेंगे, एस डबल बॉन्ड, ये है, ये एस ओ एस इसका, ये आपका जो स्ट्रक्चर है इसका। तो बाकी में देख लो सब में इस तरह का स्ट्रक्चर आ रहा है। H two S two O six आ रहा है, तो इसमें एस एस लिंकेज आ जाएगा आपका। तो आंसर हमारा first is correct. Ammonium dichromate को हीट करेंगे तो बच्चों क्या बनेगा, नाइट्रोजन गैस बनेगी। देखिए इसमें क्या है कि आप नाइट्रोजन बना लीजिए और plus C R two O three बनेगा और वाटर बनेगा। अब वाटर देखो कितने बनेंगे, यहाँ पर चार इंटू फोर वाटर मॉलिक्यूल बन जाएंगे। तो चार ऑक्सीजन आपके इधर आ गए, तीन इधर आ गए, तो एक नाइट्रोजन गैस बची यहाँ। ये बेरियम नाइट्राइड, बेरियम जो एजाइड होता है इससे भी बना सकते हैं एजाइड, ये प्योर नाइट्रोजन देता है यहाँ पर। यहाँ पे भी एन टू गैस आएगी आपकी, तो दोनों जगह एन टू गैस आती है। इसमें अल्ट्रा प्योर नाइट्रोजन मिलती है आपको, अल्ट्रा प्योर नाइट्रोजन बनाने की विधि है ये, फेमस क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। और डाइक्रोमेट को हीट करते हैं तो नाइट्रोजन गैस बनती है, तो N two is both cases. देखिए बाकी में सब में गलत आ रहा है क्योंकि किसी में एनओ बना रहे हैं, किसी में एनओ टू बना रहे हैं। इन सॉलिड पीसीएल फाइव, देखिए बच्चों पीसीएल फाइव सॉलिड जो होता है ना वो इस तरह से पॉलीमर के फॉर्म में रहता है। पीसीएल सिक्स आ जाता है और एक आ जाता है पीसीएल फोर कैटाइन, ये एनाइन और कैटाइन के फॉर्म में रहते हैं। तो एक आपका टेट्राहेड्रल हो जाएगा, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, इसमें S P three D two, तो टेट्राहेड्रल, और एक में ऑक्टाहेड्रल, तो ये ऑक्टाहेड्रल आ जाएगा, इसका hybridisation S P three D two आ जाएगा आपका, और इसका हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री हो जाएगा, और वैसे इसका होता है एस पी थ्री। तो सॉलिड में हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो जाता है इसका पी सी एल फाइव का, तो आयनिक सॉलिड बनेगा ये पी सी एल कैटाइन और एनाइन, और P C L six octahedral.
Which of following is isoelectronic pair, तो इलेक्ट्रॉन चेक करने बच्चों, तो देखिए वैसे आप ब्रोमीन जैसे दोनों में कॉमन आ रहा है तो ऑक्सीजन देख लीजिए, ऑक्सीजन के हिसाब से देखें तो आठ इंटू दो सोलह एक सत्रह इलेक्ट्रॉन है, सेवनटीन इलेक्ट्रॉन आप इसमें देख सकते हो। यहाँ देखोगे तो फ्लोरीन में कितने हो गए, यहाँ आपके पास फ्लोरीन में देखोगे नौ इंटू दो अठारह, अठारह में फिर एक प्लस निकाल दिया तो सत्रह इलेक्ट्रॉन, तो ये ऑप्शन बन रहा है। बाकी में आप सब में चेक कर लीजिए, देखिए एटम यहाँ सी एल आ रहा है, यहाँ ऑक्सीजन आ रहा है, तो वैसे ही देखो डिफरेंट दिख रहा है। आयोडीन आ रहा है और यहाँ क्लोरीन आ रहा है, तो अलग अलग ही आएंगे, एक जैसे इलेक्ट्रॉन कैसे आएंगे। यहाँ ऑक्सीजन एक है, यहाँ ऑक्सीजन तीन है और यहाँ क्लोरीन ज्यादा है, तो वैसे ही पता चल रहा है। तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक एक एटॉमिक स्ट्रक्चर का भी क्वेश्चन बन जाता है। Orthophosphorous acid on the heating gives, orthophosphorous acid होता है बच्चों एच, जैसे एक होता है हाइपोफॉस्फोरस, एक होता है ऑर्थोफॉस्फोरस, तो ये है H three P O three है आपका, इसको हीट करेंगे अपन तो ऑक्सीडेशन स्टेट आ गया आपका तीन, तो ऑक्सीडेशन स्टेट आपका इसमें डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन शो करता है ये, तो यहाँ बनेगा H three P O four और प्लस फॉस्फिन गैस, इसमें माइनस थ्री आ गया, इसमें प्लस फाइव आ गया, ये है disproportion redox. Intermediate oxidation state में एसिडिक और बेसिक मीडियम में फॉस्फोरस डिस्प्रोपोर्शन रिएक्शन शो करता है, तो hypophosphoric phosphorus acid orthophosphorus heating gives क्या क्या देगा ये पूछ रहे हैं, तो ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड दे देगा बच्चों, ये ऑर्थोफॉस्फोरिक एसिड अगर एक फॉस्फिन गैस होगी तो आपके पास बोथ टू एंड थर्ड दोनों आ जाएंगे। Melting point of hydride, melting point of hydride of nitrogen family follows, तो देखिए नाइट्रोजन में अमोनिया का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, हाई होता है, due to H bonding, H bonding के कारण इसका सबसे ज्यादा मेल्टिंग पॉइंट होता है बच्चों, तो ये आपका फोर्थ आंसर is correct. देखिए किसी में भी फोर्थ में जैसे सबसे ज्यादा नहीं है, सबसे ज्यादा होता है इसका melting point. Electron affinity of halogen, electron affinity जो होती है सबसे ज्यादा होती है किसकी, क्लोरीन की, फ्लोरीन की, फिर ब्रोमीन की और फिर आयोडीन की। अब फ्लोरीन की जो है वो कम होती है due to small size, due to small size, क्योंकि स्मॉल साइज में बच्चों इलेक्ट्रॉन ऐड करना क्या होता है, डिफिकल्ट होता है due to high electron density repulsion. तो फ्लोरीन का साइज क्या होता है, छोटा होता है फ्लोरीन में, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टिंग टेंडेंसी कम होती है इसकी, तो आपका थर्ड आंसर करेक्ट आ जाएगा।
The number of peroxide linkage perchloric acid में कितना है? तो बच्चों देखो पर H C L O four होता है पर क्लोरिक एसिड में, और पर क्लोरिक एसिड का जो स्ट्रक्चर बनाते हो आप इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। कितने बना दिए भाई? तीन, ये हटा दो यहाँ से, एच सी एल ओ फोर, एक दो तीन और चार, ठीक है बच्चों। तो इसमें कोई परऑक्साइड लिंकेज नहीं है, इसमें कोई परऑक्साइड लिंकेज नहीं होता है, जीरो आ जाएगा आंसर। और ये मोनोबेसिक एसिड होता है, बेसिसिटी वन होती है इसकी। Dakin's process is use for the preparation, Dakin process use होती है बच्चों क्लोरीन प्रिपरेशन में, यानी एच सी एल का ऑक्सीडेशन करते हैं अपन in presence of C U C L two, catalyst की प्रेजेंस में। तो यहाँ बनेगा एच टू बन जाता है और, और क्लोरीन गैस बन जाती है डेकन प्रोसेस में। तो क्लोरीन का प्रिपरेशन मेथड है ये। The correct order of acidic character is, देखिए S O three S O two यहाँ प्लस सिक्स आ गया, ये प्लस फोर आ गया, तो ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा होगी तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होगी, ज्यादा मिलेगी। एन टू ओ फाइव में प्लस फाइव आ गया, प्लस थ्री आ गया। और इधर आपके पास नीचे की तरफ जाते हो ग्रुप में तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होती है आपकी, कम होती है, बेसिक बढ़ती रहती है। तो ऑल ऑफ these correct, सारे एसिडिक हो गए आपके पास। तो बच्चों हम आते हैं 21 नंबर क्वेश्चन में, dioxygen can be prepared by. देखिए के सी एल ओ थ्री है, अपन इसको हीट करेंगे तो के सी एल आ जाएगा, ऑक्सीजन आ जाएगा आपका। P B three O four को हीट करेंगे पी बी ओ टू बन जाएगा और ऑक्सीजन आ जाएगा आपका। और एच टू, इसका विद्युत अपघटन करेंगे तो यहाँ एच टू आ जाएगा, यहाँ ऑक्सीजन आ जाएगा आपका। तो इसका मतलब ऑल ऑफ this, ठीक है बच्चों, ऑल ऑफ this correct हो गया हमारा क्वेश्चन। बच्चों देखिए नेक्स्ट अपन 22 क्वेश्चन में आते हैं। S S bond present in, S S देखो इसमें अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था एस ओ एस बॉन्ड होता है, स्ट्रक्चर बनाई थी हमने। इसमें हमने देखा था S O O S bond होता है, ठीक है। इसमें भी हमने चेक कर लिया था एस ओ और यहाँ ओ ओ बॉन्ड होता है, ठीक है भाई। इसके अंदर H two S two O six होता है, इसमें होता है एस एस बॉन्ड। देखिए इसमें स्ट्रक्चर ऐसे बनती है, OH आ गया, ये OH आ गया, ये है बच्चों। तो H2 और S2 अगर ऑक्सीजन कितने आपके पास है, 6 हो गए। Cl2 लिखते the cold and dilute NaOH give the NaCl and, तो देखिए ये डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन शो करेगा। यहाँ पर Na, अ, जो है Cl बनेगा, तो पहले हम रिएक्शन लिखते हैं Cl2 NaOH के साथ रिएक्शन करेगा, लेकिन ये डाइल्यूट और कोल्ड है, डाइल्यूट एंड कोल्ड। तो यहाँ बच्चे बनेंगे NaOCl बन जाएगा और एक NaCl बन जाएगा, तो माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी, यहाँ पर आपके पास आ जाएगी प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट। तो डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन हो गई ये जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट से। तो NaOCl, Cl2 reaction with cold and dilute NaOH give the NaCl and NaOCl. First answer is correct. Form of sulfur which show the paramagnetic behavior. कौन सा सल्फर पैरामैग्नेटिक बिहेवियर शो करेगा? तो ये जो है ना, वैसे सल्फर होती है बच्चों S8, और S8 को अपन हीट करते हैं तो वो S2 वेपर में कन्वर्ट हो जाता है। बिल्कुल ये हाई टेम्परेचर पर 1000 डिग्री सेंटीग्रेड पर इसको हीट करते हैं तो S2 वेपर बनती है। और S2 वेपर जो होती है इसकी नेचर होती है बच्चों paramagnetic, paramagnetic like O2, O2 की तरह होती है इसकी नेचर। तो S2 in vapour state. When excess of ammonia is added to the blue coloration of Cu plus solution, then which of the following observation is correct? तो यहाँ कॉपर प्लस टू, देखो जब अमोनिया एक्सेस में होता है तो बिहेव एज ए लिगेंड, और लिगेंड के साथ में, अ, कॉपर प्लस टू का कॉम्प्लेक्स बन जाएगा आपका, तो कोऑर्डिनेशन नंबर 4 का कॉम्प्लेक्स बनेगा। तो थर्ड आंसर इज करेक्ट। यहाँ लिखा है सॉल्यूशन बिकम रेड, रेड नहीं होगा, ये कलर के कारण गलत हो गया, ब्लू कलर का बनेगा, डीप ब्लू कलर का कॉम्प्लेक्स बनेगा यहाँ। और ये आपके पास red due to the formation of copper, ये गलत हो गया आपका, फर्स्ट वैसे गलत है, यहाँ कलर के कारण गलत हो गया बच्चों। सॉल्यूशन बिकम कलरलेस, कलरलेस नहीं होगा, ठीक है। तो आंसर हमारा थर्ड इज करेक्ट। बिल्कुल वेल पॉपुलर क्वेश्चन है एनसीईआरटी का, और इस साल ये पूछा भी गया था कॉम्प्लेक्स NEET में। Which of following statement is correct? H3PO3 is a dibasic and reducing. देखिए H3PO3 इसमें बच्चों पीएच बॉन्ड होता है, पीएच बॉन्ड के कारण ये रिड्यूसिंग भी होता है और डाइबेसिक भी होता है। तो फर्स्ट आंसर इज करेक्ट। अब ये डाइबेसिक लिख दिया, नॉन रिड्यूसिंग ये गलत हो गया, फिर ट्राइबेसिक ये गलत हो गया आपका, फिर ट्राइबेसिक फिर ये गलत हो गया, तो पहला आंसर ठीक है आपका। S S bond angle in S eight ring, तो ये जो है क्राउन शेप में होता है, क्राउन शेप होता है इसका, इस तरह से क्राउन शेप बन जाएगा बच्चों, 1 2 3 4 5 6 7 8। और ये जो बॉन्ड एंगल होता है ना, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, तो ये बॉन्ड एंगल होता है आपका 107 डिग्री, 107 डिग्री बॉन्ड एंगल होता है। तो आंसर हमारा सेकंड करेक्ट है। देखो ये तो, ये ऑप्शन तो गलत हो गया वैसे, और 109 डिग्री एग्जैक्ट होता नहीं है, और यहाँ बॉन्ड एंगल थोड़ा सा जो है वो कम हो जाता है। H two S O four the aqueous medium to give the two steps. H two S O four बच्चों पहले आपका दे दिया, ये के वन आ गया। अब के वन क्या होता है, लार्जर होता है, के वन क्या होता है, वेरी लार्ज। ये लगभग के वन जो होता है वो 10 से भी बड़ा होता है, 10 से भी बड़ा होता है फर्स्ट डिसोसिएशन कांस्टेंट। फिर आपके पास एच टू फोर का सेकंड निकाल दिया तो के टू, के टू तो हमेशा कम होता है बच्चों, के वन जो होता है very very greater than K two होता है कॉमन आयन इफेक्ट के कारण। तो ये थर्ड आंसर आपका आ जाएगा। In which of following reactions H two S O four use as an oxidising reagent. देखो जब ये ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट होता है तो ये एस ओ टू गैस देता है। तो देखिए ये एच आई यहाँ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यहाँ कॉपर के साथ में देखो ये ऑक्सीडाइजिंग हो गया, फिर यहाँ देखिए सब में देखो एस ओ टू गैस आ रही है, तो ऑल आर करेक्ट। H two S O four जब भी ऑक्सीकारक होगा तो इसका ऑक्सीडेशन स्टेट देखो 6 से क्या होगा, डिक्रीज होता जाएगा, 4 सब के अंदर एस ओ टू गैस बन रही है आपकी। Which is incorrect, P B three O four is mix oxide, सही है बच्चों, क्योंकि ये होता है P B O dot P B O two, यहां आप लगा दीजिए 2 तो पी बी थ्री हो जाएंगे और पी बी ओ फोर हो जाएगा। एन टू जो न्यूट्रल ऑक्साइड है ये भी ठीक है बच्चों। M N two O three basic oxide है, ये गलत है क्योंकि प्लस सेवन में इसकी नेचर एसिडिक होती है। A L two three amphoteric है, ये भी ठीक बात है। तो आपका थर्ड आंसर इनकरेक्ट हो गया है।
Composition of aqua regia is, aqua regia का कंपोजिशन क्या है भाई? जैसे थ्री इज टू वन का रेशो होता है, लेकिन यहाँ कॉन्सेंट्रेटेड एच सी एल और कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री का मिक्सचर होता है बच्चों एक्वा रेजिया। ये थ्री पार्ट होता है, ये वन पार्ट होता है, इसको एक्वा रेजिया बोलते हैं, which is use for the dissolving the noble metal gold और प्लेटिनियम। गोल्ड और प्लेटिनियम को यहाँ पर, अ, डिसॉल्व करने में काम आता है। तो ये आंसर आपका second is correct. E naught reduction of some ions given. अब ई नोट रिडक्शन आपको दे रखा है इसे। अब ई नोट रिडक्शन नेचुरल पता है कि माइनस में ही होता है, ठीक है बच्चों। अब ये ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल इसका उल्टा हो जाएगा, तो ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल जिसका ज्यादा होगा वो स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग होगा। तो डिक्रीजिंग ऑक्सीडाइजिंग पावर पूछा है, ऑक्सीडाइजिंग पावर जो है directly proportional E naught oxidation. तो ई नोट ऑक्सीडेशन इसका ज्यादा होगा, फिर इसका ज्यादा होगा, फिर इसका ज्यादा होगा। तो यहाँ ब्रोमीन आ जाएगा, फिर आपका आयोडीन वाला आ जाएगा, फिर सी एल ओ फोर। तो third answer is correct. In preparation of compound xenon Bartlett, Bartlett taken the O2PtF6 as a base compound, this because, देखिए बच्चों यहाँ पर आपके पास जीनोन आपके पास है और यहाँ है ऑक्सीजन, तो इन दोनों का जो आईपी जो था वो ऑलमोस्ट सेम था। इन दोनों का आईपी वैल्यू जो था, आईपी आयनाइजेशन पोटेंशियल, आयनाइजेशन एनर्जी जो थी इनकी सेम थी ऑलमोस्ट। ये लगभग 1175 थी एक की, एक को 1170 किलो जूल पर मोल थी, ठीक है। तो जैसे इसमें एक 1175 आती है, इसमें एक से 1170 किलो जूल पर मोल आ जाती है। तो दोनों में सेम आने के कारण ही यहाँ पर O2 जो था ना जीनोन की जगह रिप्लेस किया गया था। तो ये जो जीनोन का कंपाउंड आ रहा था O2 PtF6 जो था, अब ये प्लस बनाया, ये माइनस, फिर यहाँ जीनोन आ गया था, ये कॉम्प्लेक्स बना था। अब आपके पास जैसे यहाँ जो, अ, इसमें जो ऑप्शन बैठ रहा है वो थर्ड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। Both O2 and xenon have the almost same ionization energy. इसी प्रॉपर्टी को उसने यूज किया था नील बैटलेट ने। The oxidation state of central atom in the anion of compound NaH2PO2 will be. तो ऑक्सीडेशन स्टेट बच्चों फॉस्फोरस की निकाल लेंगे, प्लस वन आ जाएगी। ये आप चेक कर लो, जैसे सोडियम का प्लस वन होता है और हाइड्रोजन, और वैसे देखो तो ये सॉल्ट आप देखो तो सॉल्ट भी देख सकते हैं, Na plus होता है और H2PO2 minus होता है। तो इसमें अपने को फॉस्फोरस का ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है, तो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट है।
Which of the halo acid, halogen acid have the highest bond dissociation enthalpy? तो बच्चों ये आपका एच एफ जो होता है वो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, क्योंकि यहाँ पर ओवरलैपिंग सबसे इफेक्टिव आती है, इसीलिए ये वीक एसिड होता है आपका। Which is not correct matching the according their property, property के अकॉर्डिंग कौन सा सही मिलान नहीं है। Fluorine, chlorine, bromine, oxygen oxidising power, ये आपका ठीक ऑर्डर आ रहा है। बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का ऑर्डर जो है वो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये गलत ऑर्डर है बच्चों। फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये सही है आपका। एटॉमिक साइज का ऑर्डर आयोडीन का बड़ा होता है, फ्लोरीन का सब छोटा होता है, ये भी आपका ठीक आ रहा है। तो बॉन्ड इनकरेक्ट आपको not correct पूछा है, तो इसके अकॉर्डिंग अपन जाएं तो आंसर आपका सेकंड आ जाएगा, क्योंकि देखो फ्लोरीन की यहाँ बॉन्ड एनर्जी क्या होती है, कम हो जाती है बच्चों। क्लोरीन आता है, फिर ब्रोमीन आता है और फिर आता है फ्लोरीन, और उसके बाद यहाँ आयोडीन आता है। ये बॉन्ड एनर्जी का ऑर्डर आता है। और रीजन क्या हो जाता है, कम होने का रीजन है यहाँ पर स्मॉल साइज पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन ज्यादा होता है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन जो है यहाँ पर ज्यादा लगता है, इसको बोलते हैं इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन। ये है स्मॉल साइज, ठीक है बच्चों, स्मॉल साइज पर इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन के कारण ऐसा होता है। क्वेश्चन नंबर 37 बच्चों, which is incorrect पूछ रहा है। तो single N N bond is a stronger than single PP bond, ये गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि यहाँ पर बच्चों नाइट्रोजन नाइट्रोजन के ऊपर क्या होता है, लोन पे लोन पे रिपल्सन लगता है, तो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन के कारण इसकी बॉन्ड एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाती है, यानी पीपी बॉन्ड एनर्जी जो है वो ज्यादा बनेगी। यहाँ पर स्मॉल साइज पर क्या लग रहा है, on small size inter electronic repulsion, inter electronic repulsion होने के कारण इसकी बॉन्ड एनर्जी कम हो जाती है, न कि ज्यादा। तो ये इनकरेक्ट है, यहाँ बता रखा है स्ट्रोंगर, तो ये नहीं होगा। अमोनिया एक लुईस बेस होता है क्योंकि लोन पेयर होता है इसके ऊपर, लोन पेयर डोनर। और ये NO2 आपके पास क्या होता है बच्चों, पैरामैग्नेटिक होता है, इसके पास एक अनपेड इलेक्ट्रॉन होता है। और नाइट्रोजन की कोवेलेंसी N25 में कितनी होती है, 4 ही होती है, क्योंकि ये कितने बॉन्ड बना सकता है आपके पास, ये बना सकता है। इस तरह का स्ट्रक्चर देख सकते हो आप।
एक नाइट्रोजन कितने बॉन्ड बना रहा है, चार बना रहा है, तो आपका आंसर आ जाएगा first. Which is incorrect about PH3, phosphine के रेस्पेक्ट में क्या सही है? It is more basic than NH3। देखिए यहाँ पर अमोनिया है और ये है फॉस्फीन, नीचे की तरफ जाते हैं तो साइज बढ़ता है, लोन पेयर की अवेलेबिलिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, तो बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, अमोनिया ज्यादा बेसिक होता है। यहाँ पर it is more basic than NH3, ये बच्चों गलत है। It is less basic than NH3, ये अमोनिया से कम बेसिक होता है, ये ठीक है। ये हाईली पॉइजनस गैस होती है और it has a smell like rotten fish, ये इसमें सड़ी मछलियों जैसी गंध आती है। तो यहाँ पर जो है आपके पास फर्स्ट जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है। तो बेसिक स्ट्रेंथ बच्चों क्या होती है इसकी, ज्यादा होती है अमोनिया की, क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजन का साइज छोटा होता है और यहाँ फॉस्फोरस का साइज बड़ा होता है नाइट्रोजन की। और दूसरा आप ऐसे भी देखते हो ड्रेगो रूल से इसका हाइब्रिडाइजेशन sp3 होता है, तो lone pair present in sp3 hybrid orbital और यहाँ lone pair present in pure s orbital, उसके कारण एस की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है, लोन पेयर देने की टेंडेंसी कम हो जाती है। तो ये एक रीजन आप ये भी बता सकते हैं इसमें, इसमें no hybridization according to Drago rules, तो ये भी आप ले सकते हो reason. Which is not correct matching according their property. देखो बच्चों एसिडिक करेक्टर आपका जैसे जैसे साइज बढ़ रहा है, हाइड्रो एसिड में अपन साइज के अकॉर्डिंग देख लिया, ठीक है, तो ये आपका एसिडिक स्ट्रेंथ सही ऑर्डर आ रहा है। और बॉइलिंग पॉइंट आपका बता रहा है एच आई का ज्यादा एच बी आर से, तो ये गलत है क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग आएगी, ये आपका सही मैचिंग नहीं आ रहा है। मेल्टिंग पॉइंट एच आई का ज्यादा होता है सिमेट्री के कारण एच एफ से, क्योंकि एच आई ज्यादा सिमेट्रिकल होता है, फिर एच एफ में एच बॉन्डिंग आती है उसके कारण ज्यादा हो जाता है, और बॉन्ड लेंथ जो आती है एच आई की ज्यादा एच बी आर, तो ये आपका जो सेकंड आंसर जो है आपका आ, कर, मतलब करेक्ट आ जाएगा इसके अकॉर्डिंग। वैसे नॉट करेक्ट है लेकिन ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर दूसरा हो जाएगा। Which oxo acid has S O S bond, अब ये बॉन्ड क्वेश्चन बता दिया आपको, इसमें एस ओ एस बॉन्ड आता है, H two S two O seven oleum में, इसमें नहीं है, ये नहीं, H two S two O six, तो इसमें एस ओ एस बॉन्ड पूछा आपका, तो first answer is correct. Which is not correct matching according their property, given properties. HClO4, HClO3, HClO, HClO acidic strength का करेक्ट ऑर्डर है, ये तो बच्चों ठीक आ रहा है क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट देखो सेवन देख लो, यहाँ यहाँ आपका देख लो फाइव या थ्री या वन, ठीक है। तो ऑक्सी एसिड में अपन एसिडिक स्ट्रेंथ देखते हैं डायरेक्टली फ्रॉम ऑक्सीडेशन नंबर। हाँ, फॉस्फोरस का ऑक्सी एसिड इसमें एक एक्सेप्शन होता है इसको छोड़ के। बाकी देखिए यहाँ पर सेकंड आ रहा है O O N N C C single bond energy का ऑर्डर ये आ रहा है, तो ये गलत ऑर्डर आ रहा है बच्चों, नॉट करेक्ट मैचिंग पूछा अपने को। तो यहाँ ओ ओ आ रहा है, एन एन आ रहा है। अब देखो ऑक्सीजन में यहाँ पर आपका दो लोन पेयर होते हैं, नाइट्रोजन में यहाँ आपके पास लोन पेयर क्या होते हैं, एक होता है, यहाँ लोन पेयर ही नहीं है, तो ये single bond energy carbon carbon की ये ज्यादा होती है, फिर आता है एन एन और फिर आता है ओ ओ। यहाँ लोन पेयर लोन पेयर के कारण ऑर्डर ये करेक्ट ऑर्डर बनेगा, ये गलत ऑर्डर आ गया, तो हमारा आंसर जो बना सेकंड आंसर। फिर बॉन्ड एंगल का ऑर्डर अमोनिया का ज्यादा होता है, सही है, नीचे तरफ बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता जाएगा। और एसिडिक स्ट्रेंथ का ऑर्डर आपको मैंने बताया था अभी एक्सेप्शन वाला केस, ये सही आ रहा है आपका। तो जो सेकंड आंसर है वो करेक्ट है, मतलब इनकरेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन की ज्यादा नहीं होगी सिंगल बॉन्ड एनर्जी, क्योंकि यहाँ लोन पेयर लोन पेयर देखो बच्चों रिपल्सन लग रहा है, यहाँ रिपल्सन क्या लग रहा है, ज्यादा लग रहा है, इसके कारण ऑक्सीजन ऑक्सीजन की बॉन्ड एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, नहीं कि ज्यादा। When F2 combine with O2 to form OF2 and O2F2, तो बच्चों देखो इनको अपन क्या बोलते हैं, इनको ऑक्सीजन फ्लोराइड कहते हैं, ऑक्सीजन फ्लोराइड। देखिए यहां पर फ्लोरीन पर माइनस वन आता है, ऑक्सीजन पर प्लस टू आ गया, और O2 यहां पर माइनस वन आ गया, यहां प्लस वन, इस वजह से इनको ऑक्सीजन फ्लोराइड कहते हैं। ये पेरोक्साइड नहीं होता एक तरह से, अपन कहते हैं ना पेरोक्साइड, पेरोक्साइड नहीं होता है। और नेमिंग में भी अपन क्या करते हैं कि जो ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव को आइड बोलते हैं। When F2 react with H2 it form, देखिए बच्चों F2 जो होता है वाटर से रिएक्शन करता है, तो ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग, तो ये इसको ऑक्सीडाइज कर देगा, ये ऑक्सीजन गैस देगा यहाँ पर, और ये बना लेगा HF, तो O2 gas देगा बच्चों, ये O2 F2 नहीं ना HOF, तो first answer is correct. Which of following compound of bismuth is exist, देखिए बिस्मथ का हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में जो कंपाउंड पाया जाता है वो फ्लोरीन के साथ होता है बच्चों, यानी इसका BIF5 जो होता है वो वेल करेक्टराइज है। वैसे तो इसकी लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट ज्यादा स्टेबल होती है, लेकिन हायर में पाया जाएगा तो फ्लोरीन होगा, बाकी में क्या होता है ये रिड्यूसिंग एजेंट हो जाते हैं और ये ऑक्सीडाइजिंग होता है, एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये सेकंड आंसर is correct.
Which of compound will act as the strongest reducing agent? देखिए बच्चों नीचे की तरफ जाते हैं, अपन N S three, P H three, A S H three और एस बी एच थ्री, तो रिड्यूसिंग पावर ऐसे नीचे जाएंगे तो बढ़ती जाएगी, तो सबसे स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट आपका हो जाएगा S B S three. Size के अकॉर्डिंग देखेंगे, और जो एंटीमनी और हाइड्रोजन का साइज में जो डिफरेंस बहुत ज्यादा आएगा तो जल्दी टूटेगा, तो वो हाइड्रोजन ज्यादा देगा, वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होगा। Which of following element is oxidized by the concentrated H2 into two gases product? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए जब कार्बन की रिएक्शन अपन कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 से कराते हैं नॉन मेटल में, तो बच्चों CO2 बनेगा और प्लस SO2 बनेगा। देखिए दो गैसें इसी में बनेगी। अब इसमें केवल बनेगी आपके पास कौन सी, SO2, इसमें केवल SO2 बनेगी और इसमें भी क्या बनेगी, SO2 बनेगी। तो यहां हमारे पास third answer is correct. Which of, uh, following statement is not correct? देखो बच्चों S S bond present in H two S two O four, ठीक बात है, ये एस एस बॉन्ड प्रेजेंट है इसमें। देखिए इसमें इस तरह का स्ट्रक्चर हो गया आपका, यहां लगा दीजिए OH, यहां लगा दीजिए OH, तो ये H two S two O four S S bond हो गए। ऑक्सीडेशन स्टेट सल्फर का प्लस सिक्स होता है इसमें, परऑक्साइड लिंकेज होता है इसमें। तो देखिए ये परऑक्साइड लिंकेज है ना, इस वजह से प्लस सिक्स में जाता है ये, ये ठीक है। Hydrolysis XF six is redox reaction, ये नहीं होता बच्चों। इसमें क्या होता है, XeF6 जब भी कन्वर्ट होता है तो वो वाटर के साथ रिएक्शन करेगा, तब यदि मान लो पार्शियली कराओ तो भी आप कंप्लीट कराओ। जैसे देखो इसमें XeOF4 बनता है या फिर XeO3 बनता है, सॉरी यहाँ पर आपके पास आ गया चार, XeOF4 ले लो चाहे XeO3 ले लो, तो किसी में भी आप देखो ऑक्सीडेशन स्टेट वही रहता है जीनोन का, चेंज नहीं होता है। तो not a redox reaction, not a redox, ये रिडॉक्स नहीं होती है। XeO3 colourless explosive solid, ये सही है बच्चों, एक्सप्लोजिव सॉलिड होता है। XeO3 जो होता है आपका पिरामिडल होता है ऐसे। तो ये बच्चों हमारे पास है, इसका जो आंसर है थर्ड आ जाएगा। और वैसे यहाँ पर चाहो तो XeO4 बनता है, एक और भी बना सकते हो, XeO2F2 भी बना सकते हो आप।
क्वेश्चन नंबर 48 बच्चों, which is correct structure of XeF6। तो देखिए ये लीनियर है आपका, distorted octahedral, pyramidal, square plane. तो सबसे पहले हाइब्रिडाइजेशन निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन जो होगा XeF6 का, ये आ जाएगा S P three D three, S P three D three hybridization हो जाएगा बच्चों। तो यहाँ पर आपके पास में डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल आ जाएगा। देखो डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल कैसे बना सकते हो आप, ये जिनोन ले लिया आपने, इधर ऐसे फ्लोरीन बना दीजिए। अब देखो इसमें क्या होता है, ये लोन पे रह जाता है बीच में, इसके कारण ये डिस्टोर्टेड ऑक्टाहेड्रल हो जाता है। पिरामिडल तो आपका अलग हो जाता है इसमें, तो, तो आंसर आपका सेकंड आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, which is correct shape of B R F three on the basis of the VSEPR theory. देखिए बच्चों इसमें हमारे पास बी आर एफ थ्री का हाइब्रिडेशन होगा S P three D, bromine है, ब्रोमीन में आ गया आपके पास सात और सात और तीन दस, दस के अकॉर्डिंग आपके पास S P three D hybridization आ गया। और इसमें लोन पेयर आपके पास आएंगे तीन, ये आ गया बच्चों ब्रोमीन यहाँ पर। अब देखिए अपन यहाँ रख दिया फ्लोरीन, फिर यहाँ फ्लोरीन रख दिया और यहाँ आपके पास फिर फ्लोरीन आ गया ऐसे। अब यहाँ लोन पेयर आपके पास है, तो लोन पेयर को आपने रख दिया इक्वेटोरियल पोजीशन पर। इक्वेटोरियल में बच्चों यहाँ रिपल्सन लगेगा, तो ये थोड़ा सा बेंड, बेंड चले जाएंगे, ठीक है ना, बेंट टी शेप बन जाएगा, bent T shape. First answer is correct. Which of following is mix anhydride of oxy acid of nitrogen. तो ये हमारे पास एन टू ओ फोर जो होता है मिक्स होता है। देखिए एन टू ओ फोर का मतलब है एन ओ टू हो गया इसमें, और एन ओ टू जो है आपके पास ये एन टू ओ फोर बना रहा है। तो ये जो है प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है, इसका जब वाटर से रिएक्शन कराते हैं तो ये H N O two plus H N O three देता है बच्चों, प्लस फाइव और प्लस थ्री का, तो मिक्स एनहाइड्राइड बोलते हैं इसको। एन टू ओ फाइव जो है ये एच एन ओ थ्री का हो गया और ये आपका एच एन ओ टू का हो गया नाइट्रस एसिड का।
Among the following which है the highest oxidising power. देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और ये कई बच्चों का गलत भी हो जाता है क्योंकि इसमें अपन ऑक्सीजन के अकॉर्डिंग देख ले जाते हैं। तो यहाँ क्या होता है जब बच्चों जैसे अपन जब इसका एनायन बनाते हैं C L O four minus बनता है, तो इसमें सी एल ओ जो बॉन्ड लेंथ जो होती है वो किसमें ज्यादा होती है, वो होती है एच सी एल ओ में। जैसे अपन बना रहे हैं इसमें ज्यादा होती है बॉन्ड लेंथ, तो बॉन्ड लेंथ जिसमें ज्यादा होगी वो आंसर होगा एच सी एल ओ फोर। तो ये हाईएस्ट ऑक्सीडाइजिंग पावर होगा क्योंकि बच्चों ये ब्रेक होकर के अपने को ऑक्सीजन गैस दे देता है। वैसे आपको पता है एच सी एल ओ जो होता है ना ब्रेक होता है तो एच सी एल देता है और नेसेंट ऑक्सीजन देता है, नेसेंट ऑक्सीजन। इसलिए ध्यान रखना है इसमें बिल्कुल highlight H C L O four answer नहीं होगा इसका, H C L O is correct answer. Which set of oxide of nitrogen is paramagnetic in monomeric state? Paramagnetic होगा मोनोमेरिक स्टेट में। तो देखिए बच्चों NO जो होता है NO2 होता है, इन दोनों में होता है क्योंकि N2 में तो नहीं होता, यहाँ भी N2 N2 आ रहा है। देखो NO का स्ट्रक्चर ऐसे होता है और NO2 आप जानते हो अच्छे से, यहाँ आपके पास एक इलेक्ट्रॉन पड़ा है, ओड इलेक्ट्रॉन जिसमें होते हैं, और N2 इस तरह का स्ट्रक्चर है। ठीक है बच्चों, third answer is correct. When copper is reacted with a hot concentrated solution of H2SO4 on the gases obtained, तो मैंने बताया था वेल पॉपुलर क्वेश्चन है ये, SO2 देगा, क्या देगा, कंसंट्रेटेड के साथ में हमेशा SO2 gas देता है। Which one of the following does not during the hydrolysis of xenon fluoride? देखिए अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था XeF6 एक रिडॉक्स रिएक्शन नहीं होता, और ये जब भी वाटर से रिएक्शन करता है तो या तो बना सकता है ये XeO3 complete hydrolysis, या फिर XeOF4 बना सकता है, या ये XeO2F2 बना सकता है बच्चों। XeO3 बना देगा, XeOF4, XeO2F2, XeO4 कभी नहीं बनाएगा स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण, या थर्मोडायनेमिक स्टेबिलिटी भी बोल सकते हो आप इसको। पीपी लिंकेज किसमें है? तो देखो बच्चों H four P two O seven ये है आपका पायरोफॉस्फोरिक एसिड हो गया। तो इसमें भी आप देखो यहाँ तो पीपी लिंकेज है ही नहीं, यहाँ तो सिंगल बॉन्ड दिख रहा है, इन दो में भी डाउट रहता है। तो यहाँ जो आपके पास आता है P O P double bond double bond और ये आ गया OH, ये आ गया OH, ये है OH और ये है OH। तो बच्चों इसमें हो गया H4 और P2O, आपके पास one two three four five six seven, तो ये इसमें तो POP linkage हो गया। तो आंसर आपका क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। इसमें इसका जो स्ट्रक्चर बनेगा इसे PP linkage आ जाएगा बच्चों, और यहाँ पर ऑक्सीजन आ जाएगा आपका, ये है PP linkage इसमें। तो हमारा आंसर जो है फर्स्ट हो गया। Which reaction is not feasible, कौन सी रिएक्शन पॉसिबल नहीं है? तो हेलोजन में देखिए फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, ये रिएक्टिविटी ऑर्डर है, रिएक्टिविटी। तो फ्लोरीन क्या कर सकता है, इन तीनों को रिप्लेस कर सकता है। तो देखिए ब्रोमीन जो है वो आयोडीन को रिप्लेस कर सकता है बच्चों, और आयोडीन जो है, देखिए ब्रोमीन जो है आयोडीन को रिप्लेस कर सकता है, ठीक है, लेकिन देखिए आयोडीन वापस ब्रोमीन को नहीं कर सकता, और क्लोरीन जो है वो ब्रोमीन को रिप्लेस कर सकता है, ठीक है, और फ्लोरीन जो है वो यहाँ पर रिएक्शन करके ऑक्सीजन देता है, ठीक है। तो सेकंड आंसर जी वो है वो इनकरेक्ट हो गया आपका। When Cl2 gas react with a hot and concentrated sodium hydroxide solution, then oxidation number of the chlorine changes from। तो देखिए ये भी क्लोरीन की रिएक्शन जब Na से कराते हैं एक्वस के साथ में, तो वेल पॉपुलर क्वेश्चन है ये, NaCl बनेगा बच्चों, NaClO3 बनेगा। तो यहाँ क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, पाँच, और यहाँ आपके पास आ गया माइनस वन, तो यहाँ जीरो है तो जीरो से चेंज आएगा माइनस वन और प्लस फाइव, तो डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन हो जाएगा आपका। तो zero to minus one, zero to plus five, तो ये आपका फोर्थ आंसर आ रहा है। और देखिए किसी में भी नहीं बन रहा है, यहाँ पर प्लस वन दे दिया और इधर माइनस फाइव दे दिया, तो डिसप्रोपोर्शन रिएक्शन है। वेल पॉपुलर क्वेश्चन, कोल्ड के साथ भी और हॉट के साथ दोनों के साथ रिएक्शन आती है। Which of following does not give the oxygen on the heating, कौन सा गर्म करने पर ऑक्सीजन नहीं देगा? तो देखिए बच्चों क्लोरेट, आप जैसे आप हीट करोगे इसको क्लोरेट, ये भी क्लोरेट है, और K two C R two seven, इन सब में ऑक्सीजन बनती है और इसको हीट करेंगे तो एन टू गैस बनती है, ये हमने बात करी थी। तो ये भी हमारा इजी सा क्वेश्चन हो गया है। एनसीईआरटी में लिखो भाई क्लोरेट है, डाइक्रोमेट है, इनको अपन हीट करते हैं पीबीओ टू, इनको हीट करते पीबी थ्री ओ फोर को, तो ऑक्सीजन बनती है। ऑक्सीजन बनाने की विधि है preparation method. When copper is heated with concentrated HNO3 produces, देखिए कॉपर की रिएक्शन हम करा रहे हैं कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 के साथ में, तो बच्चों यहाँ कॉपर का नाइट्रेट बन जाएगा, और ब्राउन गैस रिलीज होती है, ब्राउन गैस रिलीज होती है। देखिए यहाँ तो ब्राउन गैस ही नहीं है तो दो ऑप्शन तो वैसे ही कैंसिल हो गए, इधर NO2 निकल रही है दोनों में, लेकिन यहाँ CuNO3 आ रहा है, CuNO3, तो सेकंड आंसर इज करेक्ट। अब आइए बच्चों हमारे पास लास्ट क्वेश्चन हमारा 16 नंबर आ गया है, विच इज इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है। ONF is isoelectronic with O two N negative. तो आप इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए, ऑक्सीजन में आपके पास 8 हो गए, नाइट्रोजन में 7 हो गए, फ्लोरीन में 9 हो गए, तो आउट काउंट करके देखोगे इधर आपके पास हो गए आठ इंटू दो सोलह, सोलह और सात, ठीक है बच्चों, सोलह और इधर देखिए हो गए 16 इलेक्ट्रॉन ये और ये 7 ये और एक ये काउंट कर लीजिए, तो 24 इलेक्ट्रॉन आ गए। और इसमें देखें ONF में, तो ONF में ऑक्सीजन में आ गए आपके पास, नाइट्रोजन में 7, ऑक्सीजन में 8 और ये हो गए 9। तो यहाँ देखिए ये बच्चों कितने हो गए आपके, ये हो गए 15 और 15 और 9, ये भी 24 इलेक्ट्रॉन है। और O F two is an oxide of fluorine, ये गलत हो गया बच्चों, ये ऑक्साइड नहीं होता, ये फ्लोराइड होता है, दिस इज ए फ्लोराइड, तो यही इनकरेक्ट है हमारा। C L two seven the anhydride the perchloric acid, सही है बच्चों, ये एच सी एल ओ फोर दे देगा प्लस सेवन और ये भी प्लस सेवन है। ओ थ्री जब मोलिक्यूल बैंड शेप, ये आप सब जानते हो, ओजोन का जो, जो स्ट्रक्चर आपका इस तरह का आता है, बैंड शेप आता है ये, तो ये हमारा जो सेकंड है वो इनकरेक्ट हो गया। तो बच्चों आपको बहुत अच्छा पेपर हुआ होगा, क्योंकि मैंने ऑलमोस्ट जो है लगभग पूरा एनसीईआरटी कवर किया है और सभी बच्चों के जो टेस्ट सीरीज जो है बहुत अच्छी चल रही है, और ये भी पेपर एक्सपेक्ट करता हूँ कि बहुत बढ़िया किया होगा आपने, और अच्छा करिए, लगे रहिए आप। ओके बच्चों, थैंक यू, जय जय CLC.